Hello my dear student, welcome to our YouTube channel ICSE math. आज हम शुरू करने वाले हैं चैप्टर Factorization 14a का फर्स्ट क्वेश्चन, जो हमें दिया है सिक्स एक्स वाई माइनस में फोर एक्स जेड। इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व कर सकते हैं, हमें इसमें से कॉमन निकालना भी। सबसे पहले सिक्स और फोर के टेबल पे जो सिक्स और फोर है उन दोनों किस टेबल पे आते हैं चेक करना है। टू के टेबल पे आते हैं तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों से पहले टू कॉमन ले लेंगे। फिर उसके बाद चेक करना है नेक्स्ट कॉमन टर्म क्या होगी। एक्स और एक्स के अंदर से हमारे पास यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पर भी, तो हम एक्स यहाँ से कॉमन ले लेंगे। उसके बाद अब जो चीजें अंदर बची हुई हैं उनको लिखना है यहाँ पर सिक्स एक्स वाई माइनस में फोर एक्स जेड में से आप जिसने भी जो भी हम कॉमन लेते हैं यहाँ से टू एक्स लिया तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से टू एक्स से डिवाइड कर देंगे। अब टू से सिक्स को डिवाइड करते हैं थ्री पे, एक्स से एक्स कट जाएगा, अपने पास क्या बचा यहाँ पे थ्री और वाई बचा, तो हम यहाँ पे लिखेंगे थ्री वाई माइनस में, यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे, टू को फोर से कट कर देंगे, यहाँ पे आ गया टू, एक्स से एक्स कट गया हमारा तो बच गया जेड, तो यहाँ पे लिखेंगे टू जेड। तो ये आ गया हमारा आंसर इसका two x into three y minus two z. Now अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है, question number two. Question number two हमें क्या गिवन है यहाँ पर देखते हैं, nine b x square minus में फिफ्टीन बी स्क्वायर एक्स। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चेक करेंगे कि नाइन और फिफ्टीन में से दोनों के दोनों किस टेबल पर यहाँ पर हमारे डिवाइड होते हैं। तो नाइन और फिफ्टीन थ्री के टेबल पे डिवाइड होते हैं, तो हम यहाँ पर थ्री कॉमन ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पर बी है और यहाँ पर बी स्क्वायर है, तो जो कम वैल्यू होती है हम उसको लेते हैं। यहाँ पे स्क्वायर है, यहाँ पर वन है, तो हम वन लेंगे, तो यहाँ पर हम बी की वैल्यू पावर है जो अपनी वन ले लेते हैं। उसके बाद एक्स स्क्वायर है और यहाँ पर है एक्स, तो यानी कि हमारे पास यहाँ पर एक्स की पावर वन है और यहाँ पर है एक्स की पावर टू, तो यहाँ से हम एक्स की पावर वन ले लेंगे कॉमन। अब अंदर देखते हैं क्या बचा है। हम इसको पूरे को जो भी हमने कॉमन लिया उससे डिवाइड कर देंगे, थ्री बी एक्स को यहाँ पे भी और यहाँ पे भी थ्री बी एक्स से डिवाइड कर देते हैं। तो थ्री से काटते हैं, यहाँ पे अपने पास आ जाएगा थ्री, उसके बाद बी से बी कट गया, एक्स की पावर टू को एक्स की पावर वन से काटते हैं, यहाँ पे पावर वन है, वन से पावर टू कट गई तो यहाँ पे वन बचा है, तो यानी कि एक्स की पावर वन बच गई, तो हमारे पास बचा पूरा थ्री एक्स, तो यहाँ पे थ्री एक्स लिख देंगे माइनस। अब यहाँ से थ्री से काटते हैं फिफ्टीन को, थ्री फाइव सा फिफ्टीन। अब बी का स्क्वायर है, यहाँ पे बी है, तो बी को बी स्क्वायर से काटते हैं, यहाँ पे पावर वन बची है तो बी बच गया, एक्स से एक्स भी काट दिया हमने, तो अपने पास बचा फाइव बी, तो अपने पास हो जाएगा ये। तो अपना नेक्स्ट जो अपना क्वेश्चन का आंसर आया वो आया three b x into three x minus में फाइव बी, ये हमारा फाइनल आंसर आया है। अब करते हैं यहाँ पर हमारा question number third. Question number third में हमें क्या बोला है यहाँ पे, Four a square b minus में six a b square plus में एट ए बी। तो अब इसके अंदर हमें चेक करना है कि सबसे पहले कौन से टेबल पे तीनों के तीनों ये हमारे कट हो सकते हैं। तो फोर, सिक्स और एट दोनों टू के टेबल पे आ रहे हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, टू कॉमन ले लेंगे। उसके बाद ए स्क्वायर, ए और ए। अब लोवेस्ट कॉमन वैल्यू क्या अपने पास यहाँ पे ए की पावर वन है। मैंने बोला था कि जो भी हाईएस्ट पावर होगी उसके बजाय उसको हम पावर वन लेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगी अपने पास, पावर वन हो जाएगी, तो ए की पावर वन यानी कि ए कॉमन ले लेंगे। उसके बाद अब चेक करना है बी की पावर कितनी है लोवेस्ट, यहाँ पे बी है, यहाँ पे बी स्क्वायर और यहाँ पे बी, तो यहाँ पर बी ही लेंगे हम कॉमन। उसके बाद अब जो भी हमने कॉमन लिया उससे सभी को डिवाइड करते हैं। यहाँ पर भी टू ए बी से डिवाइड करेंगे, यहाँ पे भी टू ए बी से डिवाइड करेंगे और यहाँ पे भी टू ए बी से डिवाइड करेंगे। ये डिवाइड वाला काम हमें रफ में करना है, तो टू से फोर को कर देंगे, यहाँ पे टू आ गया, ए से ए कटेगा तो ए की पावर एक बचेगी, बी से बी कट देंगे तो इतना ही बचा अपने पास। यहाँ पे टू से सिक्स को काटते हैं तो थ्री आ जाएगा अपने पास, और यहाँ पर जो हमने ए को ए से काट देते हैं, बी को बी से काटेंगे तो बी की पावर वन बच जाएगी, यानी कि थ्री भी बचेगा अपने पास। तो यहाँ पर आ जाएगा अपने पास टू ए माइनस का साइन, फिर यहाँ पे बचा अपने पास थ्री बी, और यहाँ पर चेक करते हैं टू से काटते हैं एट को फोर आ जाएगा, ए को ए से काटते हैं और बी को बी से, तो अपने पास फोर ही बचा सिर्फ यहाँ पर। तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्लस का साइन और फोर, तो ये हमारा यहाँ पर आ जाएगा फाइनल आंसर। अब हमारे फोर्थ क्वेश्चन में क्या बोला है देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमें दिया है फाइव, फिफ्टीन और ट्वेंटी। फाइव, फिफ्टीन और ट्वेंटी के बीच में हमारे पास जो कॉमन टेबल आता है वो आता है फाइव, तो फाइव के टेबल पे तीनों के तीनों हमारे ये कट सकते हैं, तो हम यहाँ पे ले लेंगे एक तो फाइव कॉमन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर एक्स क्यूब है और यहाँ पर हमारा एक्स है। तो मैंने बोला था हम यहाँ पर लोवेस्ट वैल्यू चेक करते हैं, तो हमारे यहाँ पे लोवेस्ट वैल्यू वन है पावर, तो हमारी जो लोअर पावर होती है उसको कॉमन लेते हैं, तो एक्स की पावर वन है तो एक्स की पावर वन हम कॉमन लेंगे। अब अंदर क्या बचेगा, जो भी हमने कॉमन लिया है उसको रफली हमें डिवाइड करके देख लेना है पूरी इक्वेशन से। तो फाइव एक्स से यहाँ पर रफली डिवाइड करना है, फाइव एक्स से यहाँ पर रफली और फाइव एक्स से यहाँ पर रफली डिवाइड करना है। अब फाइव से फाइव काट देते हैं, एक्स की पावर वन से एक्स की पावर टू काट देते हैं, तो one two minus one one बच गया, यानी कि यहाँ पर ओनली एक्स बचा है। उसके बाद फाइव से यहाँ पर काटेंगे तो थ्री आ जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एक्स की पावर वन है और यहाँ पर एक्स की पावर थ्री है, थ्री में से वन को हम अगर काटते हैं तो थ्री माइनस वन टू बचता है, तो यहाँ पे बच गई एक्स की पावर टू। उसके बाद यहाँ पर करेंगे फाइव को फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, एक्स की पावर वन है और एक्स की पावर वन है, तो वन से वन जीरो का बच गया अपने पास, कट गए दोनों ये, तो यहाँ पे फोर बचा है, तो अपने पास जो बचा वो लिख लेते हैं। यहाँ पर बचा था अपने पास एक्स, तो एक्स लिख लेंगे, फिर प्लस का साइन, फिर यहाँ पर हमारे पास फाइव से कट के पूरा बचा था अपने पास थ्री एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पर लिखेंगे हम थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में यहाँ पर हमारा कट के बचा था फोर, तो यहाँ पर लिख लेंगे फोर। तो हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का five x into x plus three x square minus four. Now fifth question में क्या बोला हमें यहाँ पर, इसके अंदर हमें चेक करना है कि क्या हमारे टू के टेबल पे कटते हैं, बट यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे फोर है, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं है, तो हमारा यहाँ से कोई भी टर्म कॉमन नहीं आ सकती है, तो इसलिए हम यहाँ पे सिर्फ x की वैल्यू चेक करते हैं। यहाँ पे x की वैल्यू थ्री दी है, x की वैल्यू टू दी है और यहाँ पर है हमारे पास x की वैल्यू वन। तो जो लोवेस्ट वैल्यू है पावर वो उसको हम कॉमन लेंगे यहाँ पे, तो हम यहाँ पर x common ले लेंगे। तो अपने पास x common लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पर x से हमें रफली डिवाइड करके देखना पूरे क्वेश्चन को। तो जब रफली डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे x से x की पावर थ्री है और ये x की पावर वन है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे थ्री माइनस वन करते हैं तो यहाँ पे बच जाएगा अपने पास x की पावर टू और ये टू भी हमारे पास यहाँ पे बचा हुआ है। उसके बाद यहाँ पर वन है, जब मैं यहाँ ऊपर लेके जाके इसको माइनस करते हैं तो टू में से वन गया वन, तो x की पावर वन बची है। उसके बाद यहाँ पर x की पावर वन से x की पावर वन, तो यहाँ पे सिर्फ फोर बचेगा अपने पास। तो जो जो चीज़ें बची हुई हैं रफली से हम यहाँ पे लिख देंगे उसको x इंटू में, तो यहाँ पे बचा था टू एक्स स्क्वायर, तो यहाँ लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर प्लस में, प्लस का साइन है तो प्लस का, माइनस का तो माइनस, तो यहाँ पे हमारे पास बचा था सिर्फ x, तो हम यहाँ पे x लिखेंगे। उसके बाद फिर माइनस का साइन, फिर यहाँ पर हमारे पास x से x cut गया था, सिर्फ फोर बचा था, तो हम यहाँ पे फोर लिख लेंगे। तो ये हमारा होगा फाइनल आंसर। तो हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन क्या है, इसको करते हैं सोल्व। यहाँ पर देखते हैं हमारे पास ए की क्यूब है, यहाँ पर ए की पावर टू है और यहाँ पर ए की पावर कुछ भी नहीं है, तो हम इसको कॉमन नहीं ले सकते क्योंकि हमारा तीनों टर्म्स के अंदर ये हमारा कॉमन नहीं आ रहा है थ्री टर्म्स में। तो उसके बाद बी चेक करते हैं, यहाँ पर बी की पावर वन है, यहाँ पर बी की पावर टू है और यहाँ पर बी की पावर थ्री है, तो यानी कि हम यहाँ से कॉमन ले सकते हैं बी की पावर वन को। तो अगर मैं यहाँ से बी की पावर वन को कॉमन लेता हूँ तो हमारे पास अंदर क्या बच जाता है, तो पहले इसको पूरे को बी से डिवाइड करके देखेंगे रफली, और इसको रफली ही डिवाइड करना है। बी को यहाँ से काट देता हूँ तो अपने पास सिर्फ बचता है ए की क्यूब, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे ए की क्यूब, फिर साइन आता है माइनस का, माइनस, फिर मैं यहाँ से बी की पावर को काटता हूँ वन को टू से, तो टू माइनस वन वन, तो यहाँ पे बी की पावर वन बच गया और यहाँ बच जाएगा ए का स्क्वायर, तो यानी कि अपने पास बच जाएगा यहाँ पे ए स्क्वायर बी, तो यहाँ बच गया ए स्क्वायर बी। उसके बाद फिर माइनस का साइन वापस, फिर b की पावर वन है, यहाँ पे b की पावर थ्री है, थ्री माइनस वन करते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा b की पावर टू, तो अपने पास हो जाएगा b की पावर वन और ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं यहाँ पर हम question number seven. Question number seven में क्या बोला मैं यहाँ पर कि 28 a square b square c minus में 42 a b square c square. तो यहाँ पर हमें चेक करना है कि 22, सॉरी 28 और 42 किस टेबल पे आते हैं। वैसे तो ये टू पे भी आ जाएंगे, फोर पे भी आ जाएंगे, लेकिन हमने हाईएस्ट टेबल ढूंढना है, एक ऐसा बड़ा टेबल जिसपे दोनों से डिविजिबल हो जाए। तो हम यहाँ पे लेते हैं फोर्टीन। तो फोर्टीन एक ऐसा टेबल है जो इन दोनों को डिविजिबल कर देता है। अब उसके बाद यहाँ पर ए स्क्वायर है, यहाँ पर ए है, तो यहाँ पर लोवेस्ट वैल्यू चेक करनी है ए की पावर वन, तो यहाँ पर ए की पावर वन हम कॉमन ले लेंगे। उसके बाद हमें चेक करना है बी, यहाँ पर बी स्क्वायर है और यहाँ पर भी बी स्क्वायर है, तो यानी कि हम दोनों से बी स्क्वायर ले सकते हैं कॉमन। उसके बाद यहाँ पर सी की पावर वन और यहाँ पर सी की पावर टू, तो यहाँ पर सी की पावर वन है, मैंने बोला है कि लोवेस्ट वैल्यू लेते हैं हमेशा, तो यह वन है ये टू है, तो हम वन ही लेंगे कॉमन, तो सी कॉमन ले लेंगे। अब जो भी हमारा ये आया इसको हम प्रॉपरली डिवाइड करते हैं यहाँ से पूरे को, रफली काम में करना है ये ए बी स्क्वायर सी, और यहाँ पर भी करते हैं divisible fourteen A B square C. अब फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, उसके बाद ए से ए की पावर वन और ए की पावर टू कट जाएगा तो ए की पावर वन ही बचेगा। उसके बाद बी स्क्वायर से पूरा बी स्क्वायर कट जाएगा, सी से हमारा सी कट जाएगा पूरा, तो यहाँ पर सिर्फ क्या बचा है, यहाँ बचा अपने पास टू ए, तो यहाँ पे लिख देंगे हम टू ए माइनस का साइन फिर एज it is रखना है। उसके बाद फोर्टीन थ्री होता है फोर्टी टू, उसके बाद ए से ए कट जाएगा पूरा, बी से बी स्क्वायर कट जाएगा पूरा, बी स्क्वायर और बी स्क्वायर सेम थे तो कट जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आता है सी, सी को जब सी स्क्वायर से काटते हैं यहाँ पे तो सी की पावर टू है तो यहाँ पे सी की पावर वन बच जाएगा, जो हो जाएगा सी की पावर वन। तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचा है थ्री सी, तो हम यहाँ पे लिख देंगे थ्री सी, और ये होगा हमारा फाइनल आंसर। हम नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। एट्थ क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है, यहाँ पर हमें दिया है fifteen x square y minus six x y square plus nine y cube. सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं हम एक ऐसा टेबल जो सभी को काट सके, तो फिफ्टीन, सिक्स और नाइन सभी के सभी थ्री के टेबल पर हम यहाँ पे इसको काट सकते हैं, तो यहाँ से थ्री का टेबल लग जाएगा हमारा, कॉमन आ जाएगा। उसके बाद अब देखिए यहाँ पे हम एक्स स्क्वायर है, एक्स है और यहाँ पर एक्स नहीं है, तो हम यहाँ से एक्स कॉमन नहीं ले सकते हैं। उसके बाद वाई है, वाई स्क्वायर है और वाई क्यूब है, यानी कि वाई की पावर यहाँ पे सबसे लोएस्ट कितनी है, वन है, तो वाई की सबसे लोएस्ट पावर वन है, तो हम इसको वन कॉमन यहाँ से ले सकते हैं। तो वाई की पावर वन यहाँ से हमने कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बच जाएगा अपने पास भाई, यहाँ बच जाएगा अपने पास, उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पूरे को थ्री वाई से डिवाइड कर देंगे रफ काम में। तो रफली हम इसको थ्री वाई को डिवाइड करते हैं, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, उसके बाद वाई से वाई कट गया तो यहाँ पे बचा एक्स स्क्वायर, तो ऊपर बच गया फाइव एक्स स्क्वायर। उसके बाद थ्री से हम काट देते हैं सिक्स को, थ्री टू ज़ा सिक्स, वाई से वाई स्क्वायर को काटेंगे तो यहाँ पे बच जाएगा वाई, और ये एक्स भी बचा हुआ है हमारे पास, तो टू एक्स वाई बच गया यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे काटते हैं थ्री को थ्री के टेबल पे, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन आ गया यहाँ पे, और वाई की पावर वन है और ऊपर है वाई की पावर थ्री, तो काटेंगे तो आ जाएगा वाई की पावर टू, तो अपने पास बच गया यहाँ पे थ्री वाई की पावर टू। तो बचा हुआ लिख देते हैं जो भी अपने पास बचा है, five x square, five x square minus में टू एक्स वाई, यहाँ पे बच जाएगा अपने पास टू एक्स वाई प्लस का साइन, यहाँ बच जाएगा अपने पास three y square, three y square. हाँ तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भैया अपना। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या होगा अपने पास। तो यहाँ पर अपने पास दिया है ten x square y plus में fifteen x y square minus में twenty five x square y square. तो सबसे पहले देखते हैं कि एक ऐसा टेबल जो सभी को काट सके, तो टेन, फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव, तो फाइव के टेबल पे सभी हम इनको काट सकते हैं। तो एक इनमें से हम फाइव कॉमन ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास एक्स स्क्वायर, यहाँ पर है एक्स, यहाँ पर एक्स की पावर टू, तो यहाँ पर हम एक्स की पावर वन ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे। उसके बाद y है, वाई स्क्वायर है और y की पावर टू, यानी कि वाई स्क्वायर ही है, तो हम यहाँ पर लोएस्ट वैल्यू है y की पावर वन, तो यहाँ पर y की पावर वन, तो फाइव एक्स की पावर वन, y की पावर वन, यानी कि हम यहाँ पर पूरी इक्वेशन को रफली काम में फाइव एक्स वाई से डिवाइड करके देखेंगे यहाँ पे। तो जब हम यहाँ से फाइव को काटते हैं, फाइव टू ज़ा टेन, एक्स से एक्स की पावर कट जाएगी तो यहाँ बच जाएगा एक्स, वाई से वाई पूरा कट गया। उसके बाद फाइव से फिफ्टीन को काटते हैं तो थ्री आ जाएगा, एक्स से एक्स कट गया, वाई की पावर यहाँ पर वन है और यहाँ पे टू है, तो काट देंगे तो वाई की पावर वन आ गया। उसके बाद फाइव से इसको काट देते हैं, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, उसके बाद एक्स से एक्स स्क्वायर को काट देंगे तो यहाँ बच जाएगा एक्स, और वाई को वाई स्क्वायर से काट देंगे तो यहाँ आ जाएगा वाई की पावर वन। तो जो बचा हुआ हम उसको लिख देते हैं। अब यहाँ पे बचा था टू एक्स, तो यहाँ पे लिखेंगे टू एक्स, साइन प्लस का है तो प्लस, फिर उसके बाद थ्री वाई बचा यहाँ पे, थ्री वाई लिखेंगे, उसके बाद माइनस का साइन, फिर लिखेंगे यहाँ पे हम five x y, five x y, और ये हमारा होगा यहाँ पे फाइनल आंसर। तो शुरू करते हैं हमारा question number ten. Question number ten में क्या दिया हमें, eighteen x square y minus twenty four x y z. तो यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले एटीन और ट्वेंटी फोर किस टेबल पे जाते हैं वो चेक करते हैं। तो हम एटीन और ट्वेंटी फोर होता अपना सिक्स पे जाता, तो हम सबसे पहले सिक्स कॉमन ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमें दिया एक्स स्क्वायर और यहाँ पे दिया एक्स, तो एक्स की पावर वन रखते हैं यहाँ पे, तो लोवेस्ट वैल्यू वन ही है तो हम यहाँ पे एक्स कॉमन ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें वाई दिया है और यहाँ पर भी वाई है, तो यहाँ से हम वाई भी कॉमन ले सकते हैं। उसके बाद जो बचा हुआ उसको कैसे निकाल लेंगे, रफली डिवाइड करके, जो भी हमें कॉमन लिया सिक्स एक्स वाई, तो सिक्स एक्स वाई यहाँ पे भी और सिक्स एक्स वाई यहाँ पे भी हमें डिवाइड करना होगा। सिक्स सिक्स से काट देंगे तो थ्री आ जाएगा, सिक्स थ्री एटीन, एक्स से कट गया तो अपने पास एक्स बच गया एक पावर, वाई से वाई कट गया। यहाँ पर सिक्स फोर से ट्वेंटी फोर और एक्स से एक्स कट जाता है, वाई से वाई कट जाएगा, जेड हमारे पास यहाँ पे बच गया। तो जो बचा हुआ है उसको लिख लेते हैं। यहाँ पे बचा थ्री एक्स, तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री एक्स माइनस में यहाँ पे बचा अपने पास फोर जेड, तो यहाँ पे लिखेंगे फोर जेड। तो ये होगा हमारा final answer. Question number eleven में क्या बोला हमें, twenty seven a cube b cube minus forty five a raise to power four b raise to power two. तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि 27 और 45 दोनों किस टेबल पर आते हैं। तो सबसे पहले दोनों डिविजिबल हो जाते हैं भाई 9 के ऊपर, तो हम यहाँ पे लेंगे 9 कॉमन। उसके बाद फिर हमने यहाँ पे देखना है कि ए क्यूब है यहाँ पर, यहाँ पर है ए रेज टू पावर फोर। तो हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारे पास ए की पावर थ्री और ए की पावर फोर में से सबसे पहले कौन आएगा। ए की पावर थ्री लोवेस्ट वैल्यू लेते हैं हम, यहाँ पे थ्री है यहाँ पे फोर, तो हम थ्री लेंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री। उसके बाद यहाँ पर बी की वैल्यू थ्री है, यहाँ पर बी की वैल्यू टू है, तो यहाँ पे थ्री है यहाँ पे टू है, तो हम क्या लेंगे, छोटी वैल्यू लेते हैं, बी की वैल्यू टू ले लेंगे यहाँ पे। उसके बाद अब देखते हैं अंदर क्या बचा भाई कॉमन। तो उसके लिए हम क्या करते थे, रफली में डिवाइड करते हैं जो भी हमने कॉमन लिया है, यानी कि इसको डिवाइड करेंगे nine a cube b square से, और इसको डिवाइड करेंगे भाई nine a cube b square से। तो डिवाइड करते हैं, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, और यहाँ पर है अपने पास ए क्यूब, ए क्यूब से ए क्यूब कट जाएगा, बी स्क्वायर से हम बी थ्री काटेंगे तो यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो, तो यहाँ पे एक वैल्यू बच जाती है बी की पावर वन बची हुई है। अब यहाँ पे काटते हैं, नाइन से फोर्टी फाइव को काटेंगे तो नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, और ए क्यूब से इसको काट देंगे भी तो आ जाएगा अपने पास ए की वैल्यू वन, और यहाँ पर बी स्क्वायर से बी स्क्वायर पूरा कट गया, यहाँ पे बचा फाइव है, यहाँ पे बचा थ्री बी, तो हम बचा हुआ यहाँ पे लिख देंगे क्या क्या बचा अपने पास, यहाँ पे बचा ऊपर थ्री बी माइनस में यहाँ पे बचा अपने पास फाइव ए, फाइव ए। तो ये आ गया अपना final answer nine a cube b square three b minus five a. Now next question में देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन में जब हमारे पास ऐसे दो टर्म में क्वेश्चन आता है भाई, इसको हम बाइनोमियल टर्म बुलाते हैं। यहाँ पर तो अपने पास मोनोनोमियल टर्म चल रही थी, सिंगल टर्म, यहाँ पे जब प्लस में आ जाता है ब्रैकेट में तो आप इसको दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो सिंपल कॉमन ले सकते हो या फिर आप इस बीच वाले टर्म्स को पुट भी कर सकते हो किसी चीज के इक्वल। और पुट किसके इक्वल करना है, जो भी इसमें से वेरिएबल इक्वल ना हो, यानी कि ए और बी, यानी कि ए और बी के अलावा मैं कोई भी वेरिएबल मान लेना। जैसे हम यहाँ पे मानते हैं ए प्लस बी को मैं मान लेता हूँ एन के इक्वल, यानी कि मैं इसको एन पुट कर देता हूँ, तो अपने पास क्या आएगा यहाँ पर फोर एन, इसकी पूरी की जगह पे मैंने एन रख दिया अभी, ठीक है, माइनस में सिक्स एज इट इज, और यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि ए प्लस बी की वैल्यू को मैंने क्या माना अभी, एन माना है, तो यहाँ पे हो गया एन स्क्वायर। ऐसे पुट करने के बाद अब इन दोनों में क्या चीज कॉमन है भाई, एन कॉमन है, तो मैं यहाँ से एन कॉमन ले लेता हूँ, तो अपने पास क्या बच जाएगा यहाँ पे फोर माइनस यहाँ पर सिक्स, और यहाँ से एक एन स्क्वायर था यानी कि एक चला गया तो एक एन बचा, यानी कहने का मतलब आप इसको रफली भी कर सकते हो, इसको भी एन से डिवाइड और इसको भी एन से डिवाइड, एन से एन कट जाएगा तो फोर बच जाएगा, और एन की पावर टू है यहाँ पे वन है, तो टू से टू को वन से काटेंगे तो एक ही बचेगा, यानी कि ऊपर सिक्स एन बच जाएगा, जो कि हम यहाँ पे लिख देते हैं। अब जो भी हमने एन माना था, ठीक है, जो भी हमने एन माना था हम उसको यहाँ पर लिख देते हैं वापस। एन की वैल्यू क्या हुई, ए प्लस बी, यानी कि हम लिखेंगे यहाँ पे ए प्लस बी, ब्रैकेट स्टार्ट। अब अंदर, अब अंदर क्या बचा, फोर बचा माइनस में सिक्स एज इट इज, और एन की जगह पे क्या आ जाएगा भाई अपने पास यहाँ पर ए प्लस बी, यानी कि ए प्लस बी, और ये आ जाएगा अपने पास ऐसे। तो ये आ गया। इसको आगे भी सोल्व कर सकते हैं हम, कैसे सोल्व करेंगे यहाँ ऊपर देखते हैं। A plus B as it is रखना हमने यहाँ पे, A plus B as it is रख देंगे, और अंदर क्या हो जाएगा फोर माइनस में सिक्स को ऐसे करते हैं भाई सिक्स ए, अब माइनस का साइन और प्लस का साइन माइनस, सिक्स को बी से करेंगे भाई सिक्स बी, तो ये आ जाएगा अपने पास भाई A plus B four minus six A minus six B, ये हमारा है फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई question number thirteen. Question number thirteen को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं, देखो यहाँ पर भी हमारे पास बाइनोमियल टर्म है three x plus five y, three x plus five y. तो सबसे पहले three x plus five y को हम कुछ मान लेते हैं, यहाँ पर three x plus five y को हम मान लेते हैं यहाँ पे कैपिटल एम एन मान लेते हैं भाई, ठीक है, कैपिटल एन मान लिया हमने यहाँ पे। तो two a as it is bracket, इसको क्या मानना हमने, एन मानना भाई, एन माइनस में five b as it is भाई, और इसको भी क्या मानना हमने, एन मानना है। तो यहाँ पे भी एन, यहाँ पे भी एन, तो एन एन हो गया भाई। तो दोनों से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, एन कॉमन ले सकते हैं। तो अंदर क्या रह जाएगा अपने पास, टू ए माइनस में फाइव बी। अब यहां तक करने के बाद फिर हम क्या करेंगे भाई, इस एन की जो भी हमने एन माना ना, ये इस एन की वैल्यू को यहां पर पुट कर देंगे। एन की वैल्यू क्या है, थ्री एक्स प्लस फाइव आई, तो यहां पे पुट कर देंगे three x plus five y, bracket start, अंदर जो भी बचा भाई उसको लिख दो टू ए माइनस में फाइव बी, और इसको भी ब्रैकेट में ले लेना। तो आ जाएगा अपने पास final, final answer three x plus five y और टू ए माइनस में फाइव बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हमके, P square plus Q square, और यहाँ पे भी है P square plus Q square, दोनों में कॉमन है, वैसे तो हम डायरेक्ट भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो हम सबसे पहले इसको क्या लेते हैं, मान लेते हैं यहाँ पर P square plus Q square को हम मान लेते हैं यहाँ पे कैपिटल एन। अब यहाँ पे पुट कर देते हैं भाई टू एक्स, इसकी जगह पे हमने क्या मानना है, एन मानना है, प्लस में फोर वाई, और इसकी जगह पे हम क्या मान लेंगे, एन मानना हमने, तो एन लिख देंगे। अब यहाँ पर भी एन है, यहाँ पर भी एन है, तो दोनों से एन कॉमन ले लेंगे हम। एन हमने कॉमन लिया, तो अंदर क्या बच गया अपने पास भाई, टू एक्स प्लस में फोर वाई, फोर वाई। अब एन हमारे पास बाहर है, एन की वैल्यू क्या रखी थी हमने, P square plus Q square, तो यहाँ पे पुट कर दो P square plus Q square और अंदर क्या आ जाएगा अपने पास? टू एक्स प्लस में फोर वाई। तो इसका होगा हमारा फाइनल आंसर। हाँ तो भाई हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number fifteen. Question number fifteen को कैसे सोल्व करेंगे, देखो <clears throat> यहाँ पर भी हमारे पास हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है भाई, eight three A minus two B का होल स्क्वायर माइनस में ten three A minus two B. तो हम यहाँ पर क्या करेंगे भाई, यहाँ पर भी हमारे पास बाइनोमियल टर्म है, तो इस टर्म को हम फिर वापस कंसीडर कर लेते हैं three A minus two B को। यहाँ पर three A minus two B को हम कंसीडर कर लेते हैं कैपिटल एन, तो यहाँ पर रखते हैं capital N, at eight as it is रखेंगे पहले, उसके बाद एन का स्क्वायर, एन का स्क्वायर माइनस में टेन एज इट इज रखेंगे, और ये हमने एन माना तो इसको एन एज इट इज. अब यहाँ पर भी एन है, यहाँ पर भी एन है, तो हम क्या करेंगे यहाँ से एन कॉमन ले लेते हैं भाई, ठीक है। तो यहाँ पर हम एन कॉमन ले सकते हैं, और क्या कॉमन आ सकता है, यहाँ पर एट है, यहाँ पर टेन है, तो दोनों टू के टेबल पे डिवाइड होते हैं तो टू कॉमन ले लेंगे। ब्रैकेट स्टार्ट। अब देखो हम इसको भी टू एन से डिवाइड कर देते हैं रफली, और इसको भी टू एन से डिवाइड कर देते हैं रफली। टू से काटेंगे तो फोर आ जाएगा भाई, एक एन से एक एन स्क्वायर कट जाएगा तो एक एन बच गया, यहाँ पे बच जाएगा फोर एन। यहाँ पे टू से टेन को काटते हैं फाइव आ जाएगा, यहाँ पे एन से एन को काट देंगे तो फाइव ही बचा बस, ठीक है। तो लिखते हैं बचाओ भाई, यहाँ पे बचा फोर एन माइनस में यहाँ पे क्या बचा फाइव। तो अब एन की वैल्यू को वापस पुट करते हैं भाई, यहाँ पर एन की वैल्यू क्या मानी थी हमने, three A minus two B, तो यहाँ पे रखते हैं भाई टू एन की वैल्यू थ्री ए माइनस में टू बी, और उसके बाद स्टार्ट करते हैं ब्रैकेट स्टार्ट अपना फोर एज इट इज, और एन की वैल्यू क्या मानी हमने three A minus two B, तो यहाँ पे रख देंगे three A minus two B, फिर माइनस का फाइव, माइनस का फाइव। उसके बाद <clears throat> सोल्व कर लेते थोड़ा, टू एज इट इज रखेंगे यहाँ पे, और थ्री ए माइनस में two B as it is, bracket start, four को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, फोर को थ्री से करते हैं ट्वेल्व ए माइनस में फोर को टू से करेंगे फोर टू जा एट बी और माइनस का फाइव, तो ये होगा हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर। अब करते हैं next question. Question number sixteen में क्या बोला भाई, यहाँ पर अपने पास x प्लस वाई और यहाँ पे भी x प्लस वाई, तो x प्लस वाई को n मान लेते हैं पहले तो बात, x प्लस वाई को हम मान लेंगे यहाँ पे n, तो रखते हैं अब x एज इट इज, और इसकी जगह पे हमने क्या माना भाई n माना, तो ये हो जाएगा n की क्यूब, ऊपर जितनी पावर है पावर, फिर थ्री एक्स स्क्वायर वाई कितना रखेंगे यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर वाई, उसके बाद ये हमारा हो जाएगा यहाँ पे एन। अब देखते हैं यहाँ से कॉमन क्या क्या आ सकता है, तो सबसे पहले बात तो x यहाँ से हमारा कॉमन आ जाएगा, एक्स कॉमन आ गया। और क्या कॉमन आ सकता है, यहाँ पर एन की क्यूब है, यहाँ पर एन है, तो आइए लोएस्ट वैल्यू अपनी वन है, तो यहाँ पे एक एन कॉमन आ गया। और क्या कॉमन आ जाएगा यहाँ पे, और कुछ कॉमन नहीं आएगा, तो हम क्या करेंगे इसको एक्स एन से डिवाइड कर देते हैं यहाँ पे भी और यहाँ पर भी एक्स एन से डिवाइड कर देंगे। तो अंदर देखते हैं क्या बचता है, एक्स से एक्स कट जाएगा, एन से एन क्यूब कटेगा तो एन स्क्वायर रहेगा भाई, यहाँ पे क्या रहेगा एन स्क्वायर माइनस में। अब एक्स से एक्स कट जाएगा अपना यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर वैल्यू बचेगी एक एक्स, थ्री अपना है ही है, वाई बच जाएगा और एन से एन कट जाएगा, तो अपने पास बचा थ्री एक्स वाई, यहाँ पे बचा अपने पास थ्री एक्स वाई। उसके बाद एक्स की वैल्यू एज इट इज क्या थी अपने पास, एक्स तो एक्स ही अपना भाई, एन की वैल्यू क्या थी अपने पास एक्स प्लस वाई, तो यहाँ पर रखेंगे हम एक्स प्लस वाई। उसके बाद अब अंदर रखते हैं भाई एन स्क्वायर क्या आएगा अपने पास, एन क्या वैल्यू अपने एक्स प्लस वाई, तो इसको रख देंगे अंदर एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस में three x y as it is. अब एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, यहाँ पर अपने पास आइडेंटिटी लगती है भाई ए प्लस बी का होल स्क्वायर। आइडेंटिटी क्या होती है अपने पास, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का आइडेंटिटी होती है ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B. तो हम यहाँ पर यही लगाएंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे x as it is x plus y, यहाँ पर इसको ओपन कर देंगे भाई एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर माइनस में प्लस में टू एक्स वाई माइनस में थ्री एक्स वाई। तो अपने पास यहाँ पे बच क्या जाएगा, यहाँ पे एक्स को x plus y as it is रखेंगे, x into x plus y bracket start, x square plus y square ये भी एज इट इज रखेंगे, x square plus y square. उसके बाद टू एक्स वाई में से थ्री एक्स वाई माइनस करेंगे तो अपने पास बच जाएगा भाई माइनस का एक्स वाई, तो ये हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 17, इसको कैसे सोल्व करेंगे। यहाँ पर हमें दिया भाई three x minus two y और यहाँ पर है हमारे पास two y minus three x. यहाँ पे हमारे पास three x minus two y है, बट यहाँ पर इसका अपोजिट है, यहाँ पे two y minus three x, यानी कि यहाँ पे थ्री एक्स शुरू में, यहाँ पे बाद में, यहाँ पे थ्री एक्स पॉजिटिव और यहाँ पर नेगेटिव। तो इसको इसके बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, पहले इसको एज इट इज लिख लेते हैं भाई, a as it is three x minus में two y as it is, यहाँ पर बी को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें से माइनस कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे माइनस का बी आ जाएगा और यहाँ पे उल्टा हो जाएगा भाई थ्री एक्स माइनस में टू वाई। बस हमने यहाँ पे प्लस की जगह पे यहाँ पे माइनस करना है, माइनस कॉमन लेना है, क्योंकि माइनस को थ्री एक्स से करेंगे तो थ्री एक्स माइनस का हो जाएगा, माइनस को माइनस से करेंगे प्लस का टू वाई, ऐसे ही बनता है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। अब हम ये दोनों कॉमन हो गए अपने पास, तो इनको हम मान सकते हैं कुछ भी।
Three x minus two y को हम मान लेते हैं यहाँ पे एन मान लेते हैं। तो ए एज इट इज, इसको हमने एन माना तो एन लिख देंगे, माइनस का sign, b as it is, इसको हमने एन माना तो एन लिख देंगे। दोनों में एन हमारे पास कॉमन है तो हम यहाँ पे लिखेंगे एन ब्रैकेट स्टार्ट। यहाँ पर क्या बचा भाई, इसको हम रफली एन से डिवाइड करेंगे तो एन से एन कट गया, ए बचा है, माइनस एन से एन कटा तो बी बचा है, और एन की वैल्यू यहाँ पर वापस पुट कर देंगे। एन की वैल्यू क्या मानी थी हमने, three x minus two y, तो यहाँ पे वापस लिख देंगे three x minus two y, और यहाँ पे आ जाएगा अपने पास वापस ए माइनस बी। ये आ गया हमारा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18 में क्या बोल रहा मैं। 18 में हमारे पास क्या दिया, यहाँ दिया हमें b माइनस सी का होल स्क्वायर, यहाँ पे दिया c माइनस बी। इसको भी पहले क्या करना पड़ेगा, b माइनस सी से b माइनस सी करना पड़ेगा इसको भी, क्योंकि यहाँ पे c माइनस बी है, तो इसको एज इट इज लिखेंगे a b माइनस सी का होल स्क्वायर माइनस, अब ये माइनस है, माइनस की जगह पर अगर मैं साइन चेंज कर दूं, प्लस कर दूं यहाँ पर, तो हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पे डी एज इट इज, और इसको लिख सकता हूँ फिर मैं क्या, b माइनस सी। ठीक है भाई, साइन चेंज करना है जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया था, इसमें भी ऐसे ही करना है। अब b माइनस सी हो गया, b माइनस सी, इसको मान लेते हैं हम n, b माइनस सी को हम मान लेंगे भाई n। तो अब यहाँ पर n पुट कर देते हैं भाई, a as it is, n का स्क्वायर, तो यहाँ हो जाएगा n का स्क्वायर माइनस की जगह यहाँ पे प्लस आएगा, सॉरी, यहाँ पे d एज इट इज, और यहाँ पे इसको माना हमने n, तो ये हो जाएगा n। अब इसमें से क्या कॉमन आ सकता है, n कॉमन आ सकता है, तो हम पूरी इक्वेशंस को यहाँ पे एक तो n कॉमन ले लेंगे, और जो भी कॉमन लेते हैं उसे रफली में डिवाइड करके देख लेंगे भाई। n से n कट जाएगा, यहाँ पर n स्क्वायर से n कट गया, तो यहाँ पे बचा a, यहाँ पे बच जाएगा अपने पास n, फिर प्लस का साइन, यहाँ पर बचा अपने पास d। अब यहाँ पर n की वैल्यू रख देते हैं भाई, n की वैल्यू क्या ली थी हमने, b माइनस सी, तो यहाँ पर रखेंगे हम b माइनस सी, यहाँ पर a एज इट इज, और n की जगह पर रख लेंगे यहाँ पे b माइनस सी, तो यहाँ आ जाएगा b माइनस सी प्लस में d। अब b minus c as it is, और यहाँ पे a को अंदर मल्टीप्लाई कर लेंगे भाई, क्या हो जाएगा, a को b से करेंगे ए बी, a को c से करेंगे ए सी, प्लस में क्या है d। तो ये होगा हमारा फाइनल आंसर। क्वेश्चन नंबर 19 को कैसे सोल्व करेंगे अभी देखो, यहाँ पर, यहाँ पे भी फोर ए माइनस बी है, यहाँ पर भी फोर ए माइनस बी, और यहाँ पर भी हमारे पास फोर ए माइनस बी है, सभी के अंदर कॉमन है ये। तो हम यहाँ पे क्या मान लेते हैं, फोर ए माइनस बी को एन मान लेते हैं भाई, ठीक है। तो रखते हैं यहाँ पे एन इसकी जगह पे ए एन प्लस में टू बी एन, क्या रखेंगे यहाँ पे टू बी एन माइनस का sign, C as it is, और यहाँ पर रख देंगे एन। अब यहाँ पर भी एन है, यहाँ पे भी एन और यहाँ पे भी एन, तो एन सभी से कॉमन ले लेंगे भाई यहाँ पे। तो कॉमन लेने के बाद क्या बचेगा अपने पास, सभी को एन से डिवाइड कर देंगे यहाँ पे रफली, तो एन से एन कट गया भाई, ए बचा है तो ए रखेंगे यहाँ पे, प्लस का साइन, एन से एन कट गया तो क्या बचा, टू बी बचा है तो टू बी रख देंगे यहाँ पे, एन से एन कट गया तो बचा सी, तो सी रख देंगे यहाँ पे। अब एन की वैल्यू को वापस पुट कर देंगे यहाँ पे, जो भी अपने पास एन की वैल्यू आई है भाई फोर ए माइनस बी, तो एन की जगह पे रखो फोर ए माइनस में बी, ब्रैकेट स्टार्ट, जो भी बचा है वहां पे लिख दो ए प्लस में टू बी माइनस में सी, और ये होगा हमारा यहाँ पर final answer. Question number twenty हमारे पास, जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, फोर्टीन ए का, तो हम यहाँ पर इसको खत्म करते हैं। अभी देखो फाइव एम एक्स प्लस में N Y, M X plus N Y, M X plus N Y, सभी में कॉमन है तो हम इसका हम मान लेते हैं M X plus N Y को हम मान लेते हैं यहाँ पे जेड मान लेते हैं भाई, ठीक है। तो हम यहाँ पे रखते हैं भाई एम, यहाँ पे पूरा जेड का स्क्वायर, क्या है जेड का स्क्वायर, प्लस में एम एन, इसको जेड माना तो जेड रख देंगे, प्लस में एन, ये भी जेड माना तो यहाँ पे इसको जेड रख लेंगे। अब सभी में क्या कॉमन है भाई देखो, यहाँ पर एम है Z square, M N Z और एन जेड, तो सभी में जेड ही कॉमन है, तो हम यहाँ पे जेड कॉमन ले लेंगे बाहर, तो अंदर क्या बचेगा भाई, जेड से डिवाइड करो इसको रफली, तो देखो भाई जेड से जेड कट जाएगा तो यहाँ पे एम तो है ही है, और जेड की पावर टू और नीचे बना तो एक जेड बच गया, प्लस में जेड से जेड कट गया तो एम एन बचा भाई यहाँ पे, एम एन प्लस में जेड से जेड कट गया तो एन बचा। उसके बाद जेड की वैल्यू पुट कर देंगे भाई, जेड की वैल्यू जो भी हमने ली थी यहाँ पे, क्या ली थी जेड की value, M X plus N Y, तो यहाँ पे रखते हैं भाई एम एक्स प्लस में N Y, bracket start, M as it is, Z की वैल्यू क्या भाई, एम एक्स प्लस में एन वाई प्लस में एम एन और प्लस में एन, ये। अब इसको आगे सोल्व करते हैं, थोड़ा बचा है, M X plus N Y as it is रखेंगे और यहाँ पर एम को एम से मल्टीप्लाई करेंगे तो एम स्क्वायर और x as it is plus में एम को एन से करेंगे भाई तो एम एन वाई प्लस में एम एन प्लस एन, ये आ जाएगा यहाँ पे एम एन प्लस में एन। ये है हमारा फाइनल आंसर इसका। हाँ, तो हमारी एक्सरसाइज यहाँ पे भी कंप्लीट हो चुकी है। Today we are going to start 14B exercise. 14B exercise का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई हम कैसे करना है। ये हमें क्वेश्चन दिया हुआ है five x y plus twenty x minus में नाइन वाई माइनस में थर्टी सिक्स। सबसे पहले इन दोनों में से हमने देखना है कि क्या कॉमन आ रहा है। एक तो फाइव कॉमन आएगा भाई, क्योंकि फाइव के टेबल में ट्वेंटी भी आता है, और दूसरा हमारा एक्स भी कॉमन आएगा। तो हम यहाँ से क्या कर लेंगे, फाइव एक्स कॉमन ले लेते हैं। तो अंदर क्या बचेगा अपने पास भाई, डिवाइड कर दो फाइव एक्स से इसको भी रफली में, और इसको भी फाइव एक्स से डिवाइड कर दो। एक्स से एक्स कट जाएगा, फाइव से फाइव कट गया, तो यहाँ पे बचा वाई, तो यहाँ पे वाई लिखेंगे, प्लस का साइन। यहाँ पे भाई फाइव से ट्वेंटी को काटते हैं, फाइव फोर से ट्वेंटी, और एक्स से एक्स कट गया तो अपने पास क्या बचा भाई, ओनली फोर, तो यहाँ बचेगा वाई प्लस फोर। अब यहाँ से कॉमन लेना स्टार्ट करते हैं भाई, माइनस का कॉमन ले लेंगे एक तो यहाँ पे साइन, और नाइन ही कॉमन आ रहा है तो नाइन कॉमन ले लेंगे भाई। यहाँ पे क्या ले लेंगे, नाइन कॉमन। तो हमें इसको नाइन से डिवाइड करना पड़ेगा बोथ साइड, तो नाइन से काट देते हैं, यहाँ पे बचा सिर्फ वाई, और माइनस अगर कॉमन ले लिया दोनों तरफ से तो हमारे पास अंदर क्या बच जाएगा भाई, प्लस बच जाएगा। नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो वाई प्लस फोर। अब यहाँ पे वाई प्लस फोर है, यहाँ पे भी वाई प्लस फोर है, तो मैं क्या करता हूँ वाई प्लस फोर को ही कॉमन ले लेता हूँ। तो अपने पास अंदर क्या बच जाएगा भाई, यहाँ पे वाई प्लस फोर को डिवाइड कर दो वाई प्लस फोर से, जो कॉमन लेते हैं हम उससे डिवाइड करना पड़ता है। तो वाई फोर से ये कट गया और यहाँ से ये कट गया, तो क्या बचा अपने पास, फाइव एक्स बचा भाई। तो यहाँ पे लिखेंगे फाइव एक्स माइनस में नाइन, तो ये हमारा हो जाएगा क्वेश्चन का आंसर, और ये हो जाएगा complete question number one. Question number two देखते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, फाइव ए बी और टेन बी में से कॉमन लेते हैं। एक तो फाइव कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे क्या जाएगा, फाइव कॉमन आ गया। उसके बाद ए है यहाँ पर, इसमें ए नहीं है तो हम ए कॉमन नहीं ले सकते, बी है और बी है यहाँ पर, तो हम यहाँ से बी कॉमन ले सकते हैं भाई। उसके बाद फाइव बी कॉमन ले लिया तो हम फाइव बी से डिवाइड कर देंगे बोथ साइड रफली, तो बी से बी कैंसिल आउट, फाइव से फाइव, तो ए ही बचा अपने पास, तो ए लिखो यहाँ पे। उसके बाद साइन माइनस का, फिर फाइव से टेन काट देंगे, फाइव टू जा टेन, बी से बी कट गया, अभी अपने पास क्या बचा, ओनली टू बचा। माइनस का साइन यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, और दोनों से क्या कॉमन आ रहा है भाई, सेवन कॉमन आ रहा है, तो सेवन कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बच जाएगा भाई, सेवन से डिवाइड कर दो रफली, सेवन से सेवन कट गया तो ए ही बचेगा, माइनस प्लस यहाँ पे माइनस आ जाएगा भाई, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो ये आ गया टू, तो ए माइनस टू और ए माइनस टू दोनों कॉमन ला सकते हैं यहाँ से, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ ए माइनस टू कॉमन, तो अंदर क्या बचेगा भाई, ए माइनस टू से डिवाइड कर दो रफली, ए माइनस टू से डिवाइड कर दो रफली, कट गया, तो फाइव बी ही बचा ओनली, माइनस में यहाँ पे भी इसको काट दो तो सेवन ही बचेगा, तो यहाँ पे लिख देंगे सेवन, और ये हो गया हमारा question number second complete. Question number third में हम कैसे सोल्व कर सकते हैं इसको भाई, सबसे पहले हम यहाँ से और यहाँ से इन दोनों से कॉमन उठाते हैं। यहाँ पे क्या भाई नाइन एक्स वाई और यहाँ पे नाइन वाई स्क्वायर, तो मैं यहाँ से दोनों से वाई कॉमन ले सकता हूँ और नाइन कॉमन ले सकता हूँ। नाइन वाई कॉमन ले लिया भाई मैंने यहाँ से, ठीक है। तो अंदर क्या बचेगा अपने पास, अब इसको नाइन वाई से डिवाइड करो, इसको भी हम रफली नाइन वाई से डिवाइड करते हैं, नाइन से नाइन कैंसिल आउट, वाई से वाई कैंसिल आउट, तो क्या बचा अभी अपने पास, एक्स बचेगा, यहाँ पे हम एक्स लिख लेंगे। उसके बाद अब यहाँ पे करते हैं नाइन से नाइन कैंसिल आउट और वाई की वन पावर से एक पावर कैंसिल आउट, तो यहाँ पे बची ओनली वाई, क्या बचा भाई वाई, बीच में साइन कौन सा माइनस को, तो यहाँ बच गया एक्स माइनस वाई। अब करते हैं इन दोनों को क्वेश्चन को सोल्व, इसमें से और इसमें से क्या कॉमन ले सकते हैं हम भाई, सेवन वाई और सेवन एक्स में से, तो इन दोनों में से मैं कॉमन ले सकता हूँ यहाँ पर सेवन, तो मैंने यहाँ पे प्लस का सेवन कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बच गया वाई माइनस एक्स, क्या बच गया यहाँ पे वाई माइनस एक्स। उसके बाद यहाँ पर है एक्स माइनस वाई, यहाँ पर है वाई माइनस एक्स, दोनों को कैसे इक्वल कर सकता हूँ मैं, अगर मैं बाहर माइनस का साइन कॉमन ले लूँ तो मैं इसको लिख सकता हूँ nine y into x minus y, और यहाँ पर क्या करता हूँ मैं माइनस का साइन कॉमन ले लेता हूँ, अगर बाहर माइनस लगाता हूँ तो सेवन एज इट इज ये एक्सचेंज हो जाते हैं, एक्स आगे आ जाएगा वाई पीछे चला जाएगा, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस वाई, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक्स माइनस वाई, यहाँ पे भी एक्स वाई माइनस, तो मैं यहाँ से दोनों से एक्स माइनस वाई कॉमन ले लेता हूँ, तो अंदर अपने पास क्या बच जाएगा भाई यहाँ पे नाइन वाई और यहाँ पे सेवन, तो नाइन वाई माइनस में सेवन, और ये अपना हो गया यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखो भी क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या करते हैं, यहाँ पे हमारे पास है three a x, three a x को हम किससे कॉमन लेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे ए है और एक्स है, यहाँ पर हमारे पास ए है और वाई है, चाहे तो हम यहाँ से भी इसको कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से कॉमन लेके देख लो चाहे तो हम क्या करते हैं यहाँ पे थ्री कॉमन आ गया, यहाँ पे, यहाँ पे ए है, यहाँ पे भी ए है, तो ए भी कॉमन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वाई, ये कॉमन नहीं आएंगे, तो बच्चों अंदर क्या लिखेंगे हम, इसको भी थ्री ए से डिवाइड और इसको भी थ्री ए से डिवाइड करते हैं, थ्री से थ्री, ए से ए, तो बचा भाई एक्स, तो लिखेंगे एक्स माइनस का साइन, थ्री से टू आ गया, थ्री टू जो सिक्स, ए से कट गया तो टू वाई बचा, तो टू वाई लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या कॉमन आ रहा है भाई, माइनस का साइन एज इट इज, और यहाँ पे ले सकते हैं हम कॉमन वाई नहीं आएगा, हमारे पास आएगा यहाँ पे एट और फोर है, तो एक तो फोर कॉमन आ गया भाई, और बी है और यहाँ पे बी है तो बी भी कॉमन आ गया। अंदर देखो क्या बचा हुआ अपने पास, अब फोर बी लिखने के बाद फोर बी से इसको डिवाइड करते हैं और फोर बी से इसको डिवाइड करते हैं, फोर बी से फोर बी कट गया तो एक्स बचेगा, यहाँ पे फोर टू एट और बी से बी कट गया तो टू वाई बचा, तो यहाँ पे बचेगा भाई अपने पास टू वाई माइनस में यहाँ पे बचा एक्स। अब three a as it is, x minus two y as it is, यहाँ पे देखो भाई फोर बी तो एज इट इज है, बट यहाँ पे टू वाई माइनस एक्स और यहाँ पे एक्स माइनस वाई टू। अब हमने पीछे क्या किया था, यहाँ पे इसको भी साइन से मल्टीप्लाई कर देते हैं, माइनस से माइनस यहाँ पे करेंगे तो प्लस हो गया, ये हो गया फोर बी, और ये चेंज हो जाता है जब हम माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो हो जाएगा एक्स माइनस में टू वाई। अब एक्स माइनस टू वाई यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, दोनों में सेम है, तो मैं यहाँ से कॉमन ले लेता हूँ एक्स माइनस टू वाई, तो अपने पास अंदर क्या बच जाएगा भाई थ्री ए प्लस में फोर बी, क्या बच जाएगा थ्री ए प्लस में फोर बी, और अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को कैसे कर सकते हैं भाई सोल्व, यहाँ पर फोर एक्स स्क्वायर दिया है यहाँ पे और यहाँ पे दिया ten x y, six x z और फिफ्टीन वाई जेड। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं इनमें से क्या कॉमन आ सकता है। यहाँ पर हम फोर एक्स स्क्वायर और सिक्स एक्स जेड में से क्या कॉमन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, फोर एक्स स्क्वायर और सिक्स एक्स जेड में से एक तो टू कॉमन आ गया भाई। उसके बाद एक्स है, यहाँ पर भी एक्स है, तो यहाँ पे भी एक्स कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। तो अंदर देखते हैं भाई क्या बचेगा, इसको भी टू एक्स से डिवाइड कर दो, इसको भी टू एक्स से डिवाइड कर दो रफली। तो टू से करोगे यहाँ पे टू आ गया, एक्स से एक्स कट जाएगा तो टू एक्स आ गया भाई, क्या आ गया यहाँ पे टू एक्स ही आ गया अंदर। उसके बाद माइनस का साइन, यहाँ पे टू से काटते हैं तो थ्री आ जाएगा, एक्स से एक्स कट गया तो बच गया थ्री जेड, क्या बचेगा भाई थ्री जेड। अब सिमिलरली इसको करते हैं, यहाँ पे टेन है, यहाँ पे फिफ्टीन है, तो दोनों किससे डिविजिबल होते हैं भाई, फाइव से होते हैं, तो हम यहाँ पे फाइव ले लेंगे। उसके बाद y है और यहाँ पर भी y है तो y ले लेंगे। यहाँ पे x है, यहाँ पे z और कॉमन नहीं आएगा भाई, अंदर देखो क्या बचेगा। उसके बाद यहाँ पे बचेगा अपने पास, इसको काट देते हैं पहले, यहाँ पे क्या आ जाएगा अपने पास, फाइव से काटते हैं तो इसको कितना आ जाएगा भाई फाइव वाई से, और इसको भी फाइव वाई से, वाई से वाई कट गया भाई, फाइव टू ज़ा टेन, तो आ गया टू एक्स, कितना आ गया भाई अपने आप पास टू एक्स आ गया यहाँ पे टू एक्स, और यहाँ पे हमें लेना पड़ेगा भाई माइनस कॉमन ले लेना। उसके बाद टू एक्स, और यहाँ पे बच जाएगा अपने पास कितना माइनस का फिफ्टीन है तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, वाई से वाई तो थ्री जेड, तो आ गया थ्री जेड, यहाँ पर हमने माइनस का लिया था भाई, ठीक है। तो अब बची हुई चीज़ को लिख लेते हैं यहाँ पे, ये हमारा कॉमन है, ये हमारा कॉमन है, तो दोनों को ले लेंगे यहाँ पे टू एक्स माइनस में three z bracket start two y minus five y, sorry two x minus five y, ये हमारा हो गया यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला अभी हमें, question number six, three a b और यहाँ पे दिया हमें six b c, three a x और सिक्स सी एक्स। यहाँ पे ए बी अपने पास, यहाँ पे ए एक्स है, तो दोनों से कॉमन ले लेते हैं भाई यहाँ पे हम, ठीक है। या यहाँ से अगर कॉमन लेते हैं तो एक तो थ्री ए आ जाए कॉमन, यहाँ पे भी थ्री ए कॉमन है, तो यहाँ से ले लेते हैं हमने थ्री ए कॉमन ले लिया, तो अंदर अपने पास क्या बच जाएगा भाई यहाँ पे थ्री ए से डिवाइड, थ्री ए से डिवाइड, थ्री ए से थ्री ए कट गया भाई, थ्री ए से थ्री ए कट गया, तो यहाँ बचा बी माइनस एक्स, क्या बचा अंदर बी माइनस एक्स। अब अगले वाला देखते हैं, इन दोनों से कॉमन लेते हैं, क्या कॉमन आ जाएगा, एक तो सिक्स कॉमन आ जाएगा भाई, माइनस का लेना है, सिक्स कॉमन आ जाएगा, बी भी है यहाँ पे, सी है नहीं आएगा, यहाँ पे सी है, यहाँ पर भी सी है, तो सी कॉमन ले लेते हैं भाई, क्या ले लेते हैं सी कॉमन ले लिया, तो इसको भी सिक्स सी से डिवाइड करो, इसको भी सिक्स सी से डिवाइड करो, सिक्स सी से डिवाइड हो गया, सिक्स सी से डिवाइड हो गया, तो बचा बी माइनस में यहाँ पे बचा एक्स, तो बी माइनस एक्स यहाँ पर है, बी माइनस एक्स यहाँ पर है, तो हम यहाँ पे क्या कॉमन ले लेते हैं, बी माइनस एक्स कॉमन ले लेते हैं, और थ्री ए में से सिक्स सी आ जाएगा यहाँ पे, थ्री ए माइनस में सिक्स सी, और ये हो गया हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर। नेक्स्ट है हमारा भाई question number seven. Question number seven को कैसे करेंगे देखो, ए स्क्वायर यहाँ पर एज इट इज लिखेंगे, प्लस में ए बी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे सबसे पहले, तो ए बी को वन से करेंगे तो ए बी ही आ जाएगा as it is, A B को बी से करेंगे तो अपने पास आ जाएगा भाई ए बी का स्क्वायर प्लस में अपने पास बी क्यूब। अब इन पहले दो से कॉमन लेते हैं, देखो इन दोनों में से एक तो ए कॉमन आ जाएगा, बी इसमें नहीं है इसमें बट कॉमन नहीं आएगा, तो हमारे पास अंदर यहाँ पे क्या बच जाएगा भाई ए बच जाएगा, और प्लस का साइन यहाँ पर ए तो कॉमन चला गया तो बी बचा है यहाँ पर, ऐसे कर लेना रफली इसको डिवाइड ए से, तो ए से ए कट जाएगा, ए से ए स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ पे ए बचा है, यहाँ पर बी बचा प्लस में। अब इन दोनों से बी क्यूब और बी स्क्वायर है, तो स्क्वायर है और क्यूब है, तो बी स्क्वायर ले लेते हैं कॉमन यहाँ से, और अपने पास क्या आ जाएगा यहाँ पर ए यहाँ पे बचा है प्लस में, यहाँ पर बी स्क्वायर से डिवाइड कर दो भी बोथ साइड, आपको इजी हो जाएगा थोड़ा। ए यहाँ पे आ जाएगा प्लस में, बी स्क्वायर से क्यूब को काटता है तो बी ही आएगा, तो यहाँ पर भी ए प्लस बी है, यहाँ पर भी ए प्लस बी है, तो दोनों से ए प्लस बी कॉमन हम ले लेते हैं। तो अंदर अपने पास यहाँ बचेगा ए और यहाँ बच जाएगा बी स्क्वायर, तो ए प्लस में बी स्क्वायर। रफली डिवाइड कर लेना इसको भी अगर करना है तो आपको, या डायरेक्टली भी कर सकते हो, तो आप ए प्लस बी से इसको काट दोगे तो ये कट जाएगा, तो हमारा आ जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर एट में क्या दिया हमें, सबसे पहले हम करते हैं यहाँ पे x y square as it is plus में वाई को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, वाई को एक्स से करेंगे भाई एक्स वाई हो जाएगा, वाई को वन से करेंगे माइनस का वाई और माइनस का वन हो जाएगा। उसके बाद इन दोनों से कॉमन लेते हैं और फिर इन दोनों से कॉमन लेंगे। इन दोनों से क्या कॉमन आ रहा है, एक तो एक्स कॉमन आ रहा है भाई और एक वाई भी कॉमन आ रहा है, तो बाहर ले लेंगे हम एक्स वाई। अंदर क्या बचा अपने पास, इसको भी एक्स वाई से रफली डिवाइड कर दो, इसको भी एक्स वाई से रफली डिवाइड कर दो। अब यहाँ पे एक्स से एक्स कट गया, वाई से वाई कट जाता है तो वाई बचेगा और प्लस का साइन प्लस में एक्स वाई से पूरा एक्स वाई कट गया तो वन ही बचा, तो यहाँ पे x y into y plus one आ गया, माइनस का साइन दोनों से कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचेगा भाई, वाई प्लस वन ही बच गया। वाई प्लस वन यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो वाई प्लस वन हमने कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बच गया अपने पास भाई, x y, x y minus में वन बच गया, यहाँ पे क्या बच गया एक्स वाई माइनस वन, और ये आ गया अपना आंसर। उसके बाद भाई क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखो क्या करना है, यहाँ पर हमें दिया b square, as it is लिखो बी स्क्वायर को, माइनस में ए बी को वन से करेंगे ए बी हो जाएगा, माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस, और ए बी को ए से करेंगे तो ए स्क्वायर बी, माइनस में हो गया अपने पास ए क्यूब। अब इन दोनों से कॉमन लेना और फिर इन दोनों से कॉमन लेना है, तो बी और इसमें से देखो क्या कॉमन है, बी आ रहा है और बी आ रहा है, तो हम बी कॉमन ले लेते हैं भाई। अंदर क्या बचेगा, यहाँ पे एक बी बच गया, माइनस में यहाँ पर एक ए बच गया। डिवाइड कर लेना बी से इसको एक बार देख लेना क्या बचेगा, बी से बी कट गया, बी स्क्वायर से बी, तो यहाँ पे बी माइनस में बच गया। अब यहाँ पर क्या कॉमन लेते हैं, मैं प्लस कर देते हैं, और यहाँ पर इसमें ए बी है और इसमें ए है, तो इनमें से ए ही कॉमन आ रहा है, तो मैं ए कॉमन ले लेता हूँ भाई, और साथ में स्क्वायर भी है, यहाँ पे क्यूब है, तो कम वैल्यू लेते हैं हमें पता है, तो स्क्वायर ले लेंगे, तो अंदर क्या बच जाएगा, यहाँ पे बी बच जाएगा और यहाँ बच जाएगा ए। यहाँ पे इसको डिवाइड करके देख लेना एक बार ए स्क्वायर से, और इसको भी ए स्क्वायर से डिवाइड करके देख लेना, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा पूरा ए स्क्वायर से, और ए क्यूब में से ए की वैल्यू बचेगी ऊपर ए, तो अपने पास आ जाएगा b minus a. B minus a यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी बी माइनस ए है, तो हम यहाँ से बी माइनस ए को कॉमन ले लेते हैं भाई। अंदर क्या बचेगा अपने पास, बी प्लस ए स्क्वायर बच जाएगा, क्या बच जाएगा, बी प्लस ए स्क्वायर, और हमारा आ जाएगा ये आंसर। यहाँ पे इसको एक बार बी माइनस ए से डिवाइड करके देख लेना, अगर आपको नहीं कॉमन लेना आता है तो बी माइनस ए से कर लेना, इससे कट जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा ए स्क्वायर ओनली, और यहाँ से बी ये कट जाएगा तो यहाँ बचेगा बी, तो बी प्लस ए स्क्वायर।
क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं हम यहाँ पर क्या बोला है। क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर क्या दिया हमें, वाई स्क्वायर माइनस में y two a plus two b plus a plus में टू ए बी। तो सबसे पहले वाई को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं भाई, वाई स्क्वायर को एज इट इज रखते हैं, प्लस में माइनस में वाई को यहाँ पर क्या करेंगे, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई का हो जाएगा यहाँ पे टू वाई बी, फिर वाई माइनस वाई को इससे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का वाई ए, और प्लस में हो जाएगा यहाँ पे अपने पास टू ए बी। ये चीज़ हमें है अपने पास अब गिवन। अब नेक्स्ट देखो क्या करेंगे, इसमें से और इसमें से हम कॉमन ले लेते हैं यहाँ पे भाई। यहाँ पे अगर इसमें से कॉमन लेते हैं तो अपने पास क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वाई कॉमन आ जाएगा एक, तो अंदर क्या बच जाएगा, यहाँ पे एक वाई बचा, माइनस का साइन, यहाँ पर अपने पास क्या बच जाएगा, ए बच जाएगा। अभी क्या बच जाएगा, ए। इसको वाई से डिवाइड कर लेना, जो भी कॉमन लिया आपको पता चल जाएगा अंदर क्या बचेगा। वाई से वाई स्क्वायर कट गया तो एक वाई बचेगा, माइनस का साइन एज इट इज, एक वाई से एक वाई कट गया तो ए ही बचेगा, यहाँ पर ए लिखेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे माइनस का साइन कॉमन ले लेते हैं भाई, और यहाँ पर टू वाई बी है और यहाँ पे टू ए बी है, यानी कि टू बी है और बी भी है, टू बी है और बी भी है, तो टू बी कॉमन ले लेंगे यहाँ पे भाई। अंदर क्या बच जाएगा, इसको भी टू बी से रफली डिवाइड कर लो, इसको भी टू बी से रफली डिवाइड कर लो, तो टू बी से टू बी कट गया भाई, वाई बचा यहाँ पे, वाई लिख लो, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, टू बी से टू बी कट गया तो ए बच जाएगा यहाँ पे, तो हमारे पास यहाँ पे बचा y minus a, y minus a, तो दोनों से वाई माइनस ए हम क्या ले लेंगे यहाँ पे, कॉमन ले लेंगे भाई, तो अपने पास क्या बच जाएगा, इसको भी वाई माइनस ए से रफली डिवाइड कर दो और इसको भी वाई माइनस ए से रफली डिवाइड कर दो, इससे कट गया, इससे कट गया, यहाँ पे क्या बचा अभी वाई बचा है तो वाई लिख लो, माइनस का साइन, इससे ये कट गया तो अपने पास क्या बचा टू बी, तो ये बच जाएगा टू बी, और ये हो गया हमारा आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लो अब क्या दिया है, एक्स माइनस टू दिया है, एक्स माइनस टू, और इन दोनों में से भी कॉमन लेंगे और एक्स माइनस टू ही बनाएंगे। देखो पहले एक्स माइनस टू का एज इट इज लिख लो, एक्स माइनस टू माइनस का साइन, यहाँ पे दिया एक्स माइनस टू का स्क्वायर, तो यहाँ पे लिखते हैं हम एक्स माइनस टू का स्क्वायर, फिर प्लस में यहाँ पे दिया भाई हमें ए एक्स माइनस में टू ए, तो यहाँ पर ए है, यहाँ पर भी ए है, तो मैं दोनों से क्या ले लेता हूँ, ए कॉमन ले लेता हूँ, तो अंदर बच जाता है एक्स माइनस टू, ए से डिवाइड कर लेना बस इसको रफली, ए से कट गया, ए से तो अपने पास एक्स बच गया, माइनस का साइन ए से कट गया था तो टू बच गया, यहाँ पे भी एक्स माइनस टू, यहाँ पे भी एक्स माइनस टू, यहाँ पे भी एक्स माइनस टू, सभी में ही एक्स माइनस टू है, तो सभी से एक्स माइनस टू हम यहाँ पे क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स माइनस टू सभी से कॉमन ले लेंगे, तो अंदर देखो क्या बचता अपने पास, यहाँ पे तो चला गया, अब एक्स माइनस टू से रफली डिवाइड करके देख लेते हैं इसको, यहाँ पे भी डिवाइड कर दिया, यहाँ पे भी रफली डिवाइड कर दिया, यहाँ से ये रफली कट गया यहाँ से, और यहाँ से भी ये रफली कट जाएगा अपने पास से, और उसके बाद यहाँ पर भी एक्स माइनस टू है, यहाँ पर भी एक्स माइनस टू तो कट गया, यहाँ पे पूरा कट गया था तो वन बचा, माइनस का साइन, यहाँ पे एक्स माइनस टू का स्क्वायर यानी कि एक पावर तो बची अभी भी, तो एक्स माइनस टू रह गया अंदर, और यहाँ पे प्लस में एक्स माइनस टू से एक्स माइनस टू कट गया तो पूरा ए ही बचा अपने पास, तो यहाँ पे पूरा ए बच जाएगा। X minus two as it is लिखेंगे यहाँ पे, उसके बाद अंदर सोल्व कर लेते हैं भाई, वन माइनस में माइनस को एक्स से करते हैं माइनस एक्स, माइनस को माइनस से करते हैं प्लस का टू और प्लस में ए, उसके बाद x minus two as it is लिखेंगे भाई यहाँ पे, उसके बाद वन और टू कितने हो गए भाई, थ्री हो गए अपने पास, थ्री माइनस में एक्स प्लस में ए, और ये आ जाएगा अपना फाइनल आंसर इसका। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को हम कैसे करेंगे, देखो भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में यहाँ पे दिया हमें एक्स माइनस वन, इसको एज इट लिख सकते हैं एक्स माइनस वन, उसके बाद माइनस का साइन, इसको भी एज इट इज लिखेंगे भाई एक्स माइनस वन का स्क्वायर। इन दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है, फोर आ रहा है, बट हम यहाँ पे माइनस का फोर कॉमन लेंगे क्योंकि हमें एक्स को आगे रखना और वन को पीछे रखना ताकि एक्स माइनस वन बन सके। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ माइनस का फोर, तो माइनस का फोर लेता हूँ तो क्या हो जाएगा अपने पास, ये भी माइनस का ये भी माइनस का, तो दो माइनस माइनस प्लस हो गए, और यहाँ पे फोर से डिवाइड कर दो इसको भी और इसको भी, तो फोर से फोर कट गया तो एक्स बचा, तो हम इसको लिखेंगे एक्स। फिर फोर से फोर कट गया वन बचेगा, प्लस का साइन है बट प्लस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का वन, तो x minus one x minus one x minus one सभी में कॉमन है, तो मैं क्या करता हूँ एक्स माइनस वन को ही कॉमन ले लेता हूँ यहाँ पर, तो अपने पास क्या बच जाएगा भाई अंदर एक्स माइनस वन पूरा कॉमन चला गया, डिवाइड कर दो रफली, यहाँ पे भी रफली डिवाइड करके देख लेना, यहाँ पे भी, तो ये पूरा कट गया भाई, वन ही बचा यहाँ पे, माइनस का साइन, ऊपर एक पावर थी ऊपर दो पावर, तो एक पावर से एक पावर कट गई तो एक बचा ना, तो अंदर लिख देंगे हम एक्स माइनस वन, यहाँ पर माइनस का साइन ये पूरा कट गया तो फोर ही बचा अपने पास। थोड़ा सोल्व कर लेते हैं इसको, x minus one as it is, यहाँ पे अंदर क्या बच गया भाई वन माइनस में, माइनस को एक्स से करते हैं minus x, minus minus plus का वन और माइनस का फोर, तो x minus one as it is. उसके बाद वन और वन टू हो गए, टू में से इसको माइनस करेंगे तो अपने पास कितना बच जाएगा भाई, ये बच जाएगा अपने पास माइनस का टू, तो अंदर आ जाएगा माइनस का एक्स और माइनस का ही टू। चाहे तो इस माइनस को बाहर भी कॉमन भी ले सकते हैं, यहाँ पे भी छोड़ सकते हैं आप। कॉमन लोगे तो आपका क्या आ जाएगा माइनस में एक्स माइनस वन इंटू में एक्स प्लस में टू, और इस माइनस को अगर इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी चेंज हो जाएगा, तो आ जाएगा वन माइनस में एक्स इंटू में एक्स प्लस में टू। यहाँ तक भी ठीक है, यहाँ तक भी ठीक है, चाहो तो यहाँ तक कर सकते हो आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो भाई, क्वेश्चन नंबर थर्टीन अपने पास। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या दिया है, बी एज इट इज रखेंगे सबसे पहले, उसके बाद सी माइनस डी का होल स्क्वायर माइनस में ए, फिर d minus c as it is, d minus c है, यहाँ पे भी सी माइनस डी है, यहाँ पे डी माइनस सी है, तो हम क्या करते हैं भाई यहाँ पे माइनस कॉमन ले लेते हैं, माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस माइनस ये प्लस हो गया, तो प्लस होने के बाद यहाँ पे अंदर क्या लिखेंगे अब बचा हुआ जो सी माइनस डी बच गया। अब यहाँ पे देखो दोनों में फाइव कॉमन है, तो मैं क्या करता हूँ फाइव ही ले लेता हूँ बाहर, तो अंदर बच जाएगा सी माइनस डी, ठीक है भाई। अब उसके बाद इस पूरी इक्वेशंस के अंदर हमारे पास c minus d, c minus d और सी माइनस डी है, तो हम क्या करते हैं पूरी इक्वेशन से सी माइनस डी को ही कॉमन ले लेते हैं। सी माइनस डी मैंने यहाँ से कॉमन ले ली, तो अंदर अपने पास क्या बच जाएगा भाई, यहाँ पे बचा बी इन टू में, यहाँ पे पावर टू थी ना, तो सी माइनस डी एक पावर बच गई अपने पास, यहाँ से सी माइनस डी चला गया तो ए बचा है, और यहाँ से सी माइनस डी चला गया तो फाइव ही बचा है। आप इसको चाहो तो डिवाइड करके देख सकते हो रफली, सी माइनस डी ले लो common, c minus d, C minus D. इससे कट जाएगा, इससे ही कट जाएगा और इससे ये पावर कट गई तो एक ही पावर बची ना, वो लिख लिया, और साथ में बी यहाँ से पूरा कट गया था तो ए बचा, यहाँ से भी पूरा कट गया था तो ओनली फाइव बचा। अब इसको थोड़ा रफली सोल्व कर लेते हैं। कैसे सोल्व करोगे इसको, सी माइनस डी हम यहाँ पर एज इट इज़ रख लेते हैं और अंदर हमारे पास क्या बच जाएगा, बी को सी से करते हैं तो बी सी आ जाएगा, माइनस में बी को डी से करेंगे तो बी डी आ जाएगा, ए यहाँ पे एज इट इज़ और फाइव भी यहाँ पर एज इट इज़. उसके बाद यहाँ पर कुछ देख लो, अगर हो रहा है तो सोल्व, नहीं हो रहा तो हम यहाँ पे इस क्वेश्चन को एज इट इज़ यहीं पे छोड़ देते हैं। B C minus B D plus में ए प्लस में फाइव इंटू में सी माइनस डी, और हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास, देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ए बी को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ए बी को सी स्क्वायर से करते हैं तो अपने पास आ जाएगा भाई ए बी सी स्क्वायर। उसके बाद ए बी को डी से स्क्वायर से करते हैं तो ए बी डी स्क्वायर आ गया। माइनस का साइन एज इट इज रखते हैं, A square C D as it is हो जाएगा अपने पास, A square C D, minus का साइन अगला next B square C D as it is हो जाएगा, बी स्क्वायर सी डी। अब क्या करते हैं अभी, इसको इसके साथ करते हैं, यहाँ पे इसको इसमें से कॉमन लेते हैं दोनों में से। सबसे पहले ए है कॉमन, ए है, सी है, सी है, डी यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, तो ए सी दोनों में कॉमन है, इसमें भी ए सी है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से ए सी कॉमन ले लेता हूँ भाई, ए सी कॉमन ले लिया मैंने, तो अंदर अपने पास क्या बच जाएगा, रफली डिवाइड कर दो ए सी से इसको भी और इसको भी ए सी से रफली डिवाइड। ए सी से भी अपना ए बी कट गया और सी भी कट गया, तो एक बी सी बचा यहाँ पे, क्या बचा है, बी सी बच गया। उसके बाद ए से ए स्क्वायर कटेगा तो ए बचेगा, साइन माइनस का तो माइनस का लिखो, और सी से पूरा सी कट गया तो डी बचा है, तो ये बच गया डी। तो यहाँ पे क्या बचा अपने पास, B C minus A D बचा भाई, क्या बचा है, B C minus A D. अब हम क्या करते हैं, इसमें से और इसमें से कॉमन लेते हैं, देखते हैं कि दोनों में क्या बचता है। यहाँ पर देखो ए है, यहाँ पर भी ए, यहाँ पे ए नहीं है भाई, ए नहीं कॉमन आ सकता, बी यहाँ पर है, यहाँ पर भी बी है, डी यहाँ पर है तो डी यहाँ पर भी है, तो यहाँ पर अगर हम दोनों कॉमन ले लेते हैं तो अपने पास यहाँ पे क्या बचता है, बी और डी कॉमन लेंगे तो यहाँ बच जाएगा अपने पास बी सी, क्या बचेगा, बी सी। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, माइनस का इसी में से कॉमन उठाते हैं, माइनस बी और क्या कॉमन आ रहा था अपने पास यहाँ पे, बी और डी आ रहा था ना, तो बी और डी कॉमन ले लेते हैं। अंदर देखते हैं भाई क्या बचता है, माइनस माइनस प्लस हो गया यहाँ तो प्लस आ जाएगा, और बी डी से इसको डिवाइड कर दो और बी डी को इससे डिवाइड कर दो। देखो बी से बी कट गया तो एक बी बचा, डी से डी कट गया तो सी बचा, तो सी आ जाएगा भाई। फिर ये प्लस का था, प्लस माइनस माइनस होता है तो माइनस लिख देंगे, बी डी से काटो, बी से बी कट गया तो ए बचा यहाँ पे, ए लिख दो, और डी से डी कट गया तो डी स्क्वायर एक डी बचा ना यहाँ पे, तो एक डी बच गया, तो आया B C minus A D, और यहाँ पे भी क्या था, B C minus A D, तो दोनों में B C minus A D common है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे B C minus A D को कॉमन ले लेता हूँ बाहर, तो अंदर क्या बचेगा भाई, रफली डिवाइड कर लेना इसको B C minus A D से, इसको भी रफली डिवाइड करके देख लेना B C minus A D से, B C minus A D से पूरा कट गया तो बी डी बचा, इसको काट देंगे तो ए सी बचा, तो अंदर क्या बचा भाई, ए सी माइनस में बी डी।
और ये हो गया हमारा question number 14 complete. Question number 15 को कैसे सोल्व करना देखो, ए बी को हम मल्टीप्लाई करेंगे सबसे पहले एक्स स्क्वायर से, तो अपना हो जाएगा A B x square plus में ए बी को फिर मल्टीप्लाई करेंगे वाई स्क्वायर, तो हो जाएगा A B Y square plus में एक्स वाई को ए स्क्वायर से करते हैं तो X Y A square plus में एक्स वाई को बी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स वाई बी स्क्वायर हो जाएगा अपने पास। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको इसके साथ कॉमन कराएंगे यहाँ से और इसको इसके साथ। पहले इन दोनों में से कॉमन देख लेते हैं क्या आता है भैया अपने पास, ए है, ए है और उसके साथ वाई है, यहाँ पर वाई नहीं है, एक्स एक्स है, तो हम यहाँ पे कॉमन लेंगे ए और एक्स को। अंदर क्या बचेगा भाई, इसको भी ए एक्स से डिवाइड रफली और इसको भी ए एक्स से रफली डिवाइड कर लो भाई। ए से ए कट जाएगा, एक्स से एक्स कट जाएगा तो बी एक्स बच जाएगा यहाँ पे, बी एक्स। फिर प्लस का साइन, ए को यहाँ से ए से काट देंगे, एक्स से एक्स कट गया तो ए और वाई बच गए यहाँ पे, ए वाई। सिमिलरली हम इन दोनों से देखते हैं, यहाँ पर वाई है, यहाँ पर वाई है, यहाँ पर बी है, यहाँ पर बी है, तो वाई और बी कॉमन आ जाएगा दोनों से। इसको भी वाई बी से, इसको वाई बी से रफली डिवाइड कर लो, वाई से एक वाई कट गया, बी से बी कट गया, तो ए और वाई आ जाएगा यहाँ पे, ए वाई प्लस में वाई से वाई, बी से बी तो एक्स बी बच जाएगा यहाँ पे, एक्स बी। तो हम यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर भी B x plus A Y है, यहाँ पर भी B x plus A Y है, तो दोनों से बी एक्स प्लस वाई को कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे हम B x plus A Y common, जिसके बाद अंदर क्या बचेगा, इसको भी बी एक्स प्लस वाई से डिवाइड कर दो और इसको भी B x plus A Y से डिवाइड कर दो, इससे इसके कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, तो बच जाएगा यहाँ पे ए एक्स प्लस में ये इससे कट जाएगा तो बच जाएगा यहाँ पे वाई बी। तो ये हमारा आ जाएगा यहाँ पे फाइनल आंसर। उसके बाद हम करते हैं भाई question number 16। Question number 16 में क्या बोल रहा है मैं यहाँ पे, ए बी को पहले मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर से, ए बी को मल्टीप्लाई करेंगे एक्स स्क्वायर तो A B x square plus में ए बी को वाई स्क्वायर से करते हैं तो A B Y square minus का साइन, एक्स वाई को इससे करते हैं भाई एक्स वाई ए स्क्वायर और माइनस का ही एक्स वाई बी से करेंगे तो बी स्क्वायर। उसके बाद इससे और इससे कॉमन लेते हैं, पहले दोनों में क्या आ जाएगा भाई, एक तो एक्स कॉमन आ गया, उसके बाद दोनों में ए कॉमन आ जाएगा, तो ए एक्स कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बच जाएगा, सेम टू सेम यहाँ पे बच जाएगा बी एक्स माइनस में यहाँ बच जाएगा वाई और ए। जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में किया था हमने, यहाँ पे हमारा बचा था यहाँ पे B x plus A Y, अब की बार यहाँ पे बचेगा B x minus A Y क्योंकि हमने माइनस कॉमन लिया। उसके बाद सिमिलरली हम इस क्वेश्चन को करते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे अपने पास सेम टू सेम करेंगे इसको भी, यहाँ से कॉमन ले लेंगे हम बी और वाई, तो प्लस का बी वाई कॉमन ले लिया हमने, तो अंदर अपने पास क्या बच जाएगा अभी, बी और वाई ले लिया तो ए और वाई बच जाएगा यहाँ पे, ए वाई माइनस का साइन, यहाँ बच जाएगा बी और एक्स। तो ये और ये, इन दोनों के अंदर हम यहाँ पर क्या करते हैं, A x B x minus A y और B y A y minus B x. अब यहाँ पे तो है B x minus A y, यहाँ पर है बी एक्स बाद में और ए वाई पहले, तो इसको ठीक करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर हमें साइन चेंज करना पड़ेगा। ए एक्स इंटू में B x minus A y as it is, यहाँ पे माइनस ले लेते हैं भाई साइन, तो बी वाई अंदर का चेंज हो जाता है भाई, रिवर्स हो जाएगा, B x minus A y हो जाएगा। अब B x minus A y और यहाँ पे भी है B x minus A y, दोनों से हम क्या करेंगे, B x minus A y को कॉमन ले लेंगे, तो अंदर अपने पास बच जाएगा भाई ए एक्स माइनस में बी वाई, और ये हमारा हो जाएगा यहाँ पे कंप्लीट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है भाई क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 में हमें क्या बोला है देखते हैं। चलो, ए एक्स प्लस में बी वाई का होल स्क्वायर, यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला यहाँ पर हम लगाएंगे। सबसे पहले ए प्लस बी का फॉर्मूला देख लेते हैं क्या होता है भाई। ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है अपने पास ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, और नेक्स्ट है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर माइनस में टू ए बी। ये दोनों के दोनों फॉर्मूले हम यहाँ पर इस क्वेश्चन में यूज करने वाले हैं भाई। देखो चलो सबसे पहले यहाँ पे लगाते हैं ए यानी कि ए एक्स का होल स्क्वायर, ए का स्क्वायर और एक्स का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर यानी कि बी स्क्वायर और वाई स्क्वायर प्लस में टू ए बी यानी कि टू इंटू में ए बी एक्स वाई, उसके बाद प्लस का sign B x minus A y का होल स्क्वायर यानी कि बी का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर प्लस में ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर सॉरी वाई का स्क्वायर, और माइनस हो जाएगा क्या टू ए बी यानी कि two A B x Y. अब देखो प्लस का two A B x y है और यहाँ पे माइनस का two A B x y, तो इससे ये हमारा कट जाएगा, तो जो बचा उसको लिख लेते हैं। यहाँ पे बचा अपने पास बी स्क्वायर एक्स स्क्वायर, यहाँ पे बचा अपने पास बी स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो दोनों से बी स्क्वायर कॉमन ले लो भाई, तो बी स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो अपने पास अंदर बच जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर। यहाँ पे क्या करना आपने बी स्क्वायर से डिवाइड कर दो बस इसको, बी स्क्वायर से कट गया तो एक्स स्क्वायर आ गया, फिर प्लस का साइन बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कटा तो वाई स्क्वायर आ गया। ऐसे सिमिलरली हम कर लेते हैं इसके अंदर भाई, ए स्क्वायर कॉमन ले लो, यहाँ पे भी ए स्क्वायर है, यहाँ पर भी ए स्क्वायर है, जब ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो अंदर आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, ठीक है भाई, क्योंकि ए स्क्वायर से इसको डिवाइड करके देख लो रफली, और ए स्क्वायर को इसको रफली डिवाइड कर लो, ए स्क्वायर से कट गया वाई स्क्वायर बच जाएगा। यहाँ पे जब हम ए स्क्वायर से ए स्क्वायर को काटेंगे तो अपने पास एक्स स्क्वायर बच जाएगा, तो ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो x square plus y square. अब दोनों से x square plus y square को कॉमन ले लेते हैं यहाँ पे, एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर कॉमन लेंगे तो अपने पास कितना बच जाएगा अंदर, बी स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर, यानी कि A square plus B square common बच जाएगा और ये हमारा हो जाएगा फाइनल आंसर यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 18 में देख लो भाई क्या करना अब, ए को अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले, ए को ए से करते हैं तो ए स्क्वायर, ए को बी से करेंगे ए बी, ए को सी से करेंगे ए सी माइनस में बी सी। अब इसमें भी ए है, इसमें भी ए है, तो इन दोनों से ए कॉमन ले लेते हैं भाई। ए कॉमन लेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा, इसको ए से डिवाइड कर लो, इसको ए से डिवाइड, ए से कट गया तो ए के बच जाएगा, माइनस का साइन ए से ए से कट गया तो सी बच जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर बी है, यहाँ पर बी है, तो दोनों से बी कॉमन ले लो, तो अंदर यहाँ पर बी से डिवाइड कर दो, इसको भी बी से डिवाइड कर दो, बी से बी कट जाएगा और बी से बी कट जाएगा, तो ए बचा और सी बचा, तो यानी कि ए माइनस सी। इसमें भी ए माइनस सी, इसमें भी ए माइनस सी, तो दोनों से हम ए माइनस सी को कॉमन ले लेंगे भाई, तो अपने पास क्या बच जाएगा यहाँ पर, A plus B, A plus B, और ये हमारा यहाँ पे हो जाएगा इसका फाइनल आंसर। इस क्वेश्चन को हम कैसे कर सकते हैं, अभी अपना क्वेश्चन नंबर 19 पे आ चुके हैं। ए को पहले ए से मल्टीप्लाई करेंगे हम, ए स्क्वायर हो जाएगा। ए को टू बी से करेंगे तो माइनस का टू ए बी हो जाएगा। ए को सी से करेंगे वही माइनस का ए सी हो जाएगा। उसके बाद करते हैं प्लस में two B C, two B C. अब क्या करते हैं हम, यहाँ पर भी ए है और यहाँ पर भी अपना ए है, तो इन दोनों से कॉमन लेते हैं। पहले ए से हम ए स्क्वायर से ए कॉमन लेंगे तो ए आ जाएगा अपना यहाँ पे, और यहाँ पर ए से डिवाइड कर दो, यहाँ पे भी रफली ए से ए से कट गया ए, और यहाँ से बच जाएगा, तो बच जाएगा अपने पास ए माइनस सी। अब क्या करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे अपने पास आ जाता है टू बी, यहाँ पर भी टू बी कॉमन आ जाता है, तो हम क्या लेते हैं माइनस का टू बी कॉमन ले लेंगे भाई, तो अंदर क्या बच जाएगा टू बी से यहाँ डिवाइड, टू बी से यहाँ पे डिवाइड, टू बी से टू बी कट गया, टू बी से टू और बी कट गया, तो ए बचा और सी बचा, यानी कि ए बच जाएगा और माइनस प्लस माइनस सी, तो ए माइनस सी और ए माइनस सी, तो दोनों से ए माइनस सी को हम क्या कर लेते हैं कॉमन ले लेते हैं, तो अंदर क्या बच जाएगा अपने पास ए माइनस टू बी, क्या बच जाएगा भाई ए माइनस टू बी, और ये हो जाएगा हमारा आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर करते हैं भाई ट्वेंटी। ट्वेंटी में क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास x की पावर फाइव और यहाँ पर x की पावर फोर, तो दोनों में से कॉमन लोवेस्ट वैल्यू कौन सी है फोर वाली, तो यहाँ पर एक तो x की पावर फोर कॉमन ले लेंगे, थ्री और सिक्स में से थ्री आ जाएगा कॉमन, तो अब इसको क्या करते हैं थ्री एक्स की पावर फोर से डिवाइड और थ्री एक्स की पावर फोर से डिवाइड, तो एक्स की फोर से काट देंगे फाइव को तो एक एक्स बच गया, थ्री से थ्री कट गया, तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस का साइन, एक्स की पावर फोर से कट गया, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो टू आ गया यहाँ पे। अब यहाँ पे माइनस का साइन कॉमन, एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, टू और फोर में से टू कॉमन आ जाएगा, तो अंदर क्या बच जाएगा अपने पास भाई, टू से टू कट गया, एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर में से एक्स बच गया, डिवाइड कर लो भाई यहाँ पे two x square, two x square से काट देते हैं, देखो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, टू टू जो फोर, यहाँ टू बचा, टू से टू कट गया, एक्स स्क्वायर से एक्स क्यूब काटेंगे तो एक एक्स बच गया यहाँ पे, और माइनस का साइन माइनस प्लस माइनस, और यहाँ बच जाएगा अपने पास टू।
प्लस में ये क्या अपने पास x माइनस टू पहले से ही है यहाँ पे, तो देखो x minus two, x minus two, x minus two सभी में ही अपने पास x माइनस टू है, तो हम सभी से x माइनस टू को कॉमन ले लेते हैं भाई। x माइनस टू को हमने यहाँ पे कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बच जाएगा अपने पास, सभी को x माइनस टू से डिवाइड कर दो, ये कट गया तो बचा थ्री एक्स की पावर फोर माइनस का साइन, ये कट गया तो बच गया टू एक्स की पावर टू, और ये कट गया तो अपने पास बच जाएगा यहाँ पर ओनली, काट दो इसको भी x माइनस टू से तो कट जाएगा, तो बचा वन, तो यहाँ बचेगा वन, और ये हमारा x minus two three x की पावर फोर माइनस में two x square plus one, और ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई अपना यहाँ पे question number twenty one. Question number twenty one को कैसे सोल्व करेंगे, देखो यहाँ पे, यहाँ पे दिया टू ए टू बी और टू सी, तो सभी से मैं यहाँ पे टू कॉमन ले लेता हूँ भाई, तो टू कॉमन लूंगा तो क्या बचेगा अपने पास, अंदर बच जाएगा ए प्लस में बी प्लस में सी। उसके बाद यहाँ पे अपने पास three C x, three B x और थ्री ए एक्स, सभी से मैं कॉमन ले लेता हूँ भाई, माइनस का थ्री एक्स, तो अंदर क्या बचेगा, थ्री और एक्स कट गया तो ए बच जाएगा यहाँ पे, माइनस बाहर आ चुका तो प्लस ही रहेगा अंदर। यहाँ से थ्री और एक्स कट गया तो बी बचेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे बी लिख दूंगा मैं। उसके बाद यहाँ से थ्री और एक्स कट गया तो सी बच जाएगा प्लस में सी। तो यहाँ पे देखो A plus B plus C, यहाँ पर भी A plus B plus C, तो सभी को कॉमन ले लेता हूँ मैं यहाँ पे A plus B plus C. अब A plus B plus C को छोड़ दो, यहाँ पे बचा टू ओनली, तो अंदर आ जाएगा टू, फिर माइनस का sign, A plus B plus C को छोड़ दो तो अपने पास रह जाएगा यहाँ पे थ्री और एक्स, तो ये आ जाएगा भाई इसका अपना आंसर। हाँ भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को यहाँ पर कैसे करेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में क्या दिया, A square B square plus B square plus A square plus one, तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, इन दोनों में से कॉमन ले लेंगे बी स्क्वायर, तो अंदर क्या बच जाएगा, यहाँ बच जाएगा ए स्क्वायर प्लस में वन, बी स्क्वायर को काट दो तो ए स्क्वायर बचा, प्लस का साइन, बी स्क्वायर कट जाएगा तो वन ही बचेगा, प्लस में इन दोनों में क्या कॉमन है भाई, जिसमें कुछ भी कॉमन नहीं होता वहां पर हम वन कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ वन आ जाएगा और इसको एज इट इज लिख देंगे ए स्क्वायर प्लस वन। अब देखो ए स्क्वायर प्लस वन और ए स्क्वायर प्लस वन दोनों में कॉमन है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों से ए स्क्वायर प्लस वन को कॉमन ले लेंगे, तो ए स्क्वायर प्लस वन हमने कॉमन ले लिया यहाँ पे, अंदर अपने पास बच जाएगा B square plus one, B square plus में वन, तो ये आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस वन और B square one plus one, तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर। हाँ भाई ये हमारा यहाँ पर आज का लास्ट क्वेश्चन था 22, और ये हमारी 14 भी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर हम स्टार्ट कर रखा था हमने चैप्टर फैक्टराइजेशन, आज हम उसकी स्टार्ट कर रहे हैं भाई 14 सी एक्सरसाइज। 14 सी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस देखते हैं कैसे। क्वेश्चन करने से पहले हमें यहाँ पर एक आइडेंटिटी सीखनी होगी। आइडेंटिटी क्या है अपने पास, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर किसके इक्वल होता है भाई, एक बार लिखते हैं हम ए माइनस बी और एक बार लिखते हैं ए प्लस में बी। ठीक है भाई, अब इस आइडेंटिटी का यूज करेंगे हम इन क्वेश्चंस के अंदर। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं x का स्क्वायर एज इट इज रखता है भाई, हम x का स्क्वायर को एज इट इज रखेंगे माइनस एटी वन किसका स्क्वायर होता है भाई अपने पास नाइन का, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ नाइन का स्क्वायर। उसके बाद अब ये देखो यहाँ पे इसको मान लेते हैं हम ए और इसको मान लेते हैं हम बी, तो क्या बन गया भाई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, यानी कि इनको एक बार माइनस करना है एक बार प्लस करना है। तो ए क्या अपने पास एक्स है, माइनस का साइन, बी क्या अपने पास भाई नाइन है, तो एक बार इनको माइनस लिख दिया। अब एक बार इनको प्लस करना है, तो एक बार एक्स और एक बार प्लस में नाइन, और अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। बस इतना ही करना है इसके अंदर। सिमिलरली नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, यहाँ पे क्या लिखा है nine A square minus twenty five, nine को क्या लिख सकता हूँ मैं थ्री ए पूरे का होल स्क्वायर, फिर माइनस का साइन, ट्वेंटी फाइव को क्या लिख सकता हूँ मैं, मैं फाइव का स्क्वायर, तो थ्री ए यानी कि एक बार इस पूरे का स्क्वायर और एक बार इस पूरे का स्क्वायर, तो आइडेंटिटी वन भाई अपने पास क्या बन गई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो थ्री ए का स्क्वायर माइनस फाइव बी का स्क्वायर कैसे करेंगे इसको, एक बार माइनस में एक बार प्लस में, तो एक बार माइनस में लिख सकते हैं थ्री ए माइनस में फाइव और एक बार इसी को प्लस में थ्री ए प्लस में फाइव, और ये अपना क्वेश्चन हो गया यहाँ पे कंप्लीट। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो भाई क्या लिखा है, इसको थर्टी सिक्स को मैं किसका स्क्वायर सकता लिख सकता हूँ सिक्स का, वाई एज इट इज, तो सिक्स वाई का स्क्वायर माइनस में वन ट्वेंटी वन क्या होता है भाई अपने पास इलेवन, तो इलेवन का स्क्वायर कर देंगे हम यहाँ पे, तो सिक्स वाई और यहाँ पे इलेवन, तो ए का स्क्वायर पूरा और यहाँ पे हो जाएगा अपने पास बी का स्क्वायर पूरा। तो इसको लिखते हैं यहाँ पे पहले ए माइनस बी और ए प्लस बी। अब six y as it is और इलेवन एज इट इज़, एक बार इनको माइनस में और as it is six y plus में इलेवन, और एक बार इनको हम यहाँ पे कर देंगे ऐसे, तो हमारा एक क्वेश्चन नंबर थर्ड भी कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पर है भाई question number four. Question number four को कैसे सोल्व करेंगे, देखो यहाँ पे फोर्टी नाइन है, फोर्टी नाइन को मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे सेवन का स्क्वायर और ए एज इट इज़, तो ये हो गया यहाँ पे सेवन ए का होल स्क्वायर माइनस में हंड्रेड हंड्रेड को लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे टेन और बी एज इट इज़ उसका होल स्क्वायर। तो फिर यहाँ पे बन गया, ये पूरा बन जाएगा अपने पास ए वाई और ये पूरा बन जाएगा अपने पास बी, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, वही आइडेंटिटी जो हमने पहले यूज़ किया अभी पिछले क्वेश्चंस में, तो हम इसमें वही लगाएंगे, एक बार इनको माइनस एक बार प्लस, एक बार इन दोनों को रखना है यहाँ पे सेवन ए माइनस का साइन रखेंगे एक बार ten b as it is, इन्हीं दोनों को रखना है सेवन ए, एक बार प्लस कर देंगे टेन बी, और ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट यहाँ पे। नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, यहाँ पे दिया है ए प्लस बी का whole square minus thirty six, तो ए प्लस बी तो एज इट इज रखेंगे पहले, ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस में थर्टी सिक्स को लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे सिक्स का स्क्वायर। अब फिर यहाँ पे बन गया अपने पास, ये पूरा मान लेते हैं ए है और ये हमारा पूरा बी है, तो एक बार इसको लिखेंगे as it is A plus B as it is और ये माइनस का साइन और इसको लिख देंगे वापस सिक्स, और फिर नेक्स्ट में इनको वापस same to same A plus B और यहाँ पे माइनस की जगह पे अगला प्लस और सिक्स एज इट इज, तो ये हो जाएगा अभी अपने पास कंप्लीट। अब चलते हैं नेक्स्ट वाले पे भाई, सिक्सटीन को कैसे लिखेंगे, सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं यहाँ पे फोर फोर का स्क्वायर होता है ना, और c as it is whole square हो गया भाई यहाँ पे, और ये माइनस का वन, तो वन को तो हम वन का स्क्वायर लिख देंगे, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है भाई। तो वन का स्क्वायर हो गया यहाँ पे। उसके बाद एक बार a square minus b square है, वही आइडेंटिटी यूज़ कर रहे हैं हम, तो फोर सी माइनस में वन कर देंगे एक बार, और एक बार कर देंगे यहाँ पे फोर सी प्लस में वन, और ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन को कैसे करेंगे अभी यहाँ पे, one as it is, one को यानी कि मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ वन का स्क्वायर माइनस में सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर को लिख सकता हूँ मैं एट बी का होल स्क्वायर। तो वही आइडेंटिटी यूज़ करनी है अभी जो हमने अभी तक करते आ रहे हैं, वन को एक बार एज इट इज़ माइनस में एट बी को एज इट इज़, एक बार माइनस हो गया, इन्हीं को एक बार हम वन प्लस में एट बी कर देंगे, प्लस हो गया, तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया बस। उसके बाद नेक्स्ट देखो भाई नाइन का और सिक्सटीन का, नाइन को लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे थ्री का स्क्वायर और सिक्सटीन को लिख सकता हूँ मैं फोर का स्क्वायर, यानी कि इसका पूरे का होल स्क्वायर हो गया, माइनस में ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर होता है भाई, फाइव का, और एक्स एज इट इज़, तो इसका होल स्क्वायर, यही सेम टू सेम आ गया। अब एक बार इसको और इसको माइनस में एक बार प्लस में, तो लिखता हूँ मैं यहाँ पे थ्री अपॉन फोर माइनस में फाइव एक्स, एक बार माइनस लिख दिया और एक बार इसी को हम थ्री अपॉन में फोर प्लस में क्या कर देंगे यहाँ पे फाइव एक्स, तो एक बार माइनस में एक बार प्लस में, और ये क्वेश्चन अपना यहाँ पे कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, जेड स्क्वायर ठीक है एज इट इज लिख देते हैं जेड स्क्वायर को माइनस में वन फोर्टी फोर किसका स्क्वायर होता है भाई, ट्वेल्व का, तो मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन ट्वेल्व का स्क्वायर। तो फिर वही इक्वेशन बन गई अपने पास, ए का स्क्वायर और ये हो गया बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, आइडेंटिटी यूज करेंगे एक बार इसको z minus one upon twelve minus में और एक बार z plus one upon twelve, और ये हमारे यहाँ पे क्वेश्चन ये भी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर टेन कर रहे हैं भाई। क्वेश्चन नंबर टेन में क्या करना है, वन को एज इट इज़ लिखेंगे स्क्वायर करके, माइनस में इसको एज इट इज़ लिखेंगे ए माइनस बी का स्क्वायर। अब वही बन गया अपने पास, ये हो गया ए का स्क्वायर और ये हो गया अपने पास पूरा बी का स्क्वायर, तो आइडेंटिटी वही लग जाएगी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो वन को एज इट इज़ हम यहाँ पे रखेंगे माइनस में और ए माइनस बी लगा देंगे यहाँ पे, ठीक है भाई। उसके बाद नेक्स्ट इन्हीं को वापस प्लस कर देंगे, वन प्लस में ए माइनस बी। अब यहाँ पे माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करना, देखो भाई कैसे करेंगे, वन माइनस को ए से करेंगे तो माइनस का ए, माइनस को माइनस से करेंगे तो प्लस का साइन और बी एज इट इज, तो ये हो गया। उसके बाद इसको एज इट इज लिखना वन प्लस में ए माइनस में बी, और ये हो जाएगा अपना क्वेश्चन कंप्लीट। उसके बाद चलते हैं भाई नेक्स्ट पे। नेक्स्ट में भी ऐसे ही करना है, ये हो गया अपने पास ए का स्क्वायर और ये हो जाएगा अपने पास बी का स्क्वायर, साइन है बीच में माइनस, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो कैसे करेंगे भाई, इनको एक बार माइनस एक बार प्लस, तो लिखो तो थ्री एम माइनस में एन माइनस में एम माइनस में टू एन, एक बार ये हो गया और एक बार इसको लिखेंगे प्लस में, तो थ्री एम माइनस में एन, थ्री एम माइनस में एन प्लस में एम माइनस में टू एन, एम माइनस में टू एन, तो ये हो जाएगा भाई अपने पास, ठीक है। अब ये तो ठीक है अपना, बट इसको थोड़ा ठीक करना पड़ेगा। कैसे, three m minus n as it is लिखते हैं, थ्री एम माइनस में एन एज इट इज़, इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, माइनस को एम से करेंगे तो माइनस का एम हो जाएगा, माइनस को माइनस से करेंगे प्लस का टू एन हो जाएगा भाई, ठीक है। और ये एज इट इज़, इसको एज इट इज़ ही लिखना वापस, three m as it is minus में एन प्लस में एम माइनस में टू एन। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं भाई, कैसे। अब थ्री एम में एम को माइनस करना है, थ्री एम में से एम माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा अपने पास, हो जाएगा टू एम, माइनस का एन है और प्लस का टू एन, यानी कि टू एन में से एन को माइनस करेंगे तो कितना बच जाएगा अपने पास भाई, प्लस का एन बच जाएगा। इसको एज इट इज लिख दो। अब अगले वाला थ्री एम को एम में ऐड करते हैं तो हो जाएगा भाई फोर एम, माइनस का एन और माइनस का ही टू एन, तो माइनस वाले क्या होते हैं दोनों, अगर माइनस के हो तो साइन तो माइनस का रहेगा और ऐड हो जाते हैं, एन और टू एन कितना हो जाएगा अपने पास भाई, थ्री एन हो जाएगा। और ये अपना यहाँ पर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कैसे करेंगे भाई देख लो अपना, three x plus two y का होल स्क्वायर माइनस में है two x minus three y का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर सबसे पहले इसको मान लेते हैं हम ए, इसको मान लेते हैं हम पूरा बी, तो आइडेंटिटी वही बन जाती है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। एक टाइम इनको माइनस में रखें, एक टाइम प्लस में, तो रखते हैं पहले थ्री एक्स प्लस में टू वाई, एक बार इनको माइनस में रखते हैं भाई, माइनस में ये वाला एज इट इज रखेंगे, टू एक्स माइनस में थ्री वाई, ये इनको रख दिया हमने यहाँ पे माइनस में, और एक बार इनको रखेंगे प्लस में, three x plus two y as it is, three x plus में two y as it is, और प्लस में यहाँ पे रख देंगे अपने पास, ये आ जाएगा two x minus three y, two x minus में थ्री वाई। अब सोल्व कर लेते हैं थोड़ा इनको, three x plus two y as it is रखो यहाँ पे पहले, थ्री एक्स प्लस में टू वाई, साइन को अंदर मल्टीप्लाई करो, माइनस का टू एक्स और minus minus plus three y. अब उस वाले को रखते हैं as it is, three x plus में टू वाई प्लस में टू एक्स माइनस में थ्री वाई। अब थोड़ा सोल्व कर लेते हैं इस क्वेश्चन को कैसे। देखो थ्री एक्स में से टू एक्स गया तो अपने पास एक्स बच जाएगा, टू वाई में थ्री वाई ऐड करेंगे तो कितना हो गया भाई टोटल फाइव वाई, तो ये हो जाएगा यहाँ पे एक्स प्लस में फाइव वाई। नेक्स्ट देखो थ्री एक्स में अगर मैं टू एक्स जोड़ता हूँ तो हो जाता अपने पास फाइव एक्स, प्लस में टू वाई में अगर मैं थ्री वाई को माइनस करता हूँ, देखो माइनस और प्लस, ये टू है ये थ्री है, थ्री बड़ा होता है दैट्स वाई हम यहाँ पर साइन लेंगे भाई माइनस का, किसका लेंगे, माइनस का। अब माइनस करते हैं, तीन में से दो गया कितने बचेंगे अपने पास भाई वन, तो यानी कि वन वाई बच जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा भाई अपने पास, एक्स प्लस में फाइव वाई और फाइव वाई माइनस में फाइव एक्स माइनस में वाई, ठीक है। क्वेश्चन थर्टीन के अंदर देखो कैसे करना हमने, यहाँ पे यहाँ पे लिखा है सिक्सटीन और यहाँ पे है नाइन, तो हम सिक्सटीन को किसका स्क्वायर लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं सिक्सटीन को फोर का स्क्वायर और साथ में a plus b, a plus b, तो क्या करेंगे यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर ऐसे पूरा निकाल देंगे बाहर, ठीक है, माइनस में। अब ये ले लेते हैं यहाँ पे नाइन किसका स्क्वायर होता है यहाँ पे थ्री का, और a minus b as it is, और इसका पूरे का कर देता हूँ मैं यहाँ पे होल स्क्वायर। अब देखो पूरे का ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पर, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे भाई, ये पूरा हो गया अपना ए मान लो इस पूरे को, ठीक है, और उसको पूरे का मान लेते हैं हम यहाँ पे बी, तो आइडेंटिटी क्या लग जाएगी यहाँ पे अपने पास, ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा ए माइनस बी और ए प्लस बी, यानी कि इसको एक बार माइनस में लिखेंगे और एक बार इसको प्लस में लिखते हैं, तो लिखते हैं भाई, तो सबसे पहले लिखेंगे फोर ए प्लस में बी, एक बार माइनस में लिखेंगे माइनस में थ्री ए माइनस में बी, ये हमने लिख दिया भाई इसको एक बार माइनस में। अब इसकी जगह पे प्लस करना बस, बाकी सारा एज इट इज, तो four as it is, a plus में बी और माइनस की जगह पे प्लस में थ्री इंटू में ए माइनस में बी, ठीक है भाई। अब चलो सोल्व कर लेते हैं, फोर को ए से करेंगे फोर ए, फोर को बी से करेंगे भाई फोर बी, माइनस में थ्री को ए से करेंगे three a, minus minus plus three को बी से करते हैं भाई यहाँ पे थ्री बी आ जाता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वाला एज it is solve करना है, फोर को ए से करेंगे फोर ए, फोर को बी से सोल्व करेंगे तो फोर बी प्लस में थ्री को ए से करते हैं भाई थ्री ए, थ्री को माइनस के बी से करेंगे तो माइनस का थ्री बी। यहाँ के बाद भी हमने इससे आगे कैसे करेंगे इसको, फोर में हमने माइनस ए कर लेना है, four a minus three a, तो यहाँ पे जाएगा अपने पास ए, फोर बी और थ्री बी अपने पास हो जाएगा यहाँ पे जुड़कर सेवन बी, ठीक है भाई, तो अपने पास आ जाएगा ए प्लस में सेवन बी। नेक्स्ट को ऐसे सोल्व करना है, फोर ए और यहाँ पर है थ्री ए, तो फोर ए और थ्री ए कितना हो जाएगा भाई सेवन ए, फोर बी में से थ्री बी माइनस करेंगे तो हो जाएगा अपने पास फोर बी में से थ्री बी माइनस करेंगे तो बचा ओनली बी, तो ये आ जाएगा हमारा इसका सोल्यूशन, फाइनल सोल्यूशन हो गया अपना question number thirteen. Question number fourteen देखो भाई कैसे सोल्व करना है। एज इट इज हमारे पास क्राइटेरिया रहेगा जैसे हमने इसमें किया था, सिक्सटीन लिया था, यहाँ पे लिया था हमने नाइन, ठीक है। अब सिक्सटीन को हम लिख सकते थे फोर का स्क्वायर, यहाँ पे नाइन को लिख सकते थे थ्री का स्क्वायर, एज इट इज इसमें करना है। नाइन को हम लिखेंगे यहाँ पे क्या, थ्री का स्क्वायर, तो थ्री, बाकी अंदर वाला as it is x plus y का होल स्क्वायर, ठीक है भाई। फिर माइनस का साइन, सिक्सटीन को लिख सकता हूँ मैं फोर, फोर और ये लिखो as it is x minus two y का होल स्क्वायर। फिर वही आइडेंटिटी, ये बन जाएगा पूरा ए और ये बन जाएगा पूरा अपने पास बी, तो ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर। तो इसको एक बार माइनस में एक बार प्लस में लिखते हैं। देखो भाई आप कैसे, थ्री एज इट इज़, अंदर हमारे पास एक्स प्लस में वाई, फिर एक बार माइनस में लिख रहा हूँ पहले भाई मैं, फोर एज इट इज़ और अंदर है एक्स माइनस टू वाई। एक बार हमने लिख दिया ये माइनस में, अब इसको प्लस में लिखेंगे, three as it is x plus y, फिर हमारे पास माइनस था, अब यहाँ पे प्लस ले लेंगे, प्लस में फोर इंटू में x minus two y, four into में एक्स माइनस में टू वाई, ये हो गया भाई। अब इसको अंदर सोल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। थ्री को एक्स से करते हैं मल्टीप्लाई तो हो जाएगा थ्री एक्स, थ्री को वाई से करेंगे तो थ्री वाई, माइनस का साइन फोर को एक्स पे करेंगे यहाँ पे तो हमारे पास आ जाएगा फोर एक्स, माइनस को माइनस से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा हो जाता है प्लस, और फोर को टू से करेंगे एट वाई। ठीक है भाई। अब नेक्स्ट वाला करते हैं मल्टीप्लाई, थ्री को एक्स से करते हैं यहाँ पे थ्री एक्स, थ्री को वाई से करते हैं थ्री वाई, प्लस में फोर को एक्स से करेंगे तो फोर एक्स, और फोर को टू से करते हैं तो एट वाई। ठीक है भाई। अब यहाँ तक करने के बाद क्या करते हैं, सोल्व कर लेते हैं इसको। अब लाइक टर्म्स देखो, थ्री एक्स को एक्स के साथ सोल्व करेंगे, थ्री एक्स माइनस में एक्स तो माइनस में वाई एक्स जाएगा। ऐसे यहाँ पे थ्री वाई और एट वाई, आठ और तीन कितने हो जाते हैं अपने पास, एट और थ्री इलेवन वाई हो गया तो इलेवन वाई। फिर थ्री एक्स में से फोर एक्स माइनस करते हैं तो भी अपने पास हो जाएगा यहाँ पे कितना, थ्री एक्स माइनस में फोर एक्स हो जाएगा यहाँ पर ओनली एक्स माइनस का। उसके बाद अंदर इस वाले में देखो थ्री एक्स में हम जोड़ते हैं यहाँ पर कितना फोर एक्स, तो अपने पास हो जाएगा यहाँ पे कितना थ्री एक्स और फोर एक्स कितना होता है सेवन एक्स। उसके बाद थ्री वाई में से एट वाई माइनस करेंगे तो अपने पास आ जाएगा माइनस में फाइव वाई, तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे final answer. Question number fifteen पे हम आ चुके हैं भाई। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को कैसे सोल्व करना देख लेते हैं। थर्टी सिक्स लिखा, जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन किया ट्वेल्व और थर्टीन, वैसे सिमिलरली हमने इसको भी करना है। थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स किसका स्क्वायर होता है अपने पास सिक्स का, तो मैं लिखता हूँ six a minus b as it is, a minus में बी, ठीक है भाई, पूरे का होल स्क्वायर माइनस का साइन। ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर होता है भाई अपने पास फाइव का होता है, तो फाइव ए प्लस बी हमारे पास एज इट इज़ और इसका भी होल स्क्वायर। ठीक है भाई, तो ये बन जाएगा अपना पूरा ए और ये बन जाएगा पूरा बी। ठीक है भाई, तो फिर वही आइडेंटिटी लगेगी, ए का होल स्क्वायर माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी कि a square minus b square की आइडेंटिटी एक बार माइनस में एक बार प्लस में, तो माइनस में लिखते हैं फिर प्लस में, पहले लिखेंगे सिक्स ए माइनस में बी माइनस का साइन फाइव एज इट इज़ और ए प्लस में बी। ठीक है भाई, एक बार इसको लिख दिया हमने माइनस में, अब सिमिलरली एक बार प्लस में six A minus B plus में, माइनस की जगह पे प्लस आ गया अपने पास और फाइव आ गया यहाँ पे, फिर a plus b as it is, a plus b आ गया अपने पास। ठीक है भाई, अब इसको सोल्व करते हैं थोड़ा। सिक्स को ए से मल्टीप्लाई करेंगे भाई, यहाँ पर कितना हो जाएगा सिक्स ए माइनस में सिक्स बी, माइनस के फाइव को ए से करते हैं माइनस का फाइव ए, माइनस के फाइव को प्लस के बी से करते हैं तो माइनस का ही फाइव बी।
ये आ गया भाई सोल्व करके इसको। नेक्स्ट देखते हैं, सिक्स को ए से करें भाई सिक्स ए आ जाएगा, सिक्स को बी से करेंगे माइनस का सिक्स बी, प्लस के फाइव को ए से करते हैं भाई फाइव का ए, और फाइव को बी से करते हैं भाई प्लस का फाइव बी। अब इनको सोल्व कर लेते हैं थोड़ा, कैसे सोल्व होगा देखो। सिक्स को ए से करता हूँ मैं और फाइव को ए, देखो सिक्स ए में से माइनस करना फाइव है, यानी कि सिक्स में से फाइव को माइनस करते हैं तो वन बचता है, यानी कि वन ए, तो ओनली ए ही लिखते हैं हम इसको। माइनस का सिक्स बी और माइनस का फाइव बी, माइनस माइनस दोनों माइनस है तो साइन सेम रहता है और ऐड हो जाते हैं। सिक्स और फाइव को ऐड करता हूँ तो मैं इलेवन बी आ गया अपने पास। बिल्कुल ईजी है भाई। नेक्स्ट वाला देख लो, उसको भी सिमिलरली हमने ऐसे ही सोल्व आउट करना है। सिक्स ए और फाइव ए, सिक्स और फाइव में ऐड करते हैं तो इलेवन ए हो जाता है, यहाँ पे लिख देंगे। माइनस का सिक्स भी है और प्लस का भी है, देखो माइनस का बड़ा है और प्लस का छोटे वाला है। देखो जब माइनस और प्लस होता है तो साइन हमेशा माइनस का ही आता है। उसके बाद ये हमारे पास सिक्स और ये हमारे पास फाइव, तो जो छोटा होता है यानी कि जो बड़ा होगा यहाँ पे इन दोनों में, उसमें से क्या कर देंगे, साइन लिख देंगे यहाँ पे। अब माइनस का है सिक्स तो माइनस का साइन लिख दिया, और जो सिक्स है हमारे पास और फाइव इनको माइनस कर देना। सिक्स में से फाइव माइनस होगा तो अपने पास बचेगा ओनली वन, तो यानी कि बी ही बचेगा, तो यहाँ आ जाएगा माइनस का बी। तो ये हो गया हमारा कंप्लीट वही question number fifteen. Similarly question number sixteen है, देखो भी कैसे करेंगे। नाइन है तो नाइन को क्या लिख सकता हूँ मैं, three, three x plus one as it is अंदर, three x plus one as it is, इसका पूरे का होल स्क्वायर माइनस का साइन फोर, फोर किसका होल स्क्वायर होता है भाई, टू का, तो two x minus one as it is लिख देंगे, इसका पूरे का होल स्क्वायर। ठीक है भाई, अब देखो पूरे का ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो ये हमारी ए है, ये हमारी बी है, वही आइडेंटिटी यूज करेंगे फिर वापस एक बार इसको थ्री इंटू में three x plus one minus में टू इंटू में एक्स माइनस वन, एक बार इसको माइनस में लिख देंगे। सिमिलरली एक बार इसको प्लस में लिखेंगे भाई, three into three x plus one, three into three x plus one और प्लस का साइन आ जाएगा टू इंटू एक्स माइनस में वन। हाँ भाई ये आ जाएगा अपने पास। ठीक है, अब इसके बाद सोल्व करते हैं इसको आगे। तो थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पे नाइन आ जाएगा, नाइन एक्स, थ्री को वन से करते हैं थ्री, माइनस को टू से एक्स को करते हैं तो टू एक्स, माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे प्लस, टू को वन से करेंगे टू, तो ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट थ्री को थ्री से करते हैं नाइन एक्स प्लस का साइन, थ्री को वन से करेंगे थ्री, टू को एक्स से करेंगे टू एक्स और टू को माइनस वन से करते हैं तो माइनस का टू। आफ्टर दैट हम क्या करेंगे यहाँ पे भाई, नाइन को टू से माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन एक्स, तीन और दो कितने हो गए यहाँ पे, पाँच हो गए, थ्री इंटू फाइव हो गए यहाँ पे अपने पास। आफ्टर that nine x को टू एक्स से ऐड करते हैं तो भाई इलेवन एक्स हो जाता है, और थ्री में से टू को माइनस करते हैं तो three minus two only one, और ये हमारा यहाँ पे आ जाएगा भाई इसका फाइनल आंसर। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को कैसे करेंगे भाई सोल्व, देखो यहाँ पे ए का square minus two A B plus में बी स्क्वायर, ये हमारे पास आइडेंटिटी होती है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारे पास ये आइडेंटिटी है। ठीक है भाई, तो इस आइडेंटिटी को अगर क्लोज करते हैं हम तो किस फॉर्मूले की आइडेंटिटी बनती है, ये ये बनती है अपने पास ए माइनस में बी का होल स्क्वायर। ठीक है भाई, माइनस का साइन एज इट इज और ये आ जाता है सी का स्क्वायर। तो यहाँ पे फिर फॉर्मूला बन गया, ये किसका फॉर्मूला बने भाई यहाँ पे ए माइ, ये पूरे का पूरा हो गया यहाँ पे ए का स्क्वायर, ये हो गया पूरे का पूरा बी का स्क्वायर, तो ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर। तो लगाते हैं यहाँ पे हम अपने पास ए माइनस बी, एक बार इसको माइनस में लिखेंगे, माइनस का साइन एक बार, सी एज इट इज. ठीक है भाई, और इसी को एक बार किसमें लिखेंगे हम, प्लस में लिखेंगे भाई, ए माइनस में बी प्लस में सी, और ये क्वेश्चन कंप्लीट। ठीक है भाई, एक बार मैं आइडेंटिटी लिखवा देता हूँ आपको। ठीक है भाई, जो आइडेंटिटी यूज हो रही है, दो आइडेंटिटी यूज होंगी अपने पास, कौन कौन सी लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। एक तो होती है अपने पास ए माइनस में बी का होल स्क्वायर, वो होता हमारे किस इक्वल ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर माइनस में टू ए बी। ठीक है, और एक होता है अपने पास ए प्लस में बी का होल स्क्वायर। ठीक है भाई, वो किसके इक्वल होता है, ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर प्लस में टू ए बी। ठीक है भाई, तो ये दो आइडेंटिटी है जो हम यूज़ करेंगे अगले आने वाले क्वेश्चनों में, ये हमारी आइडेंटिटी है, और यहाँ तक अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका था भाई। ठीक है, अब नेक्स्ट पे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन में भी देखो कौन सी आइडेंटिटी यूज़ करनी पड़ेगी। एक्स स्क्वायर हम यहाँ पर एज इट इज लेंगे भाई। ठीक है, एक्स स्क्वायर हमने यहाँ पे एज इट इज ले लिया, माइनस माइनस माइनस, सभी में माइनस है तो मैंने माइनस कॉमन ले लिया, अंदर सभी के सभी प्लस हो जाएंगे भाई, ए का स्क्वायर प्लस में टू ए और प्लस में वन। ठीक है भाई, उसके बाद अब देखो वापस ए का स्क्वायर और ये वन का स्क्वायर लगा लो, आप लिख सकते हैं आप इसको वन का स्क्वायर। तो देखो यहाँ पे क्या बन गया अपने पास, यहाँ पे ये बन जाएगा भाई आइडेंटिटी। क्या देखो, ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B, तो ये होती है ए प्लस बी के होल स्क्वायर की। यहाँ पर हमारे पास ए क्या है, ए ही है, बी क्या है, वन है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे भाई क्या, एक्स माइन एक्स का स्क्वायर माइनस में ये हो जाएगी पूरी आइडेंटिटी किसकी, ए प्लस में वन के होल स्क्वायर की। अब फिर राइट फॉर्मूला बन गया अपने पास, ये हमारे पास ए और ये हमारे पास पूरा बी, तो हम लगा देंगे यहाँ पे आइडेंटिटी ए का स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर, यानी कि एक बार इसको माइनस में और एक बार प्लस में, जब माइनस में लिखेंगे तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा ए प्लस वन ऐसे, अगले वाला प्लस में लिखेंगे तो एज इट इज आ जाएगा एक्स प्लस में ए प्लस में वन, ठीक है भाई। अब इसको थोड़ा सोल्व कर लेते हैं, x as it is, minus को ए से करते हैं माइनस ए, माइनस को वन से करते हैं माइनस वन, ठीक है भाई, और ये आ जाएगा एक्स प्लस में ए प्लस में वन, और यहाँ पर अपना जो क्वेश्चन है कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 में देखो भाई क्या करना हमने यहाँ पे 19 में दिया हमें एक्स का स्क्वायर माइनस एम का square plus six M N minus में नाइन एन स्क्वायर। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर x square as it is लिख दो भाई, लिख दिया, माइनस सभी में से कॉमन ले लो, तो माइनस कॉमन ले तो अंदर अपने पास क्या बच जाएगा भाई, एम स्क्वायर प्लस की जगह पे आ जाएगा माइनस का सिक्स एम एन, और यहाँ पर माइनस की जगह पे आ जाएगा प्लस का नाइन एन का स्क्वायर, ठीक है भाई। उसके बाद अब यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, नाइन है ना, तो मैं यहाँ पे नाइन की जगह पे लिख सकता हूँ, यहाँ पर मैं नाइन को इरेज करके नाइन की जगह पे लिख सकता हूँ थ्री एन का होल स्क्वायर ऐसे, ठीक है भाई। तो ये हमारा हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे तो एज इट इज आ जाएगा एक्स का स्क्वायर माइनस, यहाँ पे देखो ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B, तो ये बना है हमारे पास माइनस टू ए बी वाला, तो यानी कि फॉर्मूला लग जाएगा यहाँ पे कौन सा अपने पास, एम माइनस में थ्री एन का होल स्क्वायर। ये वाली आइडेंटिटी, इसको मैंने पूरा क्लोज कर दिया भाई। पिछले क्वेश्चन में जो हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी ना, दो आइडेंटिटी, उसमें से माइनस वाली आइडेंटिटी का फॉर्मूला लगा। हमें पता कैसे चलता है कि ये आइडेंटिटी माइनस की है प्लस की? अगर हमारा ये बीच वाला जिसमें एम और एन दोनों के मिले होते हैं, अगर ये माइनस आता तो माइनस की आइडेंटिटी, अगर यहाँ पे प्लस हो तो प्लस की आइडेंटिटी। अभी माइनस है तो माइनस लगाएंगे यहाँ पे, तो ए का स्क्वायर माइनस में ये पूरा हो गया बी का स्क्वायर, तो आइडेंटिटी कौन सी लग जाएगी अब, ए माइनस बी और ए प्लस बी। तो यहाँ पे लगाएंगे हम एक बार ए माइनस में, माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करता हूँ भाई माइनस का एम, माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई करूँगा प्लस का थ्री एन, ठीक है भाई। अब लिखता हूँ प्लस में x as it is plus में m minus three n, m minus में थ्री एन, और ये हो गया अपने पास यहाँ पे कंप्लीट। नेक्स्ट देखो भाई, ए की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर, ठीक है। तो कैसे करेंगे, ए रेस टू पावर फोर है ना, तो हम यहाँ पे करते हैं ए रेस टू पावर टू की पावर टू, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ भाई, माइनस में बी की भी power two raise to power two. Exponent and power में सीखा था हमने, अगर पावर फोर है तो उसको डिवाइड करके ऐसे भी लिख सकते हैं, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर। तो यहाँ पे अपने पास बन जाती है भाई आइडेंटिटी, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। अब ए क्या है यहाँ पे अपने पास ये है, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा, ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, और ये बन जाएगी एक बार प्लस में ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर। उसके बाद भी थोड़ा सा आगे हो सकता है क्वेश्चन, क्यों, क्योंकि यहाँ पे फिर आइडेंटिटी बन गई ए स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, जब भी माइनस का साइन आता है ना तो आइडेंटिटी बन जाती है। तो अब यहाँ पे फिर वापस लिखेंगे यहाँ पर क्या, ए माइनस में बी लिख देंगे एक बार तो यहाँ पर, और एक बार लिख देंगे यहाँ पे ए प्लस में बी। उसके बाद एज इट इज नेक्स्ट को, अब प्लस है प्लस में कोई आइडेंटिटी नहीं होती तो उसको एज इट इज लिखना पड़ेगा ए स्क्वायर प्लस में बी स्क्वायर, और हमारा यहाँ पे क्वेश्चन ये कंप्लीट हो जाएगा भाई।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में देखो भी क्या करेंगे, सिक्सटीन को मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे फोर का स्क्वायर और ए को लिख सकता हूँ मैं ए के स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक है भाई, ऐसे माइनस में। एटी वन किसका स्क्वायर होता है भाई, नाइन का, तो मैं यहाँ लिखूंगा नाइन का स्क्वायर। बी की पावर फोर को फिर कन्वर्ट कर सकता हूँ बी की स्क्वायर का ऐसे स्क्वायर। अगर हम इसको ओपन करते हैं ना वही बन जाता है, देखो नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, बी की पावर टू और टू फोर, तो वही बनेगा, हमने बस इसको कन्वर्ट किया इसको इसमें, तो फिर आइडेंटिटी बन गई यहाँ पे, क्या बनी अभी, ए के स्क्वायर का स्क्वायर माइनस में बी स्क्वायर, यानी कि पूरा ए मान लो और ये पूरा बी मान लो, तो आइडेंटिटी बन गई A square minus B square. एक बार माइनस में और एक बार प्लस में लिख देंगे इनको, देखो भाई फोर ए स्क्वायर माइनस में नाइन बी स्क्वायर, ठीक है, इसको एज इट इज एक बार माइनस में और एक बार इनको फोर ए स्क्वायर प्लस में फोर नाइन बी स्क्वायर हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब देखो four A square minus nine B square, four को क्या लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, इसको यहीं पे कर देते हैं हम, आ, अगले पे कर लेते हैं, चलो फोर को टू लिख सकता हूँ मैं, तो टू ए का स्क्वायर माइनस में नाइन को लिख सकता हूँ मैं थ्री बी का स्क्वायर, ठीक है भाई। अब ये हमारा एज it is ही चल रहा है भाई, ठीक है, फोर ए स्क्वायर प्लस में नाइन बी स्क्वायर। आगे देखो वही आइडेंटिटी बन गई, ये बन गया ए का स्क्वायर माइनस ये बन गया बी का स्क्वायर, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे इसको एक बार माइनस में एक बार इसको प्लस में, तो यहाँ हो जाएगा अपने पास टू ए माइनस में थ्री बी, एक बार माइनस में और एक बार टू ए प्लस में थ्री बी, ठीक है भाई। अब इसको देखो फोर ए स्क्वायर प्लस में नाइन बी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है भाई। अब नेक्स्ट देख लो, नेक्स्ट में से थ्री का तो हमारा हमें पता है स्क्वायर नहीं होता, थ्री किसी का ना ही सेवेंटी फाइव किसी का स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे भाई, देखो दोनों में से थ्री कॉमन ले लेते हैं, चलो ठीक है। अगर मैं थ्री कॉमन ले लेता हूँ तो थ्री से इसको डिवाइड, रफली में थ्री को इससे डिवाइड, थ्री से थ्री कट गया वन बचेगा, माइनस का साइन, थ्री को इससे काटते हैं भाई ट्वेंटी फाइव बचेगा, अंदर जेड का स्क्वायर, तो देखो थ्री एज इट इज आ गया, वन का स्क्वायर लिखे या ना लिखे की बात है, वन का स्क्वायर माइनस ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर होता है भाई, फाइव का, और जेड, इन दोनों का स्क्वायर हो गया। अब देखो क्या बन गई, थ्री तो एज इट इज बाहर ही रहेगा, ये बन गया एक बार ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, यानी कि इनको एक बार वन माइनस में फाइव जेड हो गया एक बार तो, और एक बार हो जाएगा वन प्लस में फाइव जेड, ठीक है भाई। और ये क्वेश्चन यहाँ पे हमारा हो जाएगा कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हम करते हैं भाई। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखो कैसे सोल्व करेंगे। Forty eight A square B square minus में थ्री, सबसे पहले थ्री हमारे पास कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता, दैट्स वाई हम यहाँ से कॉमन ले लेते हैं थ्री को। एक तो थ्री कॉमन ले लेंगे भाई, ऊपर से क्या बचा अपने पास, फोर्टी एट को थ्री से डिवाइड करना और यहाँ पे भी रफली थ्री से डिवाइड, थ्री से करते तो कितना आता है यहाँ पे थ्री वन जा थ्री बच गया, वन थ्री सिक्स एटीन, सिक्सटीन आ गया ना अंदर, तो सिक्सटीन लिख लेंगे और यहाँ पे ए स्क्वायर और B square as it is लिख लेंगे, ठीक है भाई, ए स्क्वायर और B square as it is minus में थ्री से थ्री कट गया तो वन ही बचा ना, तो यहाँ पे वन एज इट इज. उसके बाद थ्री को एज इट इज, सिक्सटीन को लिख सकता हूँ मैं फोर ए बी का पूरे का स्क्वायर माइनस में वन का स्क्वायर, ठीक है भाई। तो यहाँ पे आइडेंटिटी बन गई अपने पास ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो फिर वापस एक बार इनको फोर ए बी माइनस में लिख देंगे और एक बार four A B plus one कर देंगे। कहने का मतलब क्या कि यहाँ पे एक बार इनको माइनस एक बार प्लस, हर एक क्वेश्चन में ही कर रहे हैं हम, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पर है एक्स क्यूब और यहाँ पर है एक्स, दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है अपना, एक्स कॉमन आ रहा है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा भाई एक्स कॉमन, अंदर क्या बचेगा, फोर बच गया, एक्स स्क्वायर बच जाता है और माइनस में बच जाता है एटी वन, ठीक है भाई। एक्स एज इट इज, उसके बाद फोर किसका स्क्वायर है अभी यहाँ पे अपने पास टू एक्स का स्क्वायर हो जाएगा और माइनस में एट्टी वन, नाइन का होता है, ठीक है भाई, नाइन का स्क्वायर। अब देखो एक्स एज इट इज, एक बार इनको प्लस में एक बार माइनस में, यानी कि टू एक्स माइनस में नाइन, एक बार माइनस हो गया और एक बार टू एक्स प्लस में वन, सॉरी नाइन। तो ये हो गया अपने पास भाई क्वेश्चन कंप्लीट। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन में क्या करना हमने यहाँ पे देखो नाइन को हम लिख सकते हैं यहाँ पर थ्री का स्क्वायर, ठीक है भाई। यहाँ पे है बी, ठीक है, यहाँ पर भी बी है बट यहाँ पे बी का स्क्वायर नहीं है, तो सबसे पहले क्या करते हैं बी को कॉमन ले लेते हैं भाई, ठीक है। तो बी ही कॉमन ले लेते हैं पहले, तो बी कॉमन ले लेंगे यहाँ से, अंदर क्या बच जाएगा अपने पास नाइन बी स्क्वायर बच जाएगा भाई, माइनस में वन फोर्टी फोर ओनली। क्या करना है बी से रफली डिवाइड करके देख लेना, बी से भी कट जाएगा तो यहाँ पे रह जाएगा वन फोर्टी फोर, बी से बी ये कट जाएगा यहाँ पे तो रहेगा बी का स्क्वायर, ठीक है भाई। तो बी एज इट इज यहाँ पर नाइन को लिख सकता हूँ मैं थ्री बी का होल स्क्वायर, माइनस में वन फोर्टी फोर को लिख सकता हूँ ट्वेल्व का स्क्वायर, ठीक है भाई। उसके बाद बी एज इट इज ये बन गया हमारे पास क्या, ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, यानी कि एक बार इसको माइनस करेंगे एक बार प्लस, तो थ्री बी माइनस में ट्वेल्व और एक बार थ्री बी प्लस में ट्वेल्व। अब देखो यहाँ पर भी थ्री और ट्वेल्व है, यहाँ पे भी थ्री और ट्वेल्व है, दोनों से हम क्या कर सकते हैं थ्री कॉमन ले सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो कैसे लेंगे, इससे थ्री कॉमन लेंगे तो रह जाएगा थ्री बी अंदर आ जाएगा, थ्री से डिवाइड कर दो इसको तो रह जाएगा यहाँ पे कितना बी माइनस में फोर। अब इसको भी थ्री से डिवाइड कर दो भाई, इसमें से भी थ्री कॉमन ले लेते हैं तो रह गया बी प्लस में तीन से चार आ गया यहाँ पे, तो फोर आ गया, ठीक है। तो थ्री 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 जा नाइन हो गया यहाँ पे, बी एज इट इज और बी माइनस में फोर और बी प्लस में फोर, तो ये हो गया हमारे पास भाई इसका कंप्लीट आंसर, ठीक है। यहाँ पे अपने पास ये नाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, इसमें क्या बोला है, thirty two x square minus में सेवेंटी टू वाई स्क्वायर। तो क्या करें, इसमें से पहले टू कॉमन ले लेते हैं भाई, ठीक है। तो टू कॉमन ले लिया हमने अंदर से, तो हमारे पास क्या बच जाएगा अंदर, थर्टी टू का तो सिक्सटीन हो गया एक्स स्क्वायर माइनस में इसका यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई थर्टी सिक्स वाई स्क्वायर। क्या करना हमने, जो भी कॉमन लिया उससे डिवाइड कर दो भाई, इसको ईजिली हो जाएगा अपने लिए। यहाँ सिक्सटीन आ गया, यहाँ पर थर्टी सिक्स आ गया।
उसके बाद टू एज it is, sixteen को हम लिख सकते हैं फोर एक्स का होल स्क्वायर माइनस में थर्टी सिक्स को लिख सकता हूँ मैं सिक्स वाई का होल स्क्वायर। अब टू एज इट इज यहाँ पर हो जाएगा अपने पास ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, यानी कि एक बार तो हम क्या करेंगे four x minus six y कर देंगे और एक बार कर देंगे फोर एक्स प्लस में सिक्स वाई। ठीक है भाई, यहाँ पर टू दोनों से कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे भी टू दोनों से कॉमन आ जाएगा, तो टू यहाँ से कॉमन लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे रह जाएगा टू एक्स माइनस में थ्री वाई। ठीक है भाई, यहाँ पे टू डिवाइड करके देख लेना, इजी हो जाएगा। टू से टू बचा, टू से सिक्स कटेगा थ्री, तो यहाँ पे थ्री बचा। उसके बाद यहाँ से भी टू कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा टू एक्स प्लस में थ्री वाई। ठीक है भाई, उसके बाद टू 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 टोटल कितना हो गया अपने पास भाई, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो यहाँ आ जाएगा एट, यहाँ पर अपने पास हो जाएगा टू एक्स माइनस में थ्री वाई और यहाँ पे आ जाएगा अपने पास टू एक्स प्लस में थ्री वाई, और ये हमारे यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन को कैसे करेंगे भाई, यहाँ पे सबसे पहले इन दोनों से क्या कॉमन ले सकते हैं हम, यहाँ पर टू कॉमन आ जाएगा भाई। ठीक है, तो टू कॉमन ले लेंगे यहाँ पे। उसके बाद एक वाई यहाँ पर है, एक वाई का क्यूब यहाँ पे, तो वाई कॉमन ले लेंगे। ठीक है भाई, अंदर क्या बच गया अपने पास, टू से डिवाइड कर दो और वाई से डिवाइड कर दो, इसको भी टू से और वाई से, टू से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव बच जाता है अपने पास यहाँ पे भाई, ट्वेंटी फाइव लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ से वाई से वाई को काट देंगे तो अपने पास एक्स स्क्वायर बच गया। ठीक है भाई, माइनस का साइन एज इट इज, टू से काट देंगे इसको सिक्सटीन और वाई से वाई क्यूब कट गया तो वाई स्क्वायर, तो सिक्सटीन वाई की पावर टू हमारे पास अभी बचा हुआ है। तो देखो भाई two y as it is लिख देंगे यहाँ पे। उसके बाद ट्वेंटी फाइव को फाइव एक्स का स्क्वायर और माइनस में इसको लिख सकता हूँ मैं फोर वाई का स्क्वायर। ठीक है भाई, अब फिर वही अपने पास टू वाई तो एज इट इज लिख लेंगे यहाँ पे। ये आइडेंटिटी बन गई ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, तो कैसे लिखेंगे इसको, एक बार माइनस में एक बार प्लस में, तो फाइव एक्स माइनस में फोर वाई, एक बार माइनस में और एक बार इसको ही फाइव एक्स प्लस में फोर वाई, एक बार माइनस में एक बार प्लस में, और ये अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो गया भाई यहाँ पे। <clears throat> नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, ए क्यूब माइनस में फोर ए बी स्क्वायर, तो ए क्यूब यहाँ पर है और ए यहाँ पर है, तो दोनों में से एक तो ए कॉमन आ गया भाई। ठीक है, अंदर अब ए से डिवाइड कर लो, इजी हो जाएगा, ए से ए कट गया, ए से ए क्यूब कटेगा तो ए स्क्वायर बच जाएगा, माइनस में ए से ए कट गया तो फोर बी स्क्वायर बचा यहाँ पे। अब ए एज इट इज लिखेंगे यहाँ पे भाई, ए का स्क्वायर तो ठीक है, माइनस में इसको फोर को लिख सकता हूँ मैं टू बी का स्क्वायर। ठीक है, अब ये हो गया अपने पास ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर, यानी कि आइडेंटिटी फिर एक बार इनको माइनस में एक बार इनको प्लस में, तो ए माइनस में टू बी लिखेंगे एक बार और एक बार लिख देंगे ए प्लस में टू बी।
और ये हमारा यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 29 में देखो भाई क्या करना हमने यहाँ पे, यहाँ पर हमारे पास ए बी सी, यहाँ पर भी ए बी सी है, तो हम सभी से पहले क्या कॉमन ले लेते हैं भाई, ए बी सी कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। अब इसको भी ए बी सी से डिवाइड कर लो रफली और इसको भी ए बी सी से रफली डिवाइड कर लो। ए से कट गया, सी से सी कट गया, बी से बी क्यूब कटेगा तो बी स्क्वायर बच जाएगा, और यहाँ पर ए बी सी से बी कट गया, सी से कटेगा तो सी स्क्वायर, ठीक है भाई। तो A B C as it is रखेंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद बी स्क्वायर माइनस में सी स्क्वायर, यानी कि एक बार लिखेंगे बी माइनस सी और एक बार लिखेंगे बी प्लस सी, और ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट देख लो भाई, यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन में क्या बोला है कि एक्स प्लस वाई तो एज इट इज रखेंगे, ठीक है, और साथ में क्या अपने पास नाइन, नाइन को लिख सकता हूँ मैं थ्री का स्क्वायर, तो three into x plus Y का होल स्क्वायर, ठीक है भाई, माइनस में इसको लिख सकता हूँ मैं फोर का स्क्वायर भाई, ऐसे, ठीक है। उसके बाद x plus y as it is रहेगा अपना, और यहाँ पर ये हो गया एक बार ए का स्क्वायर पूरा और ये हो जाएगा एक बार बी का स्क्वायर पूरा, ठीक है। तो एक बार इसको माइनस में एक बार प्लस में, तो थ्री को एज इट इज और x प्लस में y एक बार माइनस में फोर और एक बार थ्री इंटू में x प्लस में y प्लस में फोर कर देते हैं एक बार, तो ये हो गया भाई यहाँ पे, ठीक है। तो अब देखो x plus y as it is, ठीक है भाई, और यहाँ पे थ्री को x से करते हैं थ्री एक्स, थ्री को y से करेंगे तो थ्री वाई और माइनस में है फोर। उसके बाद यहाँ पे थ्री को x से करेंगे थ्री एक्स, थ्री को y से करेंगे थ्री वाई और माइनस प्लस में फोर है सॉरी। तो ये हो गया भाई यहाँ पे हमारा question complete. Question number thirty one में देखो भाई क्या करना है, वन एज इट इज रखेंगे माइनस में फोर्टी नाइन को लिख सकता हूँ मैं फोर्टी नाइन बाय में पॉइंट हटा लो भाई कितना हो गया हंड्रेड हो गया नीचे, और यह है सी की पावर सिक्स, ठीक है। उसके बाद वन को लिख सकते हैं वन का स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि वन का स्क्वायर वन ही रहेगा भाई। फोर्टी नाइन किसका स्क्वायर होता है भाई सेवन का, अपॉन में हंड्रेड किसका स्क्वायर होता है भाई टेन का, और सी को मैं तोड़ लेता हूँ यहाँ पे कैसे थ्री और उसकी पावर टू में, ऐसे सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड और सी थ्री टू सिक्स हो जाएगा ऐसे, ठीक है भाई। अब यहाँ पर हम करते हैं क्वेश्चन को कैसे, अब वन का स्क्वायर एज इट इज रहेगा, ठीक है भाई, माइनस में सेवन बाय टेन है तो जीरो पॉइंट सेवन हो गया, यहाँ पे क्या हो गया जीरो पॉइंट सेवन, सी की क्यूब और उसकी पावर है टू। तो आइडेंटिटी लग गई भाई वापस अपनी वही ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर। तो क्या करेंगे, एक बार इसको माइनस में लिखेंगे और एक बार इसी को ही हम वन माइनस में जीरो प्लस आ जाएगा अब की बार जीरो पॉइंट सेवन सी की पावर थ्री। ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। नेक्स्ट देखते हैं भाई, यहाँ पर हम क्या करते हैं एक्स के एज इट इज रखेंगे पहले तो, और ये माइनस है सभी में कॉमन लेते हैं, तो अंदर क्या रह जाएगा भाई वाई का स्क्वायर प्लस में एट वाई जेड, और इसको क्या लिख सकता हूँ भाई मैं यहाँ पर सिक्सटीन है तो मैं लिख सकता हूँ प्लस में फोर जेड का होल स्क्वायर ऐसे।
हम्म, तो यहाँ पर हमारे पास फिर आइडेंटिटी बन जाती है, हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी भाई, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस में टू ए बी। तो कैसे करेंगे अब इसको, एक्स का स्क्वायर माइनस में आइडेंटिटी क्लोज होगी भाई यहाँ पे किसकी, वाई प्लस में फोर जेड की आइडेंटिटी क्लोज होगी। तो फिर वो अपने पास वही बन गया ए का स्क्वायर माइनस ये पूरा बी मान लो तो बी का square, A square minus B square हमारा क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे, एक बार इसको माइनस करेंगे और एक बार इसको प्लस करेंगे। माइनस करेंगे तो माइनस को वाई से करूंगा माइनस का वाई, माइनस को प्लस से करूंगा तो माइनस का फोर जेड हो गया। और एक बार जब मैं करूंगा इसको एक्स माइनस पे प्लस रख दिया मैंने और ये as it is Y plus में फोर जेड वाई, ठीक है। और यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कैसे करेंगे अभी यहाँ पे हम देखो, एक्स क्यूब वाई क्यूब यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी एक्स वाई है, तो सबसे पहले यहाँ पे हम एक्स वाई ही कॉमन ले लेते हैं, ठीक है भाई। उसके बाद अब अंदर देखो क्या बचेगा, इसको भी एक्स वाई से डिवाइड और इसको भी एक्स वाई से डिवाइड, एक्स वाई से पूरा एक्स वाई कट गया, यहाँ पर तीन तीन पावर थी ना तो दो दो रह गई भाई, तो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर यानी ये पूरे का पावर टू ही लगा लो ऐसे, ठीक है। माइनस में यहाँ बचा ट्वेंटी फाइव बाय में जेड स्क्वायर, ट्वेंटी फाइव को मैं क्या लिख सकता हूँ, फाइव का स्क्वायर अपॉन में, और ये है जेड तो इसका पूरे का स्क्वायर हो गया ऐसे, ठीक है। तो ये बचा भी अपने पास अंदर, ठीक है। उसके बाद अब क्या करते हैं, ये हो गया हमारे पास ए का स्क्वायर माइनस में हो गया बी का स्क्वायर, तो कैसे लिखेंगे इसको, X Y as it is और अंदर एक बार इसको माइनस में और एक बार इसको प्लस में, तो ये हो जाएगा यहाँ पे ऐसे फाइव बाई जेड, और एक बार इसको प्लस में लिख देते हैं एक्स वाई प्लस में फाइव बाई में जेड, तो ये हमारा इसका भाई फाइनल आंसर। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट पे। अब यहाँ पे जो थ्री टू फोर है, पहले इसके पॉइंट हटा लेते हैं भाई। अगर हम पॉइंट हटाते हैं तो कैसे लिख सकता हूँ मैं इसको, थ्री टू फोर बाय में कितने पॉइंट्स के बाद है भाई, one two three four, four points के बाद है, तो चार जीरो लगा दो यहाँ पे, ये फोर जीरो लगा दिया यहाँ पे, एक्स की फोर एज it is minus में एक दो तीन चार, ये भी फोर जीरोस के बाद है, तो सिक्सटी फोर बाय में नीचे भी एक दो तीन चार, चार जीरो लग गए भाई। उसके बाद बी की power four as it is. उसके बाद अब क्या करेंगे यहाँ पे देखते हैं हम इसका स्क्वायर, थ्री टू फोर किसका स्क्वायर होता है, एटीन का, और ये किसका स्क्वायर होता है भाई, ये होता है हमारे पास हंड्रेड का, ठीक है। और ये लग जाएगा यहाँ पे एक्स की पावर फोर, तो उसको लिख सकता हूँ मैं एक्स की पावर टू का स्क्वायर ऐसे माइनस में, इसको लिख सकता हूँ मैं, ये होता अपने यहाँ से इसका एट का स्क्वायर, तो हम इसको लिख देंगे एट का स्क्वायर बाय में, ये हमारे पास हो जाएगा हंड्रेड का, और इनटू में हो जाएगा बी की पावर टू का, ऐसे कर देंगे तो होल स्क्वायर आ जाएगा। अब पॉइंट हटा लेते हैं भाई, ये जो दो पॉइंट है हंड्रेड को पॉइंट हटाऊंगा मैं तो अपने पास कितना आ जाएगा भाई यहाँ पर, ये यहीं पे पॉइंट लग जाएगा। वैसे सिमिलरली क्या हो जाएगा, यहाँ पे हंड्रेड हटाता हूँ तो मैं यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा भाई फिर क्या नेक्स्ट स्टेप में जीरो पॉइंट में जीरो एट, ठीक है। तो ये बन गया zero point zero eight B का स्क्वायर का होल स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा zero point one eight x square का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर अब अपने पास कौन सी आइडेंटिटी लग जाएगी भाई, ए का स्क्वायर माइनस में बी का स्क्वायर। तो एक बार मैं क्या करूँगा, जीरो पॉइंट में वन एट एक्स स्क्वायर माइनस में zero point zero eight y square, यानी कि बी की वैल्यू तो बी स्क्वायर। एक बार माइनस में लिख दिया, एक बार लिख दूंगा मैं यहाँ पे किसमें, जीरो पॉइंट में जीरो वन एट, यहाँ पे एक ही जीरो आएगा भाई, ठीक है, और एक्स का स्क्वायर माइनस में यहाँ पे क्या लिखेंगे, zero point zero eight B का square, zero point zero eight B का स्क्वायर। यहाँ तक करने के बाद यहाँ पे क्या करेंगे भाई हम, यहाँ पर हम 18 और 8 का, क्योंकि यहाँ पर भी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर है, तो यहाँ पे क्या कॉमन लें, तो यहाँ पे कॉमन ले लेते हैं भाई हम 2। क्या कॉमन ले लेंगे यहाँ पे, अगर मैं 2 कॉमन लेता हूँ तो अंदर हमारे पास क्या बचता है भाई, यहाँ पे, यहाँ पे बच जाएगा अपने पास 0.9, यानी कि 0.9 किसका स्क्वायर होता है भाई, वो होता है 0.9 होता है, 0.3 का स्क्वायर हो जाएगा, किसको हो जाएगा 0.3 का, और x का स्क्वायर एज इट इज आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैं अगर डिवाइड करता हूँ 2 से तो अपने पास हो जाएगा यहाँ पे भी कितना, 0 पॉइंट में 2 से करेंगे तो टू फोर एट, तो यहाँ आ जाएगा 4, लेकिन 4 किसका स्क्वायर होता है 2 का, तो मैं 2 लिख लेता हूँ यहाँ पे और बी आ जाएगा पूरा, तो हो जाएगा बी का स्क्वायर ऐसे, ठीक है। ये करने के बाद यहाँ से दोनों से क्या कॉमन आ रहा है, 2 यहाँ से भी कॉमन आ रहा है, तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, 2 कॉमन ले लेता हूँ और अपने पास अंदर बच जाएगा जीरो पॉइंट में नाइन, जीरो पॉइंट में जीरो नाइन एक्स स्क्वायर और प्लस का साइन जीरो पॉइंट में जीरो फोर बी का स्क्वायर, ठीक है भाई। अब ये तो प्लस में, इसको तो हम करेंगे नहीं आगे सोल्व, ये हमारा माइनस में, दैट्स वाई यहाँ पे आइडेंटिटी यूज हो रही है। तो यहाँ पे हो जाएगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो यहाँ पे टू टू सा कितना हो गया भाई, फोर हो गया। एक बार इसको माइनस में यानी कि zero point three x minus में जीरो पॉइंट में टू बी, एक बार माइनस में लिख दिया, और एक बार जीरो पॉइंट में थ्री एक्स प्लस में जीरो पॉइंट में टू बी, एक बार प्लस में लिख दिया, और एक बार ये लिख देते हैं भाई पूरा जीरो पॉइंट में जीरो नाइन एक्स स्क्वायर प्लस में जीरो पॉइंट में जीरो फोर बी का स्क्वायर, ठीक है भाई। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर। 35 क्वेश्चन देखते हैं भाई कैसे करेंगे। इसका पहला पार्ट 82 स्क्वायर माइनस 18 का स्क्वायर, तो एक बार इसको माइनस करेंगे, एक बार इसको प्लस करेंगे, तो 82 माइनस में 18 और एक बार करेंगे 82 प्लस में 18, माइनस करते हैं तो अपने पास आ जाएगा भाई 64 और इन टू में प्लस करते हैं तो अपने पास आ जाएगा हंड्रेड, तो आंसर आ जाएगा भाई अपने पास सिक्सटी फोर हंड्रेड, ठीक है। ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का सेकंड पार्ट में क्या दिया हुआ है, सेम आइडेंटिटी का यूज़ करना, बस अब की बार डेसिमल्स में आए हैं। तो एक बार फिफ्टीन पॉइंट एट को माइनस करेंगे नाइन पॉइंट टू से, और एक बार क्या करेंगे फिफ्टीन पॉइंट एट को हम प्लस करेंगे नाइन पॉइंट टू से। तो देखते हैं भाई एट में से टू गया भाई सिक्स हो गया अपने पास, फाइव में से यानी कि फिफ्टीन में से नाइन गए तो कितने हो जाएंगे अपने पास यहाँ पर सिक्स हो जाएंगे, तो अपने पास आ जाएगा यहाँ पे सिक्स पॉइंट सिक्स। इसको हमने मल्टीप्लाई करना है भाई किससे, ऐड कर देते हैं इनको यहाँ पे, एट को टू से जोड़ेंगे टेन हो जाएगा, वन कैरी चला गया, नाइन और फाइव फिफ्टीन, नाइन और वन टेन और फाइव फिफ्टीन हो गया और वन कैरी चला गया, टू आ गया यहाँ पे भाई, ठीक है। तो हो जाएगा यहाँ पे कितना ट्वेंटी फाइव। अब उसके बाद ट्वेंटी फाइव को हमने यहाँ पे सिक्स पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे ट्वेंटी फाइव सिक्स होता है अपने पास वन फिफ्टी, तो एक बार क्या कर लेते हैं सिक्स पॉइंट सिक्स का पॉइंट हटाता हूँ तो मैं नीचे आता है टेन इन टू में ट्वेंटी फाइव एज it is लिखना पड़ेगा भाई। उसके बाद यहाँ पे क्या करते हैं मल्टीप्लाई कर लो या काट लो ऐसे, फाइव को फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, टू से इसको काट लो भाई, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, फाइव को थर्टी फाइव थर्टी थ्री से मल्टीप्लाई करना है, क्या करना हमने थर्टी थ्री से फाइव को मल्टीप्लाई करना है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन का फाइव वन कैरी गया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और वन सिक्सटीन, तो आंसर कितना आ जाएगा भाई अपने पास वन सिक्सटी फाइव इसका फाइनल आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव कैसे करेंगे भाई, यहाँ पे हम थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर में दिया हमें जीरो पॉइंट एट का स्क्वायर माइनस जीरो पॉइंट टू का स्क्वायर, एक बार माइनस एक बार प्लस, तो जीरो पॉइंट एट माइनस में जीरो पॉइंट टू और एक बार जीरो पॉइंट एट प्लस में जीरो पॉइंट टू, तो माइनस करते हैं तो अपने पास आ जाएगा अभी जीरो पॉइंट सिक्स और प्लस करते हैं तो आ जाएगा अपने पास वन पॉइंट जीरो यानी कि वन। इनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम ही नंबर रहता है अभी जीरो पॉइंट सिक्स, तो अपना फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फिफ्थ का, थर्टी फाइव का हमारा जो फोर्थ पार्ट है उसमें क्या दिया है, ऐसे सेम टू सेम एक बार स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस में बी का स्क्वायर है, तो इनको एक बार माइनस करेंगे एक बार प्लस करेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा अपने पास सेवन थ्री बाई फोर, एक बार माइनस कर देंगे भैया ऐसे और एक बार इसी कोई seven three by four plus में two one by four, seven four ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी एट और three thirty one, thirty one by four minus में फोर टू ज़ा एट और वन नाइन बाय में फोर, तो कितना हो जाएगा भाई अपने पास ये देखेंगे, और एज it is यहाँ पे सेवन टू सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और थ्री, थर्टी वन अपॉन में फोर और प्लस में नाइन अपॉन में फोर। माइनस करते तो अपने पास कितना आ जाएगा भाई यहाँ पे ट्वेंटी टू आ जाएगा। ट्वेंटी टू अपॉन में फोर और इन टू में ऐड कर देंगे थर्टी वन और नाइन कितना हो गया फोर्टी, फोर्टी अपॉन में फोर। तो डिवाइड करते हैं भाई, फोर से कट जाएगा, यहाँ पे आ गया टेन, टेन के बाद टू से ऊपर कट जाएगा भाई, टू नीचे, टू टू ज़ा फोर और इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, टू से यहाँ कट जाएगा, टू फाइव ज़ा टेन, तो इलेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करते होते पर अपने पास आ जाएगा भाई फिफ्टी फाइव और ये हमारा यहाँ पे होगा फाइनल आंसर। क्वेश्चन नंबर हमारे पास पे थर्टी फाइव का फिफ्थ पार्ट। तो थर्टी फाइव के फिफ्थ पार्ट को कैसे कर सकते हैं, देखो यहाँ पे पहले हम मिक्स्ड फ्रैक्शन को कंप्लीट कर लेते हैं। इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स और फोर सेवेंटी, सेवेंटी अपॉन में इलेवन का स्क्वायर माइनस में इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर और seven fifty one, fifty one by में इलेवन का स्क्वायर। एक बार इनको माइनस करना है, एक बार प्लस करना है, तो कर देते हैं भाई यहाँ पे सेवेंटी अपॉन में इलेवन माइनस में फिफ्टी वन बाय में इलेवन, एक बार माइनस कर दिया और एक बार इनको प्लस कर देते हैं। सेवेंटी अपॉन में इलेवन प्लस में फिफ्टी वन अपॉन में इलेवन। तो इलेवन जब डिनोमिनेटर सेम होता है तो अपने न्यूमरेटर डायरेक्टली कैंसिल हो जाते हैं, तो इलेवन तो नीचे आ जाएगा भाई, तो टेन में से वन गया नाइन और सिक्स में से फाइव गया वन, नाइनटीन आ गया इन टू में वन और फाइव वन टू वन हो गया भाई। यहाँ पे ऐड कर देंगे सेवेंटी और फिफ्टी वन को, वन टू वन अपॉन में इलेवन। अब कर लेते हैं यहाँ पे माइनस भाई, देखते हैं क्या बचता है। इसको यहाँ पे इलेवन से काटता हूँ तो इलेवन आ जाता है, क्योंकि ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन इलेवन का स्क्वायर होता है। इस इलेवन से ये इलेवन कट गया तो बचा क्या भाई अपने पास नाइनटीन, तो हमारा आंसर आ जाएगा नाइनटीन। सिमिलरली क्वेश्चन नेक्स्ट है, यहाँ पर हम क्या करते हैं सेवन पॉइंट थ्री को एक्स मान लेते हैं भाई, क्या मान लेते हैं एक्स मान लेते हैं सेवन पॉइंट थ्री को, और टू पॉइंट सेवन को मान लेते हैं वाई, क्या मान लेते हैं भाई वाई मान लेते हैं टू पॉइंट सेवन को। तो x इंटू एक्स कितना हो गया, ये भी x है ये भी x हो गया फिर तो, तो एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस में ये भी y ये भी y, तो वाई स्क्वायर हो गया, अपॉन में x माइनस में y, इसकी जगह पे x इसकी जगह पे y रख दिया। ऊपर आइडेंटिटी बन गई अपने पास भी, आइडेंटिटी क्या बनी है a square minus b square, यानी कि एक बार हम माइनस करेंगे और एक बार हम प्लस करेंगे। नीचे क्या अपने पास x माइनस वाई, यानी कि x माइनस वाई से x माइनस वाई कट गया, तो बचा क्या अपने पास x प्लस वाई, क्या बचा भाई x प्लस में y। अब वैल्यू रखते हैं x प्लस वाई की, क्या आएगी अपने पास, देखो भाई x की वैल्यू है सेवन पॉइंट थ्री और y की वैल्यू है टू पॉइंट सेवन, तो सेवन पॉइंट थ्री को ऐड कर देंगे टू पॉइंट सेवन से। तो ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा अपने पास, सेवन और थ्री टेन की जीरो, वन कैरी गया, सेवन और टू नाइन और वन टेन, तो टेन पॉइंट जीरो यानी कि टेन आ गया। ये हमारा हो गया यहाँ पे फाइनल आंसर। हाँ भाई, यहाँ पर हमने आज कंप्लीट कर लिए हैं थर्टी फाइव क्वेश्चन तक, जो कि इस फोर्टीन सी का लास्ट क्वेश्चन था ये, और फोर्टीन सी हमारी आज कंप्लीट हो चुकी है। आज हम शुरू करने वाले हैं एक्सरसाइज डी को, ठीक है भाई। तो देखते हैं डी एक्सरसाइज में पहले क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन कंप्लीट करने से पहले भी हमने यहाँ पर दो आइडेंटिटी सीखनी होंगी। पहली आइडेंटिटी है ए प्लस बी का whole square is equal to होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस में two A B. Next identity हमारे पास है A minus B, A minus B का स्क्वायर करते हैं भाई, ए का स्क्वायर प्लस में बी का square minus two A B, ये दो आइडेंटिटी का यूज करेंगे भाई, ठीक है। यहाँ पे तो स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर ये वाली x का स्क्वायर एज इट इज लिखेंगे यहाँ पे, प्लस में 18 को एज इट इज लिखेंगे, 81 को कैसे लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, लिख सकता हूँ इसको 9 का स्क्वायर, ठीक है भाई। अब देखो हमने यहाँ पर चेक करना है कि हमारा जो x की टर्म वाला होता है वो प्लस में है या माइनस में है। अभी हमारा प्लस में है तो हम इसमें प्लस वाली आइडेंटिटी यूज करते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब हमारे पास ए का स्क्वायर और बी का स्क्वायर तो है, देखो यहाँ पे ये हम मान लेते हैं ए है और ये हम मान लेते हैं हमारी बी है, तो प्लस में क्या होना चाहिए टू ए बी। तो लिखो ए का स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर यानी कि नाइन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस में टू इंटू में ए क्या भाई अपने पास एक्स है तो एक्स इंटू में बी कितना भाई अपने पास नाइन है, नाइन, तो नाइन टू ज़ा एटीन एक्स, तो वही बन जाएगा ना। तो ये आइडेंटिटी क्लोज करनी है हमने यहाँ पे, इस फॉर्मूले को देखना कि इसके जैसा है, तो उसके बाद हम क्या कर देंगे इसको ऐसे क्लोज कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आइडेंटिटी क्लोज होगी क्या बनती है, इसको किसके इक्वल है इसके इक्वल, तो हम इसको भी इसके इक्वल रखेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर कर देंगे। ए क्या है यहाँ पे हमारे पास एक्स है, तो लिखेंगे एक्स प्लस में बी क्या अपने पास भाई नाइन का स्क्वायर, यहाँ पे देखो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, सेकंड नंबर पे बी का स्क्वायर यानी कि नाइन है तो बी की वैल्यू नाइन होगी, तो नाइन ए प्लस बी यानी कि एक्स प्लस नाइन, ऊपर स्क्वायर है तो यहाँ पर भी क्या कर देंगे हम स्क्वायर कर देंगे, और स्क्वायर वाला हमारा यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। और इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, ऊपर टू पावर है तो इसको दो बार लिख सकते हैं, कैसे, एक्स प्लस में नाइन और एक्स प्लस में नाइन, तो ये हमारा हो गया यहाँ पे आंसर। उसके बाद करते हैं अभी नेक्स्ट वाला, देखो नेक्स्ट वाले में भी सेम टू सेम करना है, ए का स्क्वायर है एज इट इज लिखो यहाँ पे, माइनस में फोर्टीन ए प्लस में इसको लिख सकता हूँ मैं 49 को सेवन का स्क्वायर, क्या लिख सकता हूँ भाई, सेवन का स्क्वायर होता है 49। अब देखो यहाँ पे अब माइनस आ गया, यहाँ पे क्या आ गया, माइनस आ गया सिंगल। यहाँ पे जब ए हो एक्स हो कुछ भी हो सिंगल हो तो वो हमारा टू भी होता है। तो यहाँ पे देखो टू ए बी वाले में माइनस है तो यानी कि ये माइनस है, तो हमारी ये वाली आइडेंटिटी यूज होगी भाई, ठीक है। यहाँ पे अब हमने ऐसा बनाना है इसको इस साइड, तो ए का स्क्वायर है एज it is plus में सेवन का स्क्वायर है एज it is minus में टू ए क्या अपने पास ए ही है, बी क्या अपने पास भाई सेवन है, तो यहाँ पे सेवन रख लेंगे, ठीक है। ये बी होता तो सेवन, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन ए, तो ये फोर्टीन ए ही बनेगा वापस। तो अभी आइडेंटिटी बन गई ये वाली, ठीक है भाई, सेम टू सेम ये बन चुकी है। अब इसको हमने क्लोज कर देना है इसके अंदर ए माइनस बी के होल स्क्वायर में, पहले ए लिखेंगे माइनस का साइन, फिर बी लिखेंगे। ए इसमें ए अपने पास तो ए लिखेंगे, फिर माइनस का साइन हमारे आइडेंटिटी के अंदर है तो माइनस लिखेंगे, और बी क्या अपने पास भी यहाँ पे बी है अपने पास सेवन, तो फिर लिखेंगे सेवन, तो ए माइनस सेवन का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, फिर उसके बाद स्क्वायर कर देंगे और ये हमारे यहाँ पे आंसर कंप्लीट हो जाता है। लेकिन यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसको टू टाइम्स लिख सकते हैं, इसको दो बार लिख सकते हैं। कैसे, ए माइनस सेवन इंटू में ए माइनस सेवन, तो ये दो बार लिख देंगे इसको यहाँ पर, हमारा यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं अभी कैसे कर सकते हैं। फोर एक्स का square plus twelve x plus nine है हमारे पास, तो फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, तो मैं इसको लिख सकता हूँ भाई यहाँ पे टू एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है भाई, प्लस में ट्वेल्व एक्स को लिखने से पहले मैं नाइन लिख देता हूँ यहाँ पे, नाइन को कैसे लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे, थ्री का स्क्वायर, ठीक है भाई, थ्री का स्क्वायर प्लस में अब ट्वेल्व एक्स है, ये हो गया ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर। और यहाँ पे मैंने बोला था अभी पिछले क्वेश्चन में भी समझाया था कि अगर प्लस ट्वेल्व एक्स, एक्स की सिंगल टर्म के साथ अगर हमारे पास प्लस आ जाता है तो प्लस में हमारे पास प्लस की आइडेंटिटी लगती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ इसको टू ए क्या भाई अपने पास टू एक्स है, टू एक्स और इंटू में थ्री, तो आप एक बार कंफर्म करने के लिए मल्टीप्लाई करके देख लो, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व एक्स आ जाएगा, ठीक है भाई आ जाएगा। तो अपने पास ये आइडेंटिटी बन जाती है अब किसकी, इस वाले टर्म की। तो इसको कैसे क्लोज करते हैं, इसमें ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो मैं क्या करूंगा ए प्लस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लग जाती है यहाँ पे। तो ए अपने पास है टू एक्स, तो मैं लिखूंगा टू एक्स, फिर प्लस का साइन, प्लस का साइन, प्लस में बी है तो बी के अपने पास थ्री है भाई, तो थ्री लिखेंगे यहाँ पे, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। फिर ये यहाँ पे कंप्लीट होता है, बट इसको हम दो बार भी लिख सकते हैं टू टाइम्स में। तो मैं इसको टू एक्स अगर फैक्टर में लिखना है तो टू एक्स प्लस थ्री और as it is two x plus में थ्री, और ये यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोल रहा मैं, nine x square twenty four x plus में सिक्सटीन। अब नाइन को क्या लिख सकता हूँ मैं, थ्री एक्स का स्क्वायर, ठीक है भाई, थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस में सिक्सटीन को क्या लिख सकता हूँ मैं, फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे है माइनस, क्या है माइनस, तो माइनस है तो हम यहाँ पे क्या करेंगे भाई, माइनस वाली आइडेंटिटी लगाएंगे ये वाली टू ए बी, ठीक है। तो यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस का साइन टू इंटू में ए क्या भाई अपने पास थ्री एक्स है, थ्री एक्स इंटू में बी क्या अपने पास भी फोर है। उसके बाद देखो अब ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा अपने पास, अब माइनस की आइडेंटिटी ये हो चुकी है तो इसको क्लोज कर देंगे इसमें, तो हो जाएगा थ्री एक्स ए है माइनस में बी क्या भाई फोर है, तो फोर का स्क्वायर, तो यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो इसको हम दो बार भी लिख सकते हैं, थ्री एक्स माइनस में फोर और थ्री एक्स माइनस में फोर, दो बार इसलिए लिख सकते हैं क्योंकि ऊपर पावर टू है, ठीक है भाई। और यहाँ पे अपना एक क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आ चुके हैं भाई हम। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को कैसे सोल्व करेंगे, देखो सिक्सटीन है, सिक्सटीन को हम लिख सकते हैं फोर का स्क्वायर, तो हो जाएगा यहाँ पे फोर का स्क्वायर प्लस में forty nine x square, forty nine किसका होता है सेवन का, तो मैं इसको लिख दूंगा सेवन एक्स का होल स्क्वायर प्लस में, अब यहाँ पे देखो प्लस का है ये, तो हम यहाँ पर प्लस वाली आइडेंटिटी, ये वाली आइडेंटिटी यूज करेंगे ऊपर वाली, प्लस में टू ए बी, यानी कि टू इंटू में ए क्या अपने पास भाई फोर है, फोर इंटू में बी कितना भाई सेवन एक्स, तो सेवन एक्स, तो टू फोर जा एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स एक्स, तो फिफ्टी सिक्स यानी कि सेम टू सेम अपने पास कंफर्म हो चुका है। अब ये आइडेंटिटी बन चुकी है हमारी ये वाली, इसको क्लोज करके ये लिखना बस, हमने कुछ नहीं करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे हम ए क्या अपने पास फोर, तो फोर प्लस में बी क्या अपने पास भाई सेवन एक्स, तो सेवन एक्स, और ये हो जाएगा इसका कंप्लीट स्क्वायर, स्क्वायर कर दिया। टू टाइम्स भी लिख सकते हैं इसको वैसे, वरना यहाँ तक भी अपना ठीक है ये। फोर प्लस में सेवन एक्स, और एक और बार लिख देंगे इसको फोर प्लस में सेवन एक्स, और ये अपना कंप्लीट हो जाता है क्वेश्चन यहाँ पे। नेक्स्ट देखते हैं भाई नेक्स्ट कैसे करना है। नाइन को कैसे लिख सकते हैं हम यहाँ पे थ्री का स्क्वायर, ठीक है भाई, ये हो जाएगा यहाँ पे थ्री का स्क्वायर। ट्वेंटी फाइव को कैसे लिख सकता हूँ मैं, मैं यहाँ पे फाइव जेड का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, माइनस में टू ए बी यानी कि टू इंटू में ए क्या भाई अपने पास थ्री है, तो ये थ्री है जो हमारा यहाँ पर, इस थ्री को हम यहाँ पे लिख देंगे, और बी के अपने पास भी यहाँ पे फाइव जेड, तो यहाँ पे लिख देंगे हम फाइव जेड, ठीक है भाई। अब हमने लिख दिया यहाँ पे थ्री का स्क्वायर प्लस में फाइव जेड का square minus two into A into B. अब हमारे पास ये आइडेंटिटी बन चुकी है भाई ये वाली, A square plus B square minus two A B की, ठीक है। तो अब इस आइडेंटिटी को क्लोज कर देंगे यहाँ पे, एक बार कंफर्म करना तो उसको मल्टीप्लाई करके देख लो आप, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो थर्टी जेड ही बनता है भाई, ठीक है। अब लिखते हैं इसको, ए के अपने पास थ्री है माइनस ये हमारे पास बी यानी कि फाइव जेड इसका होल स्क्वायर, ये आइडेंटिटी थी और इसको हमने ऐसे क्लोज कर दिया। अब इसको टू टाइम्स लिख सकते हैं यहाँ पे, मैंने बोला आपको पहले भी कि हमने, तो इसको दो बार भी लिख सकते हैं या यहाँ पर भी आपका ठीक हो सकता है आंसर ये।
तो इसको फैक्टराइज कर दिया और हमारा यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आ चुके हैं। अभी क्वेश्चन नंबर सेवन को कैसे करेंगे हम, देखो यहाँ पे नाइन लिखा है, यहाँ पे नाइन किसका स्क्वायर होता है आपको पता ही है, थ्री का होता है। क्यू की पावर फोर है, यानी कि आपको लिख सकना, यहाँ पे लिख सकते हैं क्यू के स्क्वायर का स्क्वायर फोर हो जाएगा। आर की पावर फोर है तो यानी कि आर की पावर स्क्वायर करेंगे और उसका स्क्वायर करें तो फोर हो जाएगा। यानी इन सभी की अगर मैं पावर टू कर दूँ, अब देखो थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन आ जाएगा, टू है और टू, टू टू ज़ा फोर हो जाएगा, टू और टू फोर, ऐसे लिख सकते हैं इसको। माइनस में लिखने से पहले हम ये लिखते हैं पी की पावर फोर को प्लस में पी की पावर एट है तो एट को मैं किस कैसे लिख सकता हूँ, पी की पावर फोर का स्क्वायर लिख सकता हूँ भाई, ठीक है। पी की पावर फोर, फोर टू ज़ा एट ही होता है। अब माइनस का साइन है, यानी कि हमारे पास नेगेटिव आइडेंटिटी, ये वाली ए माइनस बी का स्क्वायर आइडेंटिटी लगे यहाँ पे, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे टू इंटू में ए क्या अपने पास भाई three Q square R square, लिखूंगा यहाँ पे three Q square R square into में पी की पावर फोर, पी की पावर फोर। अब यहाँ पे देखें तो अब इसको मैच करके देखते हैं, थ्री टू जो सिक्स, सिक्स आ जाएगा। क्यू की पावर कितनी है भाई टू, आर की पावर टू, क्यू की पावर टू, आर की पावर टू और पी की पावर फोर है हमारे पास, ठीक है। तो ये सारी पावर ऐसे सेम टू सेम आ गई, तो हमारा ये ठीक है भाई। अब इसको क्लोज करना है, ऐसे आइडेंटिटी है, ऐसे बनाना है इसको, तो कैसे लिखेंगे, ए का स्क्वायर यानी कि ए के अपने पास ये है तो ए लिखेंगे three Q square R square फिर माइनस का साइन, ठीक है भाई, माइनस बी के अपने पास पी की पावर फोर का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, और इसको टू टाइम्स भी लिख सकते हैं भाई, आप इसको दो बार लिख लेना, ठीक है। कैसे लिखेंगे, three Q square R square minus P की पावर फोर और three Q square R square minus में पी की पावर फोर, और ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पे कंप्लीट। वैसे यहाँ तक भी ठीक है भाई, क्वेश्चन यहाँ तक भी कर सकते हैं हम, इसको फैक्टर में लिखने के लिए दो टाइम्स लिख, टू टाइम्स लिख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास question number eight. Question number eight में क्या बोला, देखो नाइन को लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे थ्री का स्क्वायर पी बाय में क्यू होल स्क्वायर हो गया भाई यहाँ पे, ठीक है, प्लस में। अब ये हमारे पास लिखने से पहले हम इसको सिक्सटीन को लिख सकते हैं यहाँ पे फोर आर का स्क्वायर यानी कि आर अपॉन में एम का होल स्क्वायर, ठीक है भाई, प्लस में टू ए के अपने पास थ्री पी बाई क्यू, क्या लिखेंगे यहाँ पे थ्री पी बाई में Q into four R by M, क्या लिख देंगे यहाँ पे फोर आर बाय में एम, ठीक है भाई, ऐसे लिख देंगे। देख लो इसको सोल्व करके, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर हो जाएगा पी आर और नीचे क्यू एम, पी आर और नीचे क्यू एम, तो सेम सेम बनता है। तो हमारे पास ये आइडेंटिटी क्लोज होकर किसकी बनी है भाई यहाँ पे प्लस वाले की, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी। तो यहाँ पे लिख देते हैं भाई, यहाँ पे हम ए के अपने पास थ्री पी बाय में क्यू प्लस में बी क्या भाई अपने पास? फोर आर बाय में एम, तो इसको क्लोज कर देंगे, इस पर आ जाएगा स्क्वायर, और इसको टू टाइम्स लिख सकते हैं भाई, लिख दो नीचे थ्री पी बाय में क्यू प्लस में फोर आर बाय में एम वन टाइम, और एक और बार लिख दो इसको ऐसे ही थ्री पी बाय में क्यू प्लस में फोर आर बाय में एम, और ये हो गया हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो गई। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आ चुके हैं भाई हम। क्वेश्चन नंबर नाइन को कैसे करते हैं देखो, यहाँ पे वन अपॉन फोर लिखा तो मैं इसको लिख सकता हूँ भाई वन अपॉन टू का स्क्वायर, साथ में जेड की पावर सिक्स है तो जेड की पावर थ्री को अगर मैं कर दूं तो उसका होल स्क्वायर हो जाता है भाई। वन का स्क्वायर तो वन ही रहेगा, ऊपर वन है, टू का स्क्वायर करेंगे नीचे फोर आ जाएगा, और थ्री टू जा सिक्स, ठीक है भाई। प्लस में नाइन को लिख सकता हूँ मैं थ्री और ए इसका होल स्क्वायर, ठीक है भाई, माइनस में थ्री ए जेड की पावर थ्री, यानी कि यहाँ पर हम आइडेंटिटी लगाएंगे माइनस की टू ए क्या भाई अपने पास one upon two z cube, one upon two z cube और इन टू में ये है अपने पास थ्री ए, थ्री ए। देखो टू से टू कट जाएगा तो अपने पास क्या बचेगा, थ्री ए जेड क्यूब ही बचेगा, जो लिखा है थ्री ए जेड क्यूब, यानी कि आइडेंटिटी अपने पास सेम बनी है भाई। इसको क्लोज कर देते हैं, माइनस वाली है तो इसको क्लोज कर देंगे यहाँ पे, तो अपने पास क्या बन जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा अपने पास ए, ए क्या अपने पास यहाँ पर one upon two z cube plus में के, अब माइनस का साइन है यहाँ पे, माइनस लगेगा यहाँ पे भाई, और बी क्या अपने पास भाई थ्री ए, थ्री ए का होल स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है भाई। स्क्वायर है तो इसको टू टाइम भी लिख सकते हैं या यहाँ तक भी ठीक है अपने पास से। तो वन अपॉन टू जेड की पावर थ्री माइनस में थ्री ए, एक बार लिख दिया, एक बार इसको और ऐसे लिख दो वन अपॉन टू जेड की पावर थ्री और माइनस में थ्री ए, और यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो जाता है यहाँ से टेन, ठीक है भाई। देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। यहाँ पे दिया मैं nine upon four, nine upon four को मैं कैसे लिख सकता हूँ भाई, थ्री अपॉन में टू, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, फोर का होता है, फोर किसका स्क्वायर होता है टू का, और साथ में ए, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं भाई, ठीक है हम प्लस में। अब फोर्टी नाइन अपॉन नाइन है, फोर्टी नाइन को लिख सकता हूँ मैं सेवन अपॉन में नाइन किसका होता है भाई थ्री का, और साथ में पी है तो पी लिख देंगे, ये किसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है भाई। अब यहाँ पे माइनस है तो हमने बात की थी यहाँ पे भाई जब माइनस वाला होता है तो आइडेंटिटी माइनस की बनती है, माइनस में टू ए, ए क्या भाई अपना थ्री अपॉन टू ए, Three upon two A into में seven upon three P, seven upon three P, ठीक है भाई। अब देखो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री से थ्री कैंसिल आउट, तो ए सेवन ए पी बच जाता अपने पास। क्या बच जाता भाई, सेवन ए पी। वैसे यहाँ पे काटने नहीं है ये, बस मैं तुम्हें दिखा रहा था कि इसको अगर हम काट देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेवन ए पी ही बचता है। क्या बचता है भाई, सेवन ए पी ही बचेगा। तो यहाँ पर सेवन ए पी ही बचता है। तो हमारे पास इसको आइडेंटिटी को क्लोज कर देंगे, क्लोज कर देंगे तो अपने पास कौन सी आइडेंटिटी आ जाएगी यहाँ पे, माइनस की, ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी हम यूज कर लेंगे जो हमने कल की थी। तो यहाँ पर हो जाएगा अपने पास थ्री अपॉन में टू ए माइनस में बी क्या भाई अपने पास सेवन अपॉन में थ्री पी का स्क्वायर, ठीक है भाई। यहाँ पे अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। इसको हम टू टाइम्स भी लिख सकते हैं अगर चाहें तो। Three upon two A minus में सेवन अपॉन थ्री पी और साथ में आ जाएगा यहाँ पे three upon two A minus में सेवन अपॉन थ्री पी, ठीक है भाई। यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई अपना कौन सा, इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन को हम यहाँ पर कैसे करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो इलेवन है हमारा भाई, यहाँ से एक नया टॉपिक स्टार्ट होता है क्वेश्चन नंबर इलेवन में। अभी तक हमने क्वेश्चन नंबर जो टेन किया था, इसके अंदर हमने क्या किया था भाई, क्वेश्चन नंबर टेन में हमने सिर्फ आइडेंटिटी का यूज किया था, ए माइनस बी का whole square, A plus B का होल स्क्वायर। लेकिन जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है इसमें हमारे पास एक न्यू मेथड लगेगा जिसका नाम है एम टी एस मेथड, जिसको हम बोलते हैं मिडल टर्म स्प्लिटिंग। यानी कि जो मिडल में टर्म होती है उसको स्प्लिट करते हैं। हम क्या करते हैं भाई, मिडल में जो टर्म होती है उसको स्प्लिट करते हैं। इसको कैसे सोल्व करेंगे, देखो टी स्क्वायर होता है जो, ठीक है, स्क्वायर के साथ जो भी यहाँ पे कोफिशिएंट लगा, अभी तो कुछ नहीं है यानी कि वन लगा है, ठीक है। और जो लास्ट का कोफिशिएंट है जिसके साथ कोई भी टी या कोई भी अल्फाबेट ना लगो, ए बी सी डी या कुछ भी हो, एक्स वाई जेड कोई भी ना लगो, एक तो ये और ये स्टार्टिंग का, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दें। 85 को मैं वन से मल्टीप्लाई करूंगा, 85 को मैं यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दूंगा भाई वन से, तो अपने पास आएगा मल्टीप्लाई करके 85, ठीक है। उसके बाद ये लिखा है यहाँ पे 22, 22 के सामने क्या है, प्लस का साइन, तो प्लस 22। तो आपने क्या करना है, जो भी इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, वन को और 85 को मल्टीप्लाई करके जो भी आएगा ना यहाँ पे, उसको आपने क्या करना है, फैक्टराइज कर लेना है ऐसे। 85 को फैक्टराइज करेंगे यहाँ पे तो अपने पास क्या आएगा भाई, फाइव से करते हैं, फाइव वन जा फाइव, बच गए थ्री, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, सेवनटीन। तो देखो क्या है, सेवनटीन और फाइव आता है। अगर सेवनटीन को मैं फाइव में ऐड करता हूँ, सेवनटीन और फाइव कितने होते हैं, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू होगा। और अगर मैं सेवनटीन को फाइव से मल्टीप्लाई करूँ तो एट्टी फाइव होगा। तो आपने यही चेक करना है, ऐसे दो फैक्टर बनाने हैं भाई, जिन दो फैक्टरों को बनाने से अगर उनको मल्टीप्लाई करें तो अपना 85 आना चाहिए जो भी मल्टीप्लिकेशन करके आया है, और उनको ऐड करें या माइनस करें। अब तो ऐड करने से आ रहा है, माइनस करने से भी कुछ होता तो हम देख लेते हैं, बट यहाँ पे ऐड करेंगे 17 और 5 को तो 22 आएगा। तो हमारे दो फैक्टर हो गए, एक 5 हो गया और एक 17 हो गया, ठीक है भाई। अब इन दोनों फैक्टरों को यहाँ पे मिडल टर्म, जो टर्म होती है मिडल वाली, इसको स्प्लिट करेंगे यहाँ से। 22 को मैं लिख सकता हूँ 17 प्लस फाइव, तो देखो कैसे करेंगे आगे, टी स्क्वायर प्लस में ट्वेंटी टू है ना, ट्वेंटी टू को मैंने बोला भी ऐसे करेंगे, तो यहाँ पे लिखूंगा मैं सेवनटीन साथ में टी प्लस में फाइव टी प्लस में एट्टी फाइव। ध्यान से देखो भाई, ट्वेंटी टू को मिडिल टर्म को मैंने स्प्लिट कर दिया कैसे, सेवनटीन टी और प्लस में फाइव टी में, ठीक है। ऐड करेंगे तो वापस वही बनता है ना, सेवनटीन प्लस फाइव ट्वेंटी टू। तो ऐसे करना है भाई इसको। अब फिर कॉमन लेना शुरू करते हैं, पहले दो से कॉमन लेंगे और फिर लास्ट के दो से कॉमन ले लेंगे। आगे तो सिंपल ही है ये। तो टी और टी दोनों में टी कॉमन है भाई, तो टी कॉमन ले लेंगे हम। अंदर क्या बचेगा, आप इसको भी रफली टी से डिवाइड, इसको भी रफली टी से डिवाइड कर लो। टी से टी कट गया तो एक ही टी बचा है, प्लस का साइन, टी से टी कट गया तो सेवनटीन बचेगा। उसके बाद भाई प्लस में इन दोनों से क्या कॉमन आ रहा है, फाइव कॉमन आएगा भाई, क्या आएगा, फाइव कॉमन। अंदर क्या बचेगा देख लो, फाइव से डिवाइड कर लो रफली इसको, फाइव से फाइव कट गया तो टी बचेगा यहाँ पे, प्लस में फाइव से से काटेंगे तो सेवनटीन। हाँ भाई, जब भी इस टाइप्स के क्वेश्चन आते हैं मिडिल टर्म स्प्लिटिंग वाले, तो हमने यहाँ पर क्या करना है, हमारे पास एक वेरिफिकेशन होती है कि हाँ अगर दोनों ब्रैकेट के अंदर सेम वैल्यू आ रही है, क्या आ रही है, मैंने बोला है अगर ब्रैकेट के अंदर सेम वैल्यू आ रही है तो it means हमारा क्वेश्चन सही जा रहा है। अगर यहाँ पर टी प्लस सेवनटीन और यहाँ पे कुछ अलग वैल्यू होती तो हमारा क्वेश्चन गलत होता। तो यहाँ पर तक आप जब कर लोगे तो आपने चेक करना है कि ब्रैकेट में दोनों वैल्यू सेम आनी चाहिए। तो दोनों ब्रैकेट की वैल्यू को हम बाहर ले लेते हैं, यहाँ पे टी प्लस में सेवनटीन हमने बाहर ले लिया यहाँ से, ठीक है भाई। इंटू में बचेगा अपने पास कितना, टी और फाइव, टी प्लस में फाइव, या फिर आप देख सकते हो टी प्लस सेवनटीन जो भी आपने कॉमन लिया है टी प्लस सेवनटीन, उससे आप क्या कर लो, रफली डिवाइड कर लो, ऐसे रफली करके देख लो। ये इससे कट गया तो बचा टी, तो टी लिख दिया हमने यहाँ पे, फिर प्लस का साइन, टी प्लस सेवनटीन से ये कट गया तो बचा क्या फाइव, तो फाइव लिख दिया। तो ये हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर होगा भाई, क्या होगा यहाँ पे हमारा ये फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ चुके हैं भाई, देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को कैसे करना है। हमने स्टार्ट कर रखा है मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड, ठीक है। तो मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड के नेक्स्ट क्वेश्चन अभी देखते हैं इसको कैसे करेंगे। मैंने क्या बोला था, जो एक्स के स्क्वायर के सामने होता है वन है अब की बार, तो वन देखो यहाँ पे ट्वेंटी फोर जो लास्ट को होता है विदाउट अल्फाबेटिक, यानी कि एक्स वाई जेड कोई भी ना, साथ में ना हो, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। वन को ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई कर लो भाई, ट्वेंटी फोर इंटू में वन करते हैं तो अपने पास कितना आता है भाई, ट्वेंटी फोर ही आएगा। तो आपने ऐसा नंबर सोचना है जिसको मल्टीप्लाई करे तो ट्वेंटी फोर आए और प्लस माइनस करे। ध्यान से देखना भी, अब की बार साइन है, जो साइन है माइनस का है, अब की बार साइन है माइनस का, तो माइनस टेन है अब की बार, ठीक है। ध्यान देना इसके ऊपर, माइनस में आता तो क्या प्रॉब्लम होती है, कैसे करना पड़ता है। तो अब क्या किया था हमने, ट्वेंटी फोर जो भी मल्टीप्लाई वाला था उसको फैक्टराइज करते हैं। चलो फैक्टराइज कर लेते हैं ट्वेंटी फोर को। ट्वेंटी फोर को करते हैं तो भाई टू से करते हैं पहले ट्वेल्व आ जाएगा, फिर टू से करते हैं सिक्स आ जाएगा, फिर टू से करते हैं थ्री आ जाएगा, थ्री।
तो देखो अब सिंपल है, थ्री को टू से किया मैंने, कितना आ गया भाई, सिक्स आ गया। टू से टू को करूंगा फोर आ गया, तो फोर और सिक्स दो ऐसे फैक्टर बन गए। अगर मैं फोर और सिक्स को ऐड करता हूँ तो फोर और सिक्स हो जाते हैं टेन, ठीक है, और फोर को सिक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ट्वेंटी फोर, यानी कि हमारे दो फैक्टर हो गए। या अगर आपको ऐसा नहीं करना है, छोटा टेबल है तो छोटे टेबल को तो आप इजीली भी कर सकते हो। बस ये माइंड में ये देखो कि ट्वेंटी फोर किसके टेबल पे आता है, जैसे फोर के टेबल पे आता है, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो फोर और सिक्स ऐसे पता चल जाएगा। ये भी निकालने की जरूरत नहीं आपको, ये हम यूज़ कर सकते हैं बड़े वाले। यहाँ पे अगर आ गया टू टू हंड्रेड कुछ, two hundred thirty five, two hundred sixty five, three hundred, five hundred, ऐसे बड़े वैल्यूज़ के लिए हम इसको ऐसे कर सकते हैं, वरना छोटे के लिए आप करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है भाई। तो हमारे फैक्टर क्या निकले हैं, फोर और सिक्स, तो हमने यहाँ पे फोर और सिक्स को स्प्लिट करना है यहाँ पे टेन की जगह पे। अब देखो एक्स के एज it is लिखेंगे यहाँ पे भाई, एक्स के एज it is लिख दिया मैंने। अब माइनस का टेन होना चाहिए, माइनस भी आना चाहिए और टेन होना चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, माइनस में ले लूंगा दोनों के दोनों, माइनस का ही सिक्स एक्स और माइनस का ही फोर एक्स। क्यों किया मैंने ये, क्योंकि माइनस और माइनस साइन तो सेम ही रहेगा लेकिन जुड़ जाएंगे, सिक्स और फोर कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे माइनस टेन हो जाएगा, प्लस में वही ट्वेंटी फोर। अब आगे देखो कैसे करना है इसको, पहले इन फर्स्ट टू से कॉमन लेंगे और फिर लास्ट में इन दो से कॉमन लेंगे। पहले यहाँ से कॉमन लेंगे तो एक्स स्क्वायर और एक्स सिक्स एक्स में से क्या कॉमन आ जाएगा भाई, एक्स कॉमन आ गया, ठीक है। तो अंदर क्या बच जाएगा यहाँ पे, एक्स माइनस में सिक्स बच जाएगा। फिर माइनस का साइन कॉमन ले लिया और साथ में फोर कॉमन ले लिया, तो एक्स तो as it is, minus plus क्या होता है भाई, माइनस ही होता है, और फोर को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, फोर सिक्स है ट्वेंटी फोर। आपने क्या करना है, फोर से यहाँ पे डिवाइड करो, रफली करके देख लेना ऐसे, फोर से फोर कट जाएगा तो आ जाएगा एक्स, फोर से इसको काट देंगे तो सिक्स आ जाएगा। ये हो गया भाई, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कैसे करना है, मैंने बोला था आपको वेरीफाई करना तो देख लेना कि दोनों के दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है। तो दोनों इक्वल है तो अपना ठीक है। अब दोनों में से एक्स माइनस सिक्स को कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे क्या कर लेंगे, एक्स माइनस सिक्स को कॉमन ले लेंगे, तो अपने पास आ जाएगा यहाँ पे एक्स माइनस फोर, कितना आ जाएगा, एक्स माइनस में फोर, और ये अपना क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा भाई, ठीक है। As it is next question करते हैं भाई। देखो यहाँ पे सेम क्वेश्चन है, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग का ही है। कैसे करेंगे, यहाँ पे हमारे पास वन है, यहाँ पे फोर्टी है, तो फोर्टी को वन से मल्टीप्लाई कर लो, तो पहले फोर्टी इंटू में वन, तो अपने पास कितना आ जाएगा भाई, फोर्टी इंटू में वन करेंगे तो फोर्टी ही आएगा, ठीक है। और फोर्टी को अगर मैं देखूँ यहाँ पे थ्री है ना, माइनस थ्री, मैंने बोला था टेबल, टेबल से भी हम पता लगा सकते हैं कौन सा फैक्टर होगा। तो टेबल देखो टू के टेबल में आता है फोर्टी, हाँ भाई टू को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेबल में टू और ट्वेंटी होगा, लेकिन ट्वेंटी और टू में ऐड करेंगे तो ट्वेंटी टू इतना बड़ा आ जाएगा, ये नहीं आएगा। फिर हम क्या करेंगे भाई, फोर्टी में फाइव से देख लो करके, फाइव एट जा फोर्टीन, फाइव और एट हो गया, क्या हो गया, फाइव और एट, फाइव एट जा फोर्टी होता है, फाइव और एट होता है, और एट में से अगर मैं फाइव माइनस कर दूं तो कितना बचेगा भाई, माइनस का थ्री, कितना बचेगा, थ्री बच जाएगा ना। तो हमने इसको ऐसे लिखना है कि दो फैक्टरों में तोड़ना है, दो फैक्टरों में ब्रेक कर लेना है, इसको स्प्लिट कर लेना है, और माइनस होके माइनस का थ्री बचना चाहिए। देखो कैसे करेंगे, M square as it is लिख लिया, अब माइनस का थ्री है ना, तो यानी कि पहले एट रखेंगे बड़े वाला, माइनस का एट एम और प्लस में कर दूंगा मैं यहाँ पे थ्री एम और माइनस में फोर्टी। अब देखो एम स्क्वेयर माइनस में एट एम प्लस में थ्री एम, माइनस का एट और प्लस का थ्री है, तो बड़ा किसका साइन आता है, जो डिजिट बड़ी होती है, एट बड़ी है तो माइनस का साइन आएगा और माइनस होएंगे तो कितना बचेगा यहाँ पे, सॉरी मैंने थ्री नहीं फाइव लेना भाई, क्या लेना है यहाँ पे, फाइव लेना है यहाँ पे, तो यहाँ पे फाइव लेंगे, ठीक है। तो फाइव एम और एट एम, तो माइनस एट एम प्लस में फाइव एम करेंगे तो एट में से फाइव या थ्री बच जाएगा यहाँ पे। तो कैसे करेंगे अब यहाँ पे एम कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बच जाएगा भाई, x minus sorry m minus eight बच जाएगा, ठीक है। अब ऐसे यहाँ से प्लस का फाइव कॉमन लेंगे तो m as it is, minus का sign as it is, five को फोर्टी से डिवाइड कर दो, फाइव एट ज़ा फोर्टी, तो एट आ गया। तो देखो एम माइनस एट और एम माइनस एट दोनों इक्वल हो गए ना यहाँ से, ठीक है भाई। तो यहाँ पे एम माइनस एट हम क्या ले लेंगे, बाहर ले लेंगे, एम माइनस एट बाहर ले ले तो अंदर क्या बच जाएगा भाई, एम प्लस में फाइव बच जाएगा, ठीक है। और ये हो जाएगा हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर। फोर्टीन क्वेश्चन पे आ चुके हैं भाई, देखो फोर्टीन क्वेश्चन को कैसे करना हमने यहाँ पे, एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस में सेवेंटी टू अपने पास, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कैसे करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस में सेवेंटी टू। सबसे पहले हमने देखना है कि सेवेंटी टू को और वन को मल्टीप्लाई कर तो सेवेंटी टू ही आएगा, ठीक है भाई। और साथ में नीचे प्लस का वन ही एक्स है, तो यानी कि प्लस माइनस करें तो वन बचना चाहिए। सेवेंटी टू का टेबल चेक करो भाई कौन से पे आता है ये, सेवेंटी टू किस पे पता है, तो आता है अपने पास नाइन पे और एट पे। अगर मैं एट को नाइन से मल्टीप्लाई करता हूँ भाई, एट इंटू नाइन तो एट नाइन से सेवेंटी टू, और नाइन में से एट माइनस करता हूँ तो अपने पास वन बचता है। तो हो गया हमारे पास दो फैक्टर। तो एक्स स्क्वायर तो एज इट इज लिखूंगा मैं यहाँ पे, x square as it is plus में यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, नाइन एक्स माइनस में एट एक्स, ठीक है। इस बीच वाले को मिडिल को स्प्लिट कर लिया, नाइन माइनस एट करते हैं तो वन ही बचेगा और नाइन एट जा करते हैं तो सेवेंटी टू आ जाएगा। तो ऐसे लिख देंगे इसको भी यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद आगे देखो पहले दो से कॉमन और फिर लास्ट के दो से कॉमन लेते हैं। पहले दो से कॉमन आ जाएगा एक्स, ले लिया, अपने पास क्या बच गया भाई यहाँ पे एक्स बच गया और यहाँ पे बच जाएगा नाइन, माइनस में एट हमने कॉमन ले लिया तो अंदर बच जाएगा एक्स और माइनस माइनस प्लस हो गया भाई अंदर, और एट नाइन जा सेवेंटी टू। अब मैंने बोला था ये दोनों इक्वल आने चाहिए तो अपना आंसर ठीक जा रहा भाई। तो एक्स प्लस नाइन यहाँ पर कर लेंगे एज इट इज और अंदर बच जाएगा भाई अपने पास एक्स माइनस में एट, कितना बच गया भाई एक्स माइनस में एट, और ये अपना हो गया क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है भाई। नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट में भी हमने ऐसे ही बनाना है। वन ट्वेंटी है भाई यहाँ पे, कितना है वन ट्वेंटी, पी का स्क्वायर एज इट इज. अब पहले देख लेते हैं पी के सामने क्या वन है भाई, वन को मल्टीप्लाई करता हूँ मैं ट्वेंटी से, वन ट्वेंटी से तो वन ट्वेंटी ही आता है। अब हमारे पास आ चुका है भाई बड़ा नंबर, कितना आ गया बड़ा नंबर आ गया। तो हम इसको क्या करते हैं पहले सोल्व करते हैं, ठीक है।
हम इसका फैक्टराइज कर लेते हैं वन ट्वेंटी को, दो से करते हैं सिक्सटी, दो से करेंगे थर्टी हो गया भाई, फिर दो से करेंगे पंद्रह और फिर दो से तीन से कर देते हैं थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन फाइव, ठीक है भाई। तो हो गया, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, एक तो फिफ्टीन हो गया भाई फैक्टर, और टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो एक एट हो गया। फिफ्टीन में से एट गया कितना होता है भाई, सेवन होता है, और फिफ्टीन को एट से मल्टीप्लाई करता हूँ तो वन ट्वेंटी होता है। लेकिन यहाँ पे माइनस का साइन है, तो इट मीन्स हमने माइनस में इनको कैसे लिखें कि माइनस में ही बचे ये, तो मैं माइनस का बड़ा है तो यहाँ पर माइनस का फिफ्टीन लिख लेता हूँ, फिफ्टीन पी, ठीक है। फिर प्लस में लिख लूँगा मैं यहाँ पे एट पी और साथ में लिख दूंगा माइनस का वन ट्वेंटी, ठीक है भाई। माइनस का फिफ्टीन पी है, प्लस में एट पी, माइनस में वन ट्वेंटी, तो क्या करेंगे यहाँ पे दोनों से कॉमन ले लो, इन दोनों से कॉमन ले लो, तो पी कॉमन ले लिया भाई, अंदर क्या बचेगा अपने पास, पी माइनस में फिफ्टीन बच चुका है यहाँ पे, प्लस में इन दोनों से एट कॉमन ले लो भाई, अंदर बच जाएगा पी माइनस में फिफ्टीन, ठीक है। तो ये भी पी माइनस फिफ्टीन, ये भी पी माइनस फिफ्टीन है, दोनों के दोनों ही हमारे पास यहाँ पे कॉमन आ रहे हैं। तो पी माइनस फिफ्टीन ले लो यहाँ पे, और साथ में अंदर क्या बच जाएगा भाई अपने पास, पी प्लस एट, और यहाँ पर हमारा क्वेश्चन ये क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी अपने पास सिक्सटीन, इसके अंदर देखो कैसे करेंगे, सिक्सटीन और यहाँ पर है जेड, पहले हम इसको अरेंज करते हैं भाई। सबसे पहले हाईएस्ट पावर वाला आता है, सिक्स, जेड की पावर टू है ना, तो जेड की power, Z raise to power two, इसको पहले रखेंगे, फिर जेड की पावर वन है तो ये इसको रखेंगे पहले, माइनस का सेवनटीन जेड और प्लस में सिक्सटीन। ये हमने इसका ऑर्डर सही कर लिया भाई, ठीक है, आगे पीछे थे तो ऐसे पहले कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखते हैं मल्टीप्लाई करके क्या आना चाहिए, जेड के साथ वन है और ये सिक्सटीन है, तो मल्टीप्लाई करके आना चाहिए सिक्सटीन, और प्लस माइनस करके आना चाहिए सेवनटीन, क्या आना चाहिए भाई सेवनटीन, माइनस का सेवनटीन आना चाहिए प्लस माइनस करके। तो क्या करेंगे, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन ही होता है, सिक्सटीन को मैं अगर मल्टीप्लाई करूँ वन से तो सिक्सटीन ही होगा, और सिक्सटीन में वन ऐड कर दूंगा तो भाई सेवनटीन हो जाएगा। तो हमारे दो फैक्टर बन गए सिक्सटीन और वन। तो क्या करेंगे यहाँ पे Z square as it is लिखेंगे, माइनस का है आना चाहिए सेवनटीन, तो क्या करूंगा माइनस का ही सिक्सटीन जेड कर दूंगा और माइनस का ही वन जेड कर दूंगा, प्लस में सिक्सटीन, क्योंकि दोनों को ऐड करेंगे तो माइनस माइनस साइन सेम रहता है, ऐड हो जाएंगे ना। तो पहले दो से कॉमन और फिर लास्ट के दो से कॉमन भाई। पहले दो से क्या कॉमन आएगा, जेड कॉमन आएगा, तो जेड कॉमन ले लो, जेड से डिवाइड कर दो उसको रफली करेंगे तो क्या आ जाएगा भाई यहाँ पे, जेड से जेड कट गया, एक पावर बची जेड की, अंदर माइनस का साइन, और यहाँ बच जाएगा सिक्सटीन, क्या बच जाएगा भाई सिक्सटीन, माइनस में एक जेड है यहाँ पे तो एक ही जेड रखेंगे यहाँ पे, ठीक है भाई, और दोनों में कुछ कॉमन नहीं है तो वन कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। Z as it is plus minus minus ही होता है और सिक्सटीन, देखो भाई दोनों में जेड माइनस सिक्सटीन है, जेड माइनस सिक्सटीन है, तो मैं क्या करूँगा जेड माइनस सिक्सटीन कॉमन ले लूँगा और अंदर क्या बच जाएगा जेड माइनस वन, जेड माइनस वन बच जाएगा। ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं अब ये वाला भाई, मल्टीप्लाई करके आना चाहिए वन जीरो फोर और साथ में यहाँ पे वन, यानी कि वन जीरो फोर को अगर मैं मल्टीप्लाई करूँ वन से तो आता है वन जीरो फोर, ठीक है। और प्लस माइनस करें तो कितना आता भाई, ये आता अपने पास फाइव। अब किससे करें कि हमारा वन जीरो फोर आए, ठीक है। तो पहले हम क्या करते हैं, वन जीरो फोर को प्राइम फैक्टराइज कर लेते हैं। दो से करेंगे तो भाई फिफ्टी टू, फिर दो से करेंगे तो छब्बीस, फिर दो से करेंगे तो थर्टीन ही आ गया, थर्टीन तो थर्टीन पे ही जाता है। तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट को मैं मल्टीप्लाई करूँ अगर थर्टीन से, थर्टीन है, ठीक है भाई। तो थर्टीन और एट ज़ा फिफ्टी फोर, वन जीरो फोर होता है, और थर्टीन और एट में इसे डिफरेंस देखें तो फाइव आता है। तो हो गया अपना क्वेश्चन। तो फिर देख लेते हैं भाई कैसे करेंगे। A square as it is plus में फाइव ए आना चाहिए प्लस माइनस करके। तो मैं क्या करता हूँ, पहले थर्टीन ए लिखता हूँ और माइनस में कर देता हूँ वहाँ से एट ए, ठीक है भाई, और माइनस में वन जीरो फोर लिख दो फिर बचा हुआ जो। तो इन दोनों में से माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फाइव ए बचेगा ना। तो पहले दो से कॉमन ए आ जाएगा तो अंदर बचेगा ए प्लस में थर्टीन, ये भी माइनस ये भी माइनस है, माइनस कॉमन आ गया बाहर, एट भी कॉमन आ जाएगा दोनों में से, तो अंदर बच जाएगा ए प्लस का साइन, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो गया ना अंदर, और एट को दोनों से डिवाइड कर दो भाई, यहाँ पे भी यहाँ से एट से कट कर दिया तो ए बच गया, प्लस का साइन, एट से इसको काटेंगे तो भी कितना आ जाएगा, थर्टीन आ गया ना, तो A plus thirteen, A plus thirteen दोनों से कॉमन ले लो, ए प्लस थर्टीन, तो अंदर कितना बच जाएगा भाई अपने पास, ए माइनस एट बच जाएगा, और ये हमारा क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एटीन को देखो भी कैसे कर सकते हैं हम, ठीक है। तो थ्री लिखा है यहाँ पे, लिखा है टेन, तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसको और इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो थ्री इंटू टेन करते हैं भाई, कितना आ जाएगा अपने पास, थर्टी आ गया ना, थर्टी आ जाता है, प्लस माइनस करके क्या आना चाहिए, इलेवन आना चाहिए भाई, ठीक है, इलेवन। तो देखो यहाँ पर क्या करेंगे, थर्टी से सोचो यहाँ पे किस पे आता है, सबसे पहले फाइव पे आता है भाई, ठीक है। फाइव को अगर मैं करता हूँ मल्टीप्लाई यहाँ सिक्स से, ठीक है, फाइव को अगर सिक्स से मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना आ जाएगा अपने पास, फाइव सिक्स थर्टी, तो फाइव और सिक्स आए हैं, और दोनों को ऐड करके देखो चलो फाइव और सिक्स को तो कितना आएगा, इलेवन आएगा ना। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे दो फैक्टर बन गए अपने पास, यहाँ पे लिखेंगे इसको मिडिल टर्म स्प्लिट कर देंगे यहाँ से, तो थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में इलेवन को कैसे लिखूंगा मैं यहाँ पे, फाइव एक्स प्लस में सिक्स एक्स। कोई ज़रूरी नहीं है आप सिक्स आगे रख सकते हो या फाइव पीछे रख सकते हो, आपकी मर्जी है जैसे आप करना चाहो, ठीक है। प्लस में टेन भाई, ठीक है। उसके बाद अब क्या करेंगे, दोनों से देखो भी क्या कॉमन आ रहा है। एक काम करो, नहीं आप इजी रखना ना, तो थोड़ा आप क्या करो यहाँ पर फाइव की जगह पे कर लेना सिक्स, थोड़ा इजी हो जाएगा आपके लिए, और यहाँ पर रख लो फाइव, ठीक है, ये फाइव रख लिया मैंने, ठीक है भाई। अब करो तो चलो देखते हैं इसको कैसे करेंगे। दोनों से क्या कॉमन आ रहा है भाई यहाँ पर अपने पास, एक तो आ रहा है अपने पास यहाँ पे थ्री कॉमन आ रहा है, क्योंकि थ्री टू सिक्स होता है ना, थ्री कट जाएगा, थ्री कॉमन आ रहा है। और क्या कॉमन आ रहा है दोनों से, एक्स कॉमन आ जाएगा भाई, ठीक है। तो इसको रफली थ्री एक्स से डिवाइड करो, इसको भी थ्री एक्स से, थ्री से थ्री कट गया, एक्स से एक एक्स कट गया तो एक एक्स बच गया भाई, प्लस का साइन, थ्री से टू आ जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, एक्स से एक्स कट गया तो दो ही बचा ना, तो एक्स प्लस टू बच गया।
अब प्लस का साइन दोनों में क्या कॉमन है भाई, फाइव ही कॉमन आ रहा है और तो कुछ आ नहीं रहा, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, एक्स बच जाएगा, प्लस में फाइव टू ज़ा फाइव से रफली डिवाइड करके देख लो यार इसको, फाइव से फाइव कट गया, एक्स आ जाएगा यहाँ पे, प्लस में फाइव को टेन से काट देंगे टू आ जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, तो एक्स प्लस टू और एक्स प्लस टू कॉमन ले लेंगे यहाँ पे, तो अपना पास कितना आ जाएगा भाई एक्स प्लस टू और थ्री एक्स प्लस फाइव कितना, थ्री एक्स प्लस फाइव, ठीक है। तो ये हो गया हमारे यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कैसे करते हैं भाई, वही मेथड चल रहा है अपना मिडिल टर्म स्प्लिटिंग, उसी को लेके चल रहे हैं अब तक हम, आज भी वही करेंगे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से सोल्व। सिक्स और थ्री मल्टीप्लाई करना भाई हमने सिक्स और थ्री को, कितना आएगा सिक्स इंटू थ्री करते हैं भाई हम, तो एटीन आता है अपने पास, ठीक है। मल्टीप्लाई करके एटीन लेके आना है और प्लस माइनस करेंगे तो सेवन। अब टू के टेबल से चलो भाई, टू नाइन जा कितना होता है, टू नाइन जो होता है अपने पास सेवन, टू नाइन जा एटीन होता है, तो टू और नाइन कितना, टू और नाइन फैक्टर बने हैं। नाइन को अगर मैं टू से माइनस कर दूँ तो कितना आएगा भाई, सेवन ही आएगा ना, तो सेवन आ जाएगा, तो अपने फैक्टर मिल गया हमें नाइन और टू, ठीक है। तो लिखते हैं यहाँ पे देखो सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस में नाइन एक्स में से अगर मैं टू एक्स माइनस कर दूंगा तो नाइन माइनस टू सेवन ही बच जाएंगे, माइनस में थ्री। अब कॉमन लेना भाई, दोनों से कॉमन लेते हैं पहले, तो दोनों में सिक्स और नाइन है तो थ्री कॉमन आ गया भाई, क्या आ गया थ्री, इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है तो एक्स कॉमन आ गया। तो अंदर देखो क्या बचा, इसको थ्री एक्स से डिवाइड कर दो रफली, इसको भी थ्री एक्स से डिवाइड, थ्री से टू आ गया, थ्री टू जा सिक्स, टू आ गया, एक्स से एक पावर घट गई तो एक एक्स आ गया, प्लस में थ्री से नाइन काट देंगे, थ्री थ्री जा नाइन, एक्स से एक्स कट गया तो अपना थ्री आ गया भाई, ठीक है। माइनस में टू एक्स माइनस थ्री, तो दोनों से माइनस का साइन कॉमन ले लो भाई और वन कॉमन ले लो, क्योंकि और कुछ कुछ कॉमन आएगा नहीं, तो अंदर बच गया टू एक्स माइनस में थ्री, तो two x minus three, two x sorry minus minus plus हो गया भाई यहाँ पे, तो two x plus three, two x plus three, तो टू एक्स प्लस थ्री आ जाएगा अपना यहाँ पे, और अंदर बच जाएगा थ्री एक्स माइनस वन। यहाँ पे अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो गया भाई, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। कई बार ना हमें देखो इस क्वेश्चन में क्या सीखने को मिलेगा हमें कि कई बार हमें जो लास्ट में और फर्स्ट में दिया होता है ना, फर्स्ट और लास्ट में, यही हमारे फैक्टर बन जाता है। देखो थ्री को फोर से मल्टीप्लाई किया कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया, और थ्री और फोर को ही अगर हम लें, फोर में से थ्री माइनस करें तो वन बचता है, बट यहाँ पे फोर अभी ये नहीं लगेगा इसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन में करेंगे इसको। सिंपली करते हैं, थ्री को हम फोर से करते हैं कितना आ जाएगा ट्वेल्व, कितना आ जाएगा ट्वेल्व, और ट्वेल्व को किस टेबल पे, पहले टू पे देख लो, टू सिक्स कितना होता है ट्वेल्व होता है अपने पास, टू सिक्स ट्वेल्व होता है, सिक्स में से टू माइनस करो भाई कितना बचेगा, फोर बचेगा ना, तो फोर, ठीक है, तो फोर बच गया तो हमारे फैक्टर हो गए सिक्स और टू। देखो अब लिखते हैं इसको, थ्री जेड का स्क्वायर माइनस का साइन है ना अब की बार, तो माइनस बचाना है तो माइनस का बड़ा ले लेते हैं, सिक्स जेड प्लस में टू जेड माइनस में फोर, दोनों से क्या कॉमन आ रहा है भाई, थ्री कॉमन आ रहा है, तो थ्री कॉमन ले लो, साथ में जेड कॉमन आ रहा है तो जेड कॉमन ले लो, तो अंदर क्या बच जाएगा थ्री, सॉरी थ्री तो बाहर चला गया ना अपना, तो अंदर क्या बच जाएगा भाई जेड बच जाएगा और माइनस में टू बच जाएगा, प्लस में यहाँ से तो कुछ कॉमन आ रहा है, टू कॉमन आ रहा है भाई, टू ले लो कॉमन, अंदर क्या बच जाएगा जेड माइनस में टू को फोर से डिवाइड करेंगे टू, रफली करके देख लेना इसको थ्री जेड से करोगे तो थ्री जेड से करोगे तो थ्री से थ्री, जेड से जेड तो एक जेड बच गया, थ्री से टू जेड से जेड तो टू ही बचा ना, तो माइनस का टू प्लस में यहाँ पे क्या करना है टू से डिवाइड कर लो बस, टू से टू कट गया जेड बच गया, माइनस का साइन एज it is, to से टू टू ज़ा फोर, टू बच गया, तो जेड माइनस टू हमने कॉमन ले लेना है, यहाँ पे क्या ले लेना भाई जेड माइनस टू कॉमन ले लेंगे तो अपने पास अंदर क्या बच जाएगा थ्री जेड प्लस में टू, कितना बचेगा भाई थ्री जेड प्लस में टू, और ये हमारा यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने पहले भी ऐसा क्वेश्चन देखा था भाई जिसमें हमारा क्या आता है इसको अरेंज करना पड़ता है। देखो पहले हम सभी से क्या कॉमन ले, कॉमन लेते हैं, इसमें माइनस इसमें माइनस है तो माइनस कॉमन ले लेते हैं भाई, ठीक है। माइनस कॉमन लेंगे तो कितना हो गया सेवेंटी टू जो है वो माइनस को जाएगा, किसको जाएगा अपोजिट कर देना, अगर जब हम माइनस बाहर लगाते हैं तो अपोजिट कर देते हैं। सेवेंटी टू के आगे प्लस है तो माइनस, ये माइनस है तो ये प्लस हो गया भाई, ये माइनस है तो ये भी प्लस हो जाएगा, ठीक है, ऐसे लिख लो। उसके बाद क्या करते हैं हाईएस्ट ऑर्डर से अरेंज करते हैं, पहले x की पावर टू लेंगे यहाँ पे, फिर प्लस का x लेंगे और फिर माइनस का सेवेंटी टू, ठीक है भाई। ये करने के बाद बाहर माइनस है, अब अंदर फिर वही फैक्टर करते हैं, हमने पहले ही क्वेश्चन सेम टू सेम किया भाई, सेवेंटी टू है तो क्या करेंगे एट नाइन जा सेवेंटी टू होता है, एट नाइन जा सेवेंटी टू होता है, और नाइन में से एट माइनस करते हैं तो वन बचता है भाई अपने पास, क्या बचता है वन। तो लिखते हैं इसको ऐसे ही, minus as it is, x square as it is, plus में नाइन एक्स में से हमने एट एक्स माइनस कर देना है और माइनस में seventy two as it is, तो माइनस तो बाहर ऐसे रहेगा, अंदर देखो भाई दोनों में से क्या कॉमन आ जाएगा एक्स कॉमन आ जाएगा, तो अंदर क्या बच गया अभी एक्स प्लस नाइन बच गया, फिर माइनस का साइन, एट से दोनों को डिवाइड कर दो, यानी कि एट कॉमन ले लो, तो एट से डिवाइड, एट से डिवाइड, एट से एट कट गया, एक्स बच गया भाई, माइनस माइनस ये प्लस बच गया, एट नाइन जा सेवेंटी टू, नाइन आ गया तो नाइन लिख देंगे यहाँ पे। उसके बाद x plus nine, x plus nine दोनों में इक्वल है, तो बाहर क्या आ जाएगा भाई एक्स प्लस नाइन हमने ले लिया यहाँ पे, ठीक है, और एक्स प्लस नाइन तो ले लिया यहाँ पे, बचा क्या एक्स माइनस में एट बच गया, कितना बच गया भाई एक्स माइनस में एट बच गया अपने पास, तो ये आ जाएगा भाई अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं भाई नेक्स्ट कैसे करेंगे। एक्स स्क्वायर माइनस में थ्री एक्स वाई माइनस में फोर्टी वाई स्क्वायर, तो यहाँ पर देखते हैं भाई, यहाँ पे है वन और लास्ट का टर्म क्या भाई अपने पास, अब की बारी अल्फ़ाबेट के साथ आ गया, किसके साथ आ गया अल्फ़ाबेट, बट अल्फ़ाबेट भी हम इसी के साथ ही लेंगे, तो मल्टीप्लाई करके आना चाहिए फोर्टी वाई स्क्वायर, ठीक है। तो अब सोचते हैं कि हमारा कौन सा होगा, साथ में एक्स भी है, कितना भाई एक्स भी है, तो यानी कि forty x square y square ऐसे नंबर आना चाहिए, ठीक है। तो हम फोर्टी को टेबल पे देखते हैं, पहले थ्री बचना चाहिए और फोर्टी किस पे आना चाहिए। तो एट फाइव ज़ा फोर्टी होता है और एट में से अगर हम फाइव माइनस करते हैं तो अपने पास बचता है थ्री, कितना बचता है भाई थ्री, ठीक है। तो मैं अगर मैं एट को फाइव से मल्टीप्लाई करता हूँ कितना आता है फोर्टी, और एट में से फाइव माइनस करूँगा तो थ्री बच जाएगा। तो वही लिखेंगे यहाँ पे, देखो कैसे करेंगे, x square as it is भाई, माइनस में माइनस का साइन है तो बड़ा लेंगे यहाँ पे एट एक्स वाई, प्लस में लेंगे फाइव एक्स वाई, ठीक है। एट और फाइव जो हमने बनाए हैं, एट और फाइव, और माइनस में कितना भाई forty y square, forty y square, ठीक है। अब इन दोनों में से देखो क्या कॉमन आ रहा है, एक्स ही कॉमन आएगा भाई, एक्स कॉमन ले लेते हैं, अंदर क्या बच जाएगा एक्स माइनस में एट वाई, ठीक है, प्लस का साइन। दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है भाई हमारे पास, वाई कॉमन आ रहा है, कितना आ रहा है वाई कॉमन आ रहा है, तो अंदर क्या बच जाएगा अपने पास यहाँ पे, और साथ में फाइव भी कॉमन आ रहा है भाई, फाइव भी कॉमन ले लो, तो फाइव और वाई, फाइव वाई से डिवाइड करो इसको भी और इसको भी, वाई से वाई कट गया, फाइव से फाइव कट गया, तो एक्स बचा, कितना बचा भाई एक्स, माइनस का साइन एज इट is, five से इसको काट देंगे, फाइव एट ज़ा फोर्टी, वाई को वाई से काट देंगे तो कितना आ जाएगा वाई आएगा, और साथ में फाइव एट ज़ा फोर्टी, तो एट वाई, तो x minus eight y, x minus eight y दोनों में कॉमन है तो हम ले लेंगे यहाँ पे एक्स माइनस में एट वाई, और साथ में अपने पास कितना आ जाएगा एक्स प्लस में फाइव वाई, एक्स प्लस में फाइव वाई, और यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी अपने पास ट्वेंटी थ्री, इन सभी में देखना हमने क्या कॉमन आ रहा है, वाई है, वाई है, वाई है, तो सबसे पहले वाई कॉमन ले लेते हैं भाई, वाई कॉमन ले लेंगे तो अपने पास बच जाएगा यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में यहाँ पे बच जाएगा भाई इलेवन, वाई तो बाहर चला गया, एक्स बच गया, प्लस में वाई था तो बाहर चला गया, सिक्स ही बचा है, तो वाई एज इट इज. अब यहाँ पर हमने सोचना भाई कैसे लिखें इसको, देखो सिक्स को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो एटीन आ जाएगा, मल्टीप्लाई करके एटीन आए और प्लस करके आना चाहिए इलेवन, तो देखो एटीन किसके टेबल पे आता है स्टार्टिंग में टू पे देखते हैं, टू नाइन जा एटीन, तो टू और नाइन, टू नाइन जा एटीन हो जाएगा, और टू और नाइन कितने होंगे ऐड करेंगे तो इलेवन, तो इलेवन भी हो जाएगा, ठीक है भाई। तो हम ये लेंगे फैक्टर टू और नाइन, तो लिखते हैं यहाँ पे इसको थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में नाइन एक्स प्लस में टू एक्स प्लस में सिक्स, ठीक है भाई। पहले दो से कॉमन फिर लास्ट के दो से कॉमन एज it is करना है, वाई एज इट इज. अब देखो तीन और नौ में से तीन कॉमन आ गया, थ्री और नाइन में से थ्री कॉमन आ गया, एक्स स्क्वायर और एक्स में से एक्स कॉमन आ गया भाई, ठीक है। तो अंदर कितना बच जाएगा अपने पास, एक्स प्लस में थ्री बच जाएगा भाई, ठीक है, प्लस में टू और सिक्स में से टू ही कॉमन आता तुम्हें पता ही है भाई, तो एक्स आ जाएगा यहाँ पे प्लस में टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री बच गया यहाँ पे, ठीक है भाई। अब देखो वाई एज इट इज, अंदर क्या कॉमन आ जाएगा, X plus three x plus three, तो यहाँ पे लिख लेंगे हम वाई इंटू में एक्स प्लस थ्री। उसके बाद x plus three x plus three बाहर चला गया तो अंदर क्या बचा थ्री एक्स प्लस में टू, तो क्या बच जाएगा थ्री एक्स प्लस में टू, और यहाँ पे अपना क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं भाई, ट्वेंटी फोर पे क्या बोल रहा है, देखो ए माइनस बी का स्क्वायर, ए माइनस बी, यहाँ पे ए माइनस बी है भाई, इसको थोड़ा इजी करते हैं, ए माइनस बी को पुट कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं। ए माइनस बी हमने मान लिया, एक्स मान लिया, चलो ठीक है, इसकी जगह पे अब एक्स रखते हैं, तो इस पूरे की जगह पे हमने अब एक्स रख देना है, ठीक है भाई, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। यहाँ पे एक्स रखते हैं तो एक्स का स्क्वायर हो गया, माइनस में फाइव, इसकी जगह पे एक्स रख देंगे तो फाइव एक्स हो गया, प्लस में सिक्स। देखो इसके आगे बना मल्टीप्लाई करें तो सिक्स आना चाहिए और प्लस माइनस करें तो फाइव, तो सिक्स किसके टेबल पे आता है, टू पे आता है ना, टू थ्री ज़ा सिक्स होता है, तो हम क्या करेंगे टू को मल्टीप्लाई कर लेंगे भाई थ्री से, टू थ्री ज़ा कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो टू और थ्री दो फैक्टर बन गए, तो टू एंड थ्री दोनों को सम करते हैं तो कितना आ जाएगा भाई फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो देखो एक्स के एज it is हो गया, माइनस में टू एक्स माइनस में थ्री एक्स प्लस में आ जाएगा सिक्स, ठीक है। तो देखो दोनों में से क्या कॉमन आ रहा है भाई, एक्स कॉमन आ रहा है, लिख लेते हैं। यहाँ पे क्या बच जाएगा एक्स माइनस टू बच जाएगा, माइनस में थ्री कॉमन लेंगे तो अंदर एक्स माइनस टू बच जाएगा, दोनों में सेम है तो एक्स माइनस टू को हम बाहर रख लेते हैं और अंदर आ जाएगा अपने पास एक्स माइनस थ्री, ठीक है भाई, ये माइनस थ्री आ गया। अब एक्स की वैल्यू यहाँ पे क्या करेंगे हम पुट कर देंगे, एक्स की वैल्यू क्या ली थी हमने, ए माइनस बी ली थी ना, तो एक्स की जगह पे ए माइनस बी रख दो अब, तो रखेंगे तो ए माइनस में बी और माइनस का टू, माइनस का टू एज it is यहाँ पे ए माइनस बी और माइनस में थ्री, और यहाँ पे हमारा क्वेश्चन ये कंप्लीट हो जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी अपने पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव को देखो कैसे सोल्व करेंगे यहाँ पे भाई, A minus three B, A minus three B अपने पास, ठीक है। तो पुट कर देते हैं हम यहाँ पे ए माइनस थ्री बी को किसके इक्वल भाई, एक्स के इक्वल पुट कर देंगे, ठीक है। तो एक्स हम यहाँ पे पुट करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस में फोर, यहाँ पर एक्स की जगह पे पुट करेंगे एक्स हो जाएगा और माइनस में ट्वेंटी वन। देखो भाई मल्टीप्लाई करके क्या आना चाहिए अपने पास, ट्वेंटी वन आना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। अगर मल्टीप्लाई कर तो ट्वेंटी वन आएगा और वैसे देखें तो हम कितना आ जाएगा अपने पास मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन देखो किसके टेबल पे आता है भाई, अपने पास आता है थ्री के टेबल पे, थ्री इंटू में सेवन कर देंगे भाई कितना आ जाएगा अपने पास ट्वेंटी वन आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, और थ्री और सेवन को अगर मैं माइनस करता हूँ, सेवन में से थ्री माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा भाई अपने पास यहाँ पे फोर आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री माइनस सेवन करेंगे तो अपने पास फोर आ जाएगा, ठीक है। तो अब लिखते हैं चलो इसको एक्स के एज it is, ठीक है, माइनस में सेवन एक्स रखेंगे पहले क्योंकि माइनस का लेके आना है, प्लस में रखेंगे यहाँ पे थ्री एक्स और माइनस में ट्वेंटी वन, तो एक्स दोनों से कॉमन आ गया भाई, ठीक है। तो अंदर कितना बच जाएगा भाई एक्स माइनस सेवन प्लस में थ्री दोनों से कॉमन ले लेंगे तो अंदर बच जाएगा एक्स माइनस सेवन, फिर एक्स माइनस सेवन यहाँ पे भी है और यहाँ पर भी है, ठीक है। तो हमने यहाँ से ले लिया एक्स माइनस सेवन और यहाँ पे आ गया अपने पास एक्स प्लस थ्री।
अब x की जगह पे पुट कर दो जो हमने शुरू माना था, ये हमने माना था ए माइनस थ्री बी, तो यहाँ पे रखेंगे हम a minus three b minus में सेवन, और यहाँ पे आ जाएगा ए माइनस में थ्री बी प्लस में थ्री, ठीक है भाई। एक्स की जगह पे मैंने यहाँ पे रखा है, तो यहाँ हो जाएगा अपने पास क्वेश्चन कंप्लीट। नेक्स्ट देखते हैं भी हमारे पास क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर है हमारे पास y माइनस टू का स्क्वायर, यहाँ पर भी कितना है y माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है। तो y माइनस टू को हम रख लेते हैं भाई किसके इक्वल, x के इक्वल रख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमने x मानना है, यहाँ पे भी x मानना है, तो थ्री एज इट इज़, ठीक है, x का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। फिर माइनस एज इट इज़, और यहाँ पर y माइनस टू की जगह पे हमने x मानना है तो x रख देंगे माइनस में, यहाँ पे आ गया भाई अपने पास फोर्टी फोर। अब देखो ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है भाई, क्यों? क्योंकि इसके अंदर थ्री और फोर्टी फोर जैसे बड़े फैक्टर आए हैं, तो पहले इसको और इसको मल्टीप्लाई करते हैं भाई। फोर्टी फोर को मैं यहाँ पे थ्री से करता हूँ पहले, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व का टू, वन कैरी गया भाई, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और वन थर्टीन, तो मल्टीप्लाई करके वन थर्टी टू आना चाहिए। और वैसे देखते हैं भाई क्या आएगा, प्लस माइनस करके आना चाहिए वन, तो देखते हैं यहाँ पे पहले वन थर्टी टू को फैक्टराइज कर लेते हैं। यहाँ पे वन थर्टी टू को फैक्टराइज करते हैं, टू से करेंगे तो टू सिक्स ट्वेल्व, वन कैरी गया टू सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा, टू से काटेंगे तो थ्री थ्री, टू से फिर कटेगा नहीं, थ्री से कटेगा वन वन, तो एक तो इलेवन हो गया भाई लास्ट में, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व और इलेवन, देखो ट्वेल्व में से मैं इलेवन माइनस करता हूँ तो वन बचता है, वन बचेगा यहाँ पे, और ट्वेल्व और इलेवन को मल्टीप्लाई करूँगा तो अपने पास कितना आ जाएगा भाई वन थर्टी टू। तो देखते हैं यहाँ पे थ्री एक्स के रजिस्ट्रीज लिखते हैं, माइनस का बचना चाहिए तो माइनस का ट्वेल्व एक्स बड़ा लिखेंगे पहले, और फिर प्लस में इलेवन एक्स और माइनस में फोर्टी फोर एज इट इज़, ठीक है। दोनों से क्या कॉमन आ रहा है भाई, एक्स कॉमन आ रहा है तो एक्स लिख देंगे। उसके बाद अंदर क्या बच जाएगा, थ्री भी कॉमन आ रहा है तो थ्री भी ले लेते हैं, ठीक है। तो अंदर यहाँ पे आ जाएगा एक्स माइनस में, और यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, थ्री से डिवाइड कर रहे हैं तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, प्लस में यहाँ पे इलेवन कॉमन ले लेंगे तो अंदर आ जाएगा एक्स माइनस में फोर। तो एक्स माइनस फोर यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स माइनस फोर को एज इट इज़ लिख लेंगे, और यहाँ पे आ जाएगा थ्री एक्स प्लस में इलेवन। यहाँ तक तो ठीक है भाई। अब एक्स की वैल्यू क्या मानी थी हमने, वाई माइनस टू। अब यहाँ पे पुट करते हैं, देखो एक्स की जगह पे कर देंगे यहाँ पे वाई माइनस में टू, ठीक है, और साथ में था ये माइनस में फोर, ठीक है भाई। उसके बाद यहाँ पर थ्री एज इट इज़ और एक्स की जगह पे रखा हमने वाई माइनस टू प्लस में इलेवन, ठीक है। अब थोड़ा यहाँ पे लिख देता हूँ मैं इसको, y माइनस का टू और माइनस का फोर, तो कितना हो गया भाई, y माइनस सिक्स हो जाएगा, ठीक है, एज इट इज़. यहाँ देखो थ्री को मैं y से करूँगा थ्री वाई माइनस का साइन, थ्री को टू से करूँगा थ्री टू ज़ा सिक्स और प्लस में इलेवन है भाई, ठीक है।
यहाँ देखो y माइनस सिक्स तो बच जाएगा अपने पास, और यहाँ पर हो जाएगा अपने पास three y as it is, और माइनस का सिक्स और प्लस का इलेवन तो हो जाएगा अपने पास यहाँ पर फाइव हो जाएगा भाई, और ये हमारा होगा यहाँ पर इसका फाइनल आंसर आ जाएगा ये हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी अपने पास question number twenty seven. Question number twenty seven में देखो क्या करना अभी हमने यहाँ पे, हमारे पास है सेवन प्लस में टेन एक्स प्लस वाई माइनस में एट एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। तो सबसे पहले क्या करेंगे यहाँ पे एक्स प्लस वाई और एक्स प्लस वाई ले लेंगे यहाँ पे, इसको मान लेते हैं हम यहाँ पे एक्स प्लस वाई को क्या हमने मान लिया पी मान लिया, चलो ठीक है पी मान लेते हैं। तो सेवन एज इट इज़ रहेगा प्लस में टेन एज इट इज़ और पी आ जाएगा यहाँ पे माइनस में एट एज इट इज़ हो जाएगा यहाँ पे, और एक्स प्लस वाई का स्क्वायर यानी कि पी का स्क्वायर हो जाएगा। अब क्या करते हैं यहाँ पे भाई माइनस कॉमन लेते हैं सभी से, माइनस से जब मल्टीप्लाई करते हो तो मैंने बोला था अंदर के जो भी साइन होते हैं वो अपोजिट हो जाते हैं, ये प्लस का है तो माइनस का सेवन, ये प्लस का है तो माइनस का टेन पी, ये माइनस का तो प्लस का हो जाएगा अपने पास कितना भाई एट पी स्क्वायर। अब हम क्या करते हैं ऑर्डर में रेंज करते हैं, तो माइनस एज इट इज़ बाहर अंदर पहले बड़े ऑर्डर का रखते हैं एट पी स्क्वायर माइनस में टेन पी और फिर माइनस में सेवन, ठीक है भाई। इसके बाद देखो यहाँ पे करते हैं नेक्स्ट आके एट पी का square minus ten P minus में सेवन, तो माइनस तो एज इट इज़ रखेंगे यहाँ पे, ठीक है, और अंदर क्या अपने पास एट पी का स्क्वायर माइनस में टेन पी और साथ में माइनस में भाई सेवन। आगे देखो भाई एट और सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे, एट सेवन का कितना हो जाएगा अपने पास यहाँ पे एट इंटू में सेवन is equal to हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, ठीक है भाई। उसके बाद माइनस का टेन पी, अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे क्या करेंगे, अगर हम मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आना चाहिए माइनस का टेन और अदरवाइज आना चाहिए अपने पास प्लस माइनस करें तो टेन, अदरवाइज आना चाहिए फिफ्टी सिक्स। तो देखो भाई अगर मैं करता हूँ यहाँ पर फोर्टीन को फोर से, किससे फोर्टीन को फोर से मल्टीप्लाई करता हूँ, फोर्टीन फोर से होता है फिफ्टी सिक्स और फोर्टीन को फोर से माइनस करूंगा तो मैं अपने पास आ जाएगा कितना टेन आ जाएगा भाई, कितना आ जाएगा टेन आ जाएगा, ठीक है। फोर्टीन का टेबल आना चाहिए आपको, तो आप कर सकते हो इजीली इसको। उसके बाद वरना आप प्राइम Factorization कर लेना फिफ्टी सिक्स की, ठीक है। तो minus as it is eight P square as it is, तो माइनस का टेन बचना चाहिए तो माइनस का फोर्टीन पी रखते हैं और माइनस में रखते हैं यहाँ पे अपने पास, प्लस में रखेंगे फोर पी माइनस में सेवन, ठीक है भाई। उसके बाद दोनों से क्या कॉमन आ रहा है वो देखो पहले, दोनों से कॉमन आ जाएगा अपने पास एट में से टू आ जाएगा और यहाँ पे बच जाएगा पी, तो टू पी से डिवाइड करो इसको रफली, इसको भी रफली टू पी से डिवाइड करो, टू से टू कट जाएगा तो फोर आ जाएगा, पी से पी स्क्वायर कट जाएगा तो पी आ जाएगा, माइनस में टू से कट जाएगा तो सेवन, पी से पी कट गया तो भाई सेवन बच जाएगा यहाँ पे, प्लस में दोनों में से क्या कॉमन है कुछ नहीं, तो वन कॉमन ले लेते हैं तो अपने पास आ जाएगा फोर पी माइनस में सेवन, तो ये हो जाएगा भाई अपने पास यहाँ पर कंप्लीट। तो अब देखो माइनस का वन है, माइनस का साइन एज इट इज, अब टू पी और फोर पी माइनस सेवन और यहाँ पर भी कितना अपने पास फोर पी माइनस में सेवन है, तो फोर पी माइनस में सेवन एज इट इज़ और साथ ही साथ टू पी प्लस में वन आ जाएगा अपने पास, ठीक है। तो फोर पी माइनस सेवन और टू पी प्लस वन ये हमारा हो गया यहाँ पे। लेकिन इसके बाद हमने क्या करना है, पी की वैल्यू डाल देनी है। पी की वैल्यू क्या मानी थी भाई हमने यहाँ पे, आ जाओ, पी की वैल्यू मानी हम थी हमने यहाँ पे एक्स प्लस वाई, तो यहाँ पर हम ले लेंगे माइनस का साइन एज इट इज़, पी की value four x plus y आ जाएगा भाई पी की वैल्यू माइनस में सेवन, उसके बाद यहाँ पर भी फोर की जगह पे सॉरी टू है यहाँ पे, तो टू एक्स प्लस वाई और प्लस में वन। यहाँ पे हमने किया क्या भाई, यहाँ पे हमने सिर्फ यहाँ पे एक्स प्लस वाई और एक्स प्लस वाई किया हमने यहाँ पे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देता हूँ भाई, फोर को एक्स से करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पे फोर एक्स और फोर को वाई से करेंगे तो फोर वाई प्लस में माइनस में सेवन, ठीक है भाई। टू को एक्स से करेंगे यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स प्लस में टू को वाई से करेंगे टू वाई और प्लस में आ जाएगा यहाँ पे वन, ठीक है भाई। ये हमारा यहाँ पे हो गया क्वेश्चन कंप्लीट, ठीक है भाई। इसके बाद हमें यहाँ पे आज हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका भाई, फोर्टीन डी हमारी लास्ट एक्सरसाइज थी, ठीक है। उसके बाद हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे। यहाँ तक अगर आपको कोई भी डाउट आता है या फिर कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। Thank you.